तो नमस्कार सारे वीवर्ट से और जुड़ गए हैं इस लाइव मैच में गुजराट जाइंट्स वुमेंस वर्सेज रॉयल चैलेंजर बैंगलोर वुमेंस का ये मुकाबला है चटा मुकाबला है वुमेंड प्रेमेर लीग का दोनों टीमों का अगर प्रतशन देखा जाए इस लाइट के अंदर कुछ खास रहा नहीं है दोनों टीम है अपना पिछला दोनों मुकाबले जो हार कर यहाँ पर पहुची है अब देखना होगा आज बुरबॉन के स्टेडियम में किस टीम का आज जीत के साथ खाता खुलता है किसका पॉइंट पॉइंटेबल में किसक यूट्यूब चैनल पर क्रिकेट लाइव हिंदी पर तो लाइव हिंदी कामेंटरी जै है क्रिकेट लाइव हिंदी पर स्टार्ट हो चुकी है स्ट्रीम को करिए लाइक और चैनल को करिए सब्सक्राइब और जोड़ जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले में देखते हैं कि आज जो है वो खेला होता है या फेला होता है क्या मुकाबला रहता है क्योंकि आगर देखा जाए प्रदर्शन दोर टीमों का इस टूनमेंट में कुछ खास नहीं रहा है अगर बात करें गुजराच जाइंट्स के तो गुजराच जाइंट्स अपना पहला मुकाबला जो हो म RCB की बल्लेबाजी जो है बड़े बड़े नाम जरूर है मगर उस तरीकी की बल्लेबाजी जो हो नहीं रही है पहले मुकाबले में गेंदबाजी काफी ज़्यादा खराब थी 222 रन का बन गए थे वहाँ पर दली कैपिलेस के खिलाफ वहाँ पर हाँ मिली उसके बाद मुंब यहां पर बात करेंगे किस तरीके की ठीम रह सकती है क्या रहेगी पिछ रिपोर्ट यहां पर किस तरीके से मौसम रहेगा तो उसकी जनकारी के लिए आप सम लोग स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा चैनल को करिए सब्सक्राइब और जुड़ जाईए हमार साथ लाइफ हिंद साथ डिग्री सलसेश टेंपरेचर है यहां पर जो है यहां पर रोशनी में मुकाबला खेला जाएगा अब देखते हैं आज इस मुकाबले के अंदर क्या होता है मगर मौसम ने बता दिया है कि बिल्कुल क्लेर है कल कल जो है कहीं न कहीं कल डिवाइब डॉक्टर डिवाइब पड़र स्टेडियम में बारिश हुई थी थी थोड़ी दिर के लिए मैच में खल आया था मगर मुझे आज इस मुकाबले में बारिश की एक भी बूंद गिरेंगे नहीं और पूरे चालिस ओवर खेल हमें पहला मुकाबला जो है ब्रुबॉण स्टेडियम में खेलने का वह आर्ची भी आर्चीब के पास ज्यादा है अब देखते हैं क्या यहां पर स्मिर्ति मंदाना अपनी टीम को जो है और वह आज पहली जीत दिला पाएंगी या फिर से कप्तानी करते नजर आएंगी या फि स्टानी काफी बढ़िया कि इसरे राणन है मगर आखरी की कुछ ओवर्स में यूपी वार्योस से मैच जीते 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 जो है वह हार गये तो यह है मौसम का सूर तेहार यहां पर चौतिस दर्शनल साथ डिग्री सलसेश टेंपरेचर है थैस परसंट है और जीरो परसंट से 10 रुपे है जितना भी आप डिपोईट करते हैं उतने का ही बोनस आपको सेट बेट करेंगे तभी आपको जो है यहां पर बोनस मिल पाएगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिए सब्बेट पर चाहिएगा साइन आप क्लि रखिएगा उसके बाट डिपोईट करना है गूगल पर फोन पर पेटियम से आप यहां पर डिपोईट कर सकते हैं साथ-साथ यहां पर विड्रॉल जो है 15-20 मिंट के अंदर बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता तो जाहिए खेलिए और जीत यह सब्बेट के साथ है लाइचल में पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके आईडी करेट करिए और चांस रहेगा आपको आईपल मैचिस के जीतने का सेट बेट जो है टोटली एक्सचेंज है लॉसकर बुक कर सकते हैं तो जाहिए खेलिए और जीतिये टोटली ट्राइन टेस्टिट अन टेस जह है बहुत ही इजी है यहाँ पर अब बात करते हैं पोईट टेडल पर पर सिन्यारियों जहा है वो किस तरीके से यहाँ पर चल रहा है अगर हम पॉईट पर नजर डाले तो वो देखिएगा आपकी स्कींट का सामने है यहाँ पर M.I. की टीम मुंबाइ इंडियन्स की ट अगर बात करें दूसरी टीम यहाँ पर second python पर डली कप्रिस की टीम है वो भी अपने दोनों मुकाबले खेले हैं और दोनों जीते हैं चारंग के साथ डली कप्रिस की टीम जो है वो दूसरे पाइदान पर है प्लस 2.550 जो है वो उनका नेटरन रेट है अब तीसरी टीम की तर मिली वहाँ पर दली कपड़ेस जो है उस मुकाबले वो जीता यूपी वारिस दो मुकाबले खेले हैं एक जीता है एक हारा है दो अंग के साथ जो है वो तीसरे पाइदान पर है नेटरन डेट माइनस 0.864 है अच्छी बात यूपी वारिस के लिए नेटरन डेट के लिए कि जो उनके नीचे की टीम है चाहिए वो आरसी भी हो गुजिराज जाइनस उनका नेटरन डेट जो हो माइनस 3 तक है तो यहां पर अच्छी बात ही वारिस के लिए कि आरे वाले मुकाबले में जीत दर्द करते हैं तो नंबर 2 है नंबर 3 पर 3 पर फिनिश कर सकते है यहाँ आ पॉइंस टेबल सिनारियो यही कहता कि चौते नंबर पर आरसी भी है और पांचवे नंबर गुजराज जाइनस है मगर आज जो भी टीम यहाँ पर जीतती है कहीं ने कहीं यहां पर अपने अंग तालीका में दो अंग जो हो आर्जित करेगी और अपनी जीत के जो हारने के बाद एक जीत जो है वो दर्ज करी कि अब देखते हैं कि आरसी भी जीतती है या फिर गुजराज जाइनस है अब बासी मारतन अतर आगे तो यह पॉइंस टेबल का सिनारियो यहां पर गुजराज जीतती है तो एक पाईदन उपर जाएगी चौते पाईदन पर आएगे त चांस रहेगा कि आने वाले मैचे जीत कर जो है पॉइंस टेबल में टॉप पर आजाएगा तो टॉप त्री में आपको रहना पड़ेगा अगर आपको प्लेओस में खेलना है तो आपको यहां पर टॉप त्री के अंदर रहना होगा तो आप फॉर और फाइब पर रहेंग तो यह पॉइंस टेबल का सिनेरियो यहां पर किस तरीके से पॉइंस टेबल जो है वो चल रहा है आप सो लोग स्ट्रीम को लाइक करिए चाल को सब्सकाइब कर दीजिएगा जुड़ जाएगा हमार साथ लाइफ हिंदी के साथ मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने कि सबका सवाल यही रहता है कि किस तरीके से पिछ जो है वो रहेगी जी क्या अब ब्रुबॉन स्टेडियम की यह पिछ है यह पिछ कहीं ने कहीं बल्लेबाजी के लिए काफी अनुकूल है जिया अगर बात करें डॉक्टर डीवाई पाड़ा स्टेडियम और ब्रुबॉन कि पिछे जो है वो ब्रुबॉन यह पुल है यह पिछ के ऊपकर पास अच्छा-कसप बाउंस बीर बाउंस के साथ पेस्ट भी अच्छा मिलता ईचान लिए वह काफी आसान रहता है इस पिछ क्र अफर्स चेनिंग पहली पारि का जो एविर्ई स्कॉर है वह 189 रण्स का मे अंदर और अगर बात की जाए तो यहां पर रंचे जियां पहले बलेबाजी करनल टीम पहले बलेबाजी करनल टीम जो है पच्पन परशन मुकाबले जो है वो जीते हैं तो यहां पर कोशिश यह रहेगी आज कप्तानों की टॉस जीत कर यहां पर बलेबाजी की जाए एक की उपको आ रहे हैं, तो क्या आज आर सिभी जीत पाएगी, क्या आर सिभी के बल्ले बाजी में एक कोलेपसा दिख रहा है, सिभीत है, स्भीति में बना ना को स्टार्ट मिल रहा है, बड़ी पारी convert नहीं कर पा रही आघी है, सोफी डिवाइन का भी यहही हाल है की रिचा गोश है बड़े बड़े नाम ज़रूर है मगर वो नाम जो है वो लग रहा कि शाएद कहीं नाम जो है वो नाम खराब वाली बात चल रही है कि नाम तो है मर परफॉर्मेंस जह है वो तरीके से चल नहीं रही आप देखना होगा आज की इस मुकाबले के अंदर किस तर पर तरीकर से बल्लेबाजी की थी सभी टीवंने देखा हूं कि इस तरीके से बल्लेबाजी करनी होगी इस के ओर फपर फरसिंनिकी वर्टेट्र सक Bennett और यहां पर पहले बल्लेबाजी करने टीम ने जीते हैं 80% जो है मुकाबले पहले बल्ले बाजी करन टीम जीते हैं 200 रन बनाए है 190-130 बनाए है और इस पिसके उपर और टोटल को जो है डिफेंड किया है चेस करनल टीम जो है वो एक मुकाबले अहाद पर जीती है विडिंग परसंटेज जो है 20% है फर्स इनिंग स्कूर्ट सचोटर और सेकंड इनिंग एवरे स्कूर्ट 147 का है यहां पर तो जीत कर पहले बल्ले बाजी अगर आपको डिफेंड करने के लिए टोटल को उसके बाद आप डिफेंड कर सकते हैं अगर मैं वुमेन आइपिल की बात के तो टोटल दो मुकाबले यहां पर खे सब्सक्राइब और सब्सक्राइब लाइव हिंदी के साथ यहां पिछ का ब्योरा वुमेन प्रिमेर लीग के से दो मुकाबले हुआ है अगर बात की जाट ओवरॉल यहां पर पांच मुकाबले खेले गए हैं पहले बल्ले बाजी करने टीम असी परसंद में जीती है और चेस करने टीम जीती है फॉर्स्टिंग आइवर्स को 174 है ध्यान रखिएगा जो भी टीम पहले बल्ले बाजी करने आएगी अगर टोटल का ज्यादा डिफरेंस है नहीं 55% जो है है यहां पर स्पिनल गेंद बाज जो है विकी चटकाते नजर आते हैं 69 विक्टेज है वो यहां पर स्पिनल गेंद बाजों को मिली है अगर बात की जाए तो यहां पर 45% विक्टेज है वो तेज गेंद बाज भी चटकाते नजर आ जाएगा अगर मान के चलें तो आप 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 और की भूमिका में एशली गार्णर को रख सकते हैं यहां पर आप ऐसा ओल रॉंडर्टीम के अंदर बाकि और बी और हैं जो काफी बहतर प्रदेशन कर रहे हैं उनको भी तिम में रख सकते हैं मगर अभी तक तो एलिसा पैरी और एशली गार्णर का नाम मुझे अच्छा लग रहा है कि ऑल्राउंडर की भूमिका लिए और स्पिनर गेंद बाजों के लिए मैं आगया को जब एक्स्पेटि प्लें नाम बताऊंगा तो उसमें मैं बताऊंगा कि कौनकों से स्पिनर गें फई ब kicks की इसे की बात कर ली है अब टीम कोंपेराजन की बात करते हैं जी यह यहां पर करने टीम की स्था कराई थी गुजराच जाइंस की टीम लोई स्कोर 64 का है जो कि मुंबई इंडिया से खिलाफ धीर हो गई थी गुजराच जाइंस की ये टीम अगर बात करें आरसी भी की तो आरसी भी दो मुकाबले खेल चुकी है और दोनों मुकाबलों में वीनिंग परशंटेज जीरों की दोनों मुकाबले हा रहे हैं आपर एवरेज स्कोर 169 का है और हाइए स्कोर 163 का है लोई स्कोर भी देखिए 155 कायमत अभी का देखा जाए तो एवरेज स्कोर जो है गुजराच जाइंस से काफी बहतर है आरसी भी का आरसी भी हर मुकाबले में जो है कम सलम 169 रंद तक बन तो यह हो गई टीम कमपेरिजन की बात कि किस तरीके से दोनों टीमों का प्रदेशन चल रहा है अगर बात कि जाए वो इन प्रिमेर लीग की दोनों टीमें काफी स्ट्रॉंग नज़रा रही थी एक तरफ बैतमूनी कप्तानी कर रही थी एक तरफ स्मिती मंदाना मगर इस लोगों ने किस टीम को जादा सपोर्ट करने की मंचा जताई है अगर बात की जाए तो यहाँ पर विनिंग परसंटेज जो है आपके स्किंग के सामने है वो देख लीजेगा यहाँ पर आर सी भी को जिया आर सी भी को काफी लोग परसंद कर रहे हैं साट परसंट लोग कह है कि आर सी भी जो है वो इस मुकाबले को जीतेगी और चालिस प्रशन लोग कह रहे हैं यहाँ पर गुजराज जाइंट्स है इस मुकाबले को जी सकती है लग तो रहा है कि आर सी भी की टीम आज मुकाबले को जी सकती है और गुजराज जाइंट ने भी पिछले मुकाबल जो है वो मिलते नजर आएगी यहां पर गुजराइट जाइंट के तरफ सती यह होगी वात हमारी विनिंग पर संटेज की आप सब लोग जो है यार यार सेट बट के साथ जुड़ जाईएगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइशनल पीन कर दिया है उस लिंक को क्लिक आपको बोनस मिलपाइगा यहां पर एट करिए लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइशनल पीन कर दिया उस लिंक को क्लिक करिएगा और सब्सक्रिप्शन के साथ यहां पर विड्रॉल जो है पंद्रफ से बिस्मिंट के अंदर बैंक अकाउंटकर आएग सारे मुकाबल़ आ फिर दे सकते हैं सेट-बेट के उपर और स्विट के साथ एक उफर चल रहा है जहां पर आप IPL मैच्षह जी हैं मैंस IPL मैच्षी की टिकेट जी सकते हैं ग्राउंड के अंदर डायट-ग्राउंड के अंदर जाकर लाइं मुकला खेल सकते हैं तो आज ही जाईएर प्रेंग नावन देख लते हैं किस तरीके से रहेगी हैं कि एकर बात की जाए दो लूट की फूटेम जाए जो हैं एनेवल सदर लाईडना हैं टरीम के अंदर है हरलीन देवल हैं सनेय राना हैं तनुजा कमल स्टीम के अंदर हैं मानशी जोशीए और किम ग्राथ इस टीम के अंतर है किम ग्राथ को पता ही होगा कि ज्याद देंदर डॉट इन को यह न होने पे किम ग्राथ को जो है टीम में जगा घृत दराएं गी पांच विकल चटकाए थे इन्हों यूपी वॉर्रस के खिलाफ और मगर मगर कही ने कहीँ को जीत दिलाने में आसमर्थ रही थी का काम्याब नहीं भॉए पिति हुपाई थी वहाँ पर ग्रेस हैरिस ने कमाल की बल्ले बाजी थी अगर बात की जाए इस टीम की जो है वो इस टीम की कपतान है अगर पिछले मुकाबले में इंजट हो गए थी उसके बाद कप्तानी जह है वो स्निहार राना को मिली थी यहाँ पर कप्तानी और आप देखना होगा आज के मुकाबले में बैतमूनी फिट है कि नहीं अगर बात की जाए यहाँ पर बल्ले बाजी की मैं मान के चलता हूँ सोफी डंकली अगर खेलती है तो सोफी डंकली का फॉर्म जह है इस शुरू से ही वर्ल्ड कप से ही काफी डाउन चल रहा है वर्ल्ड कप से ही काफी इनके रंस है वो निकले नहीं बल्ले से यूपी वार् मुकाबले में चार गेंदों में सिर्फ दोरन मना पाई थी मगर उसके बाद अगले मुकाबले में पंदरा गेंदों में चौबी सरम नाय थे अच्छी लग रही थी अच्छे फॉर्म में नाय थी मगर कहीं न कहीं जहें इस पारी को लंबा नहीं कर पाई यहां पर शुमनी मेंगना की बात की जाए टिटून्टी करियर की तो 17 मुकाबले खेले हैं नोने 259 बनाये हैं आप सुमनी मेंगना को रख सकते हैं आगली ख्राड़ी है नमबर तीन पर बल्लेबाजी करती हैं गुजराट जाइंट की तरफ से हर्लीन देवल जी हां अगर देखा जाए तो यूपी वारेज के खिलाफ 32 गेदों में 46 रिंगी पारी खेली है फॉर्म में नजर आ रही हैं जब बल्लेबाज आप हर्लीन देवल को आप टीम में रख सकते हैं आप डिटून्टी करियर के बात की जाए तो 22 मुकाबले हर्लीन देवल ने खेले है 16 पारियों के अंदर 245 रिंगा हैं बावन इनका बेस्ट है मागर स्ट्राइक रेट जाए वो काफी बढ़िया है इनका आप इनको टीम रख लिए पिस तीन मुकाबले के अंदर कम से कम पिच्चानवे रिंगा चुकी है हर्लीन देवल और काफी फॉर्म नजर आएंगी हर अलीन देवल का फॉर्म आना गुज्राज जाइंट्स के लिए कहीने कहीन एक सुप संकेत है यहाँ अगर बल्ले के साथ तो कुछ खास किया नहीं अगर गेंद की बात की जाए तो गेंद के साथ भी कुछ खास नजर नहीं आ रही है गेंद बाजी और बल्ले बाजी करते यहाँ पर अनेवल सदर्लेंड की बात की जा तो पहले मुकाबलें 32 रन दिये कोई विकेड नहीं मिला और यूपी वार्ज के खिलाफ एक तालिस रन दिये और एक विश टिकाया मगर वो जो आखरी ओवर था बीस रन बचाने के लिए था अनेवल सदर्लेंड का और बीस व खिलाएंगे चल लगली अगली खिलाडी है आपड़ जो है आ शुश्मा वरमा को टीम में इसलिए रहती हैं विक्टीपिंग जहीं वाट जया House गार ейक ही मुकाबला यह तो आर सी बी के लिए रिचा घोश जहें वह काफी बड़िया विकेट कीपर चॉइस रहेंगी आपके लिए अगली खिलाडी है यहाँ पर एशली गार्डनर एशली गार्डनर को आप टीम में रख लीजेगा बड़िया और परफॉर्मेंस करती है और राउंडर आइस आइस तो आशली गार्डनर को आप टीम से बाहर नहीं रह सकते हैं तो आशली गार्डनर को एज़ा यहाँ पर ओर जाठीडैजर गार्डनर की दो मैचों बड़र tenard तो एक विकर उिक्यर मिलाा है करिए कर जो प्रदर्शन है वो काफी बढ़िया है 73 मुकाबले खेले हैं 53 जो है चटका चुकी है वुमिन आइपियल के यहां पर टी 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 के अंदर तो इनको एशली गादनर को आप टीम में रख लीजेगा आज में तक बल्ले एक साथ भी बोलेंगे और गेंद के स पहले मुकाबले में 23 गेंदों रहे थे नाबाद थी मुमेडिया से खिलाफ यूपी वर्ले से खिलाफ भी 13 गेंदों में 21 गेंदों रहे थे आकरी कुछ ओवर्स में बड़े शॉट लगाते नजर आए थे यहां पर जैनियल हमलता बल्ले बाजी काफी अच्छी कर रही है डैनियल हमलता का और दो मुकाबले से नाबाज रह रही है आगली खिलाडी है यहाँ पर कफ्तान स्निया राणा हो सब्ता अगर आज बैतमूनी जह हैं ना खेले तो स्निया राणा के पास ही कफ्तानी रहेगी स्निया राणा के बात की जाए तो ऐसा ओस्पिनर टीम के पिछले मुकाबले के अंदर सोलर रंदिये कोई विकिट यहाँ पर मेला नहीं था और अगर बात की जाए तो यहाँ पर सोचना होगा स्निया राणा को स्निया राणा को कफ्तान तो ठीक है मगर खुद को गेंद बाजी में ज्यादा लाना पड़ा है कोई अगर दस ओवर क हैं गेंद बाज और विकिट लेनी के शमता हैं मगर अपनी शमता से विप्रीत यहाँ पर जो है वो गेंद बाजी कर रही है ऐसा और टीम में खेलती हैं बल्ले बाजी कर लेती है मुंबा इंडियान से खिलाफ दो गेंदों में सिर्फ एक रन मनाया था साथ गेंदों में कि खिलाफ काफी नीचे बल्ले बाजी करते हैं अगर स ने शर्फ नहीं से किम गराज उनको आप उपर कर सकते हैं इंदर और स्निहा धिनबाज अपना प्रिटन करें पावरब्ले में मिडल ऊवर्स में अपने स्पहल पूरा करें अगली खिलाडी है यहाँ पर तनुजा कवर जिया है यहाँ पर देखना होगा आज किस तरीके से खेलते निदरा आती है गेंद बाद की जाए तो दो मुकाबले खेल चुकी है यहाँ पर और सिर्फ और सिर्फ एक ही विकेटिन को मिला है जो कि मुंबई के खिलाव मिला थाम पिछले मुकाबले में 29 रंदिये थे तो यहां पर तनुजा कावर ने 29 रंदिये थे यो भी खिलाव विकेट मिला नहीं था मगर आपकाफी अच्छी गेंद बाजी करें लेफ्ट आम मीडियम पेसर गेंद बाज है तो इनको आप एज़ मुकाबलों के अंदर एक विकेट अटका है मगर economy जो है वो काफी बढ़िया रह रहा है मांसी जोशी को एज़ा गेंद बाज आप टीम में रख सकते हैं पहले मुकाबले मुंबई खिलाव 17 रंद दिये थे कोई विकेट नहीं मिला दूसरे मुकाबले में 15 रंद दिये और दो दो ओवर कर रही है मांसी जोशी इनको पूरे चार ओवर जो है वो करने होंगे तभी ये टीम जो है वो आगे बढ़ पाएगी गुजराज जाने की कि आप अपने एहम गेंद बाजों को ही पूरे ओवर्स नहीं दे रहे हैं यूं कहें कि एसनिया राणा से दो ओवर कर करर रहे हैं मांसी जोशी दो ओवर कर रही है तो ऐसे काम चलेगा नहीं तो थोड़ा सा यहाँ पर जो टेज गेंद बाज टीम में रखिएगा मेरे सबसे आप किम ग्राथ और मांची जोशी दोनों आप टीम में रख सकते हैं तो यहां पर फ़ोड़ा सा सोचना होगा कप्तान को क्या अगर चार ओर कर सकती है यहाँ पर स्निया राणा भी चार ओवर कर सकती है जब तक चार ओवर पूरे नहीं करेंगे तो टीम का स्कूर आगे कैसे बढ़ेगा यह तीम जह वो लगाम कैसे लगाएगा तो किम ग्राथ को टीम में रखना मत बूलीगा पहले मुकाबले में पांच वोगी चटका है मुझ पूजदाज जाइंच की यह टीम है सोफी डंकली शुमनी मेगना एशली गाडनर शुष्मा वर्मा एनावल सदरलैंड टैनेल हमलता हरलीन देवल स्नेहा राणा तनुजा कमर जवांची जोशी और केम ग्राथ खेलते ने जरासती है अगर यहाँ पर बैठमूनी टीम में सोफी डंकली यहां वहती मनाना इस टीम के अंदर है सोफी डिवाईर नाइट है यहां पर ही गोश है दिशा कसत ने पिसले मुकाले में अच्छी बल्ले बाजी एrokраш फि यहां पर शरंका पाटील स्टीम के अंदर है मेगन शूट है रेनुका सिंग ठाकूर है मेगन शूट रेनुका सिंग ठाकूर है टीम के अंदर आप देखेंगे तो कम से कम यार साथ बड़े खिलाडी है मगर ये टीम अपने दोनों मुकाबले खेल कर दोनों मुकाबले जो हा रहे हैं कि यह थोड़ी सी हजम नहीं हो रही मुझे यह बात कि जिस तरीके से यह टीम थी मुझे रगा कि शायद यह एक बहतर प्रत्रशन करेगी क्योंकि यहां पर स्विर्थी मंदाना है सोफी डिवाइन है है थर नाइट है अलिसा पैरी है रिशा घोश है रेनुका सिंटाकूर मै स्विर्थी मंदाना जो है उस टीम के अंदर है शुरूआत अच्छी मिल रही है मैं नो डाउट मैं यह कहूँगा कि स्विर्थी मंदाना को शुरूआत मिल रही है हर मुकाबले में इनको शुरूआत मिल रही है यहां पर डली के खिलाब भी 23 गेंदम है 35 की पारी खिलती स स्मितिमानाना को आज टीम में अप रख लीज़ेगा आज मिलता है कि एक 50 जहें स्मितिमाना के बल्ले से आते वे नजर आएगा अगली फिलारी है सोफी तरिक हों है दो मुकाबले खेले हैं दो मुकाबले जहां दोनों मुकाबलव स्विति बंदाना इंका यूज भी कुछ उस तरीके से कर नहीं पारे क्योंकि सोफी डिवाइन जो है वो नई गेन के साथ भी गेन बाजी कर सकती है और आखरी की ओवर में डेथ ओवर में भी सोफी डिवाइन गेन बाजी कर सकती है डेबलू बीबील में न्यूजिलेंड टी प्रिति मंदाना ने सीवा खिलाडी पे इनको पहले मुकाबले में भी नंबर चार पर भेजा गया था जहां पर ग्यारा के तुम से नौनन मनाए दूसरे मुकाबले में नंबर तीन पर बल्ले बाजी करने आए दिशाकर्षत और शूनने के स्कूर पर आउट हो गई थी तो इनको टीम में आप रहने दीजे लेने से बड़िया तो इससे बड़िया तो आप शिरंका पाडिल को ले लिजे इनको नंबर तीन पर भेज़ दीजे वो उनकी बल्ले बाजी ने पिछली बार इंप्रूव किया दिखाया कि यार वो खेल सकती है और नंबर तीन की पिछा गोष्ट को जा तो आगे लए तो आगे लाइए को पिछले मुकाबल में उननीस गेदों सरी 31 मनाये थे और दूसरे मुकाबले में नमबर 9 की ICC ranking है और रॉस्टिलेंग खिलाडी है तो एलिसा पैरी को रखेगा आज पैरी के बल्ले से बल्ले से बल्ले से कुछ रण रखते नजर आएंगे हैदर नाइट की अगर बात की जाए इंगलाइन की कप्तान पहले मुकाबले में अच्छी बल्ले बाजी की थी 21 गे पहले में आज़र टीम-की अदर रखते हैं की मुकाबले मुका गाएं जिससे बड़े खेल पहले मुकाबले मुकाब्र टीम में डाज सकते हैं गेंदबाजी में भी कोई योगदान जो जाधा रहा नहीं है, दो मुकाबले खेल चुकी है वोमेन आइपियल में, और दोलों मुकाबले में विकिर जो है इलिसा पैरी को मिला नहीं है, तो यहां पर थोड़ा सोचने की बात है, कि एलिसा पैरी को टीम में रखा गया है, मग यहां पर यहां पर अगर बात की जाए तो पहले मुकाबले में चार के दोरन मनाये थे और दूसरे मुकाबले में जो है मुमाई निस खिलाथ 26 के दोर ठाइस नमनाये थे मगर रिचा घोश को समझना होगा कुछ से थोड़ा सेंसिबल बल्लेवाजी करनी होगी एक अच्छा म पाठील का अच्छी बल्लेवाजी कर रही थे तो रिचा घोश को एक्स्पिरेंस पार्टनर की तरह उनको साथ देना चाहिए था और आखरी के चार ओवर यूटलाइस करने चाहिए तो रिचा घोश को मेरे इसाब से नमबर च्छे पे नमबर च्छे पे रखें श्रियंका पाठील का मैं मनाम बार-बार इसले रहा हूँ कि पिछले मुकाबले में श्रियंका पाठील ने 15 गेदों में 23 रम नाये थे चार चोके लगाये थे और यह बल्लेवाज में टैलेंट है मेरे इसाब से श्रियंका पाठील को आप नमबर 3 पे रहसते हैं हैदर नाइट अलिस कर जारी है बल्लेवाजी के अंदर बल्लेवाजी में कुछ नो कुछ शोचना होगा यहाँ और श्रियंका पाठील मुझे काफी अच्छी लगी बल्लेवाज काफी अच्छी बल्लेवाजी की और मुंबज यसी टीम के सामने अगर आपने 15 गेदों 23 रम नाये और 4 चोके ल आ रही है पहले मुकाबले में 19 के धम 30 मिन नाये धें दूसरे मुकाबले में 14 गेदों 20 रम नाये थें मेंगेड़ि अमोमन बल्लेवाजी नहीं के लिए गयन जाती है मंगर गagon बाजी मेंगर बल्लेवाज roku से नगाल रही ननिधर नबर 6 की गयन बाज उग ने-गर आप आ यहाँ पर लुकटर और यहाँ पर युह लोड़ी कुछ घास नदर नहीं आपने और determining क्यांगी कि अब एभिक्ट 정도로 नापने अधिने हैं इनकी चैनार उन्हें एगर बात करें यापर अगली गेंद बाज की तो होई है पृतिय बोज करते हैं यहां पर प्रिती बोस मगर गेंदबाजी के अगर बात की जाए यहां पर कुछ हुई नहीं है कुछ अच्छी कासी हुई नहीं है प्रिती बोस से रन काफी दे रही है और गेंदबाजी में उतना कमाल कमाल जो हो कर नहीं पारी आगर बात की जाहे यहाँ पर टीम की आरची B की तीम की तो आरliegen जी चीए में जो मेwn गेंदबाशी है वो कुछ खास नजर नहीं आ रहे है यहाँ पर उस तरीके की गेंदबाशी हुई नहीं है अगली खिराडी अगर मैंनाब भूझ कनीका अहुझा का नाम मैं भूल चुका था कनीका अहुझा ने भी 16 Nao P этом की पारी खेली थी यहाँ पर कनीका अहुझा की भी बल्ले बाजी जो हे वो काफी काफी बड़िया नज़र आई थी मुझे कनीका अहुझा जो हे नंबर च्छे पे बले बाजी ती पाइटिल और कनीका उजा दोनों एक अच्छी बल्लेबाज है इन दोनों का यूज जो है कहीं ने कहीं कर सकती है रोयल चलंजर बैंट जो बैंगलोर कनीका उजा कि अगर बात की जाए तो पहले मुकाबले में शूनने के स्कूर पर आउट हो इंद दूसरे मुकाबले में 13 गेंदों 22 नमनाए एजा बैट्समन जो है वो टीम के अंदर खेलती तो मेरे हिसाब से अगर स्मिति मंदाना और सोफी डिवाइन ओपन करें तो नंबर तीन के लिए कनीका उजा या फिर शिरंका पाठिल जो है शिरंका पाठिल को आप उपर कर सकते हैं दिशा कसत को आप दाल सकते हैं थोड़ा बहुत बैटिंग ओडर जो है वो को सैट करना होगा चलिए यहां पर बात हो गई यह आर्सीबी के आर्सीबी टीम स्प्रिति मंदाना सोफी डिवाइन हैदर नाइट एलिसा पैरी दिशा कसत रिच्रा घोष रिंका पाठिल कनीका हुजा मेगन शू चलिए बता दे आपको कि यहां पर टॉस जो है वो जीत लिया है गुजराज जाइंट्स की टीम ने गुजराजज़ जाइंट्स है वन्द टॉस डिसाइडी टू बैट फरस्त ब्रुबोन स्टेडिया में टॉस जो सिक्का जो उचला है वो सनिया राणा के पक्षम उचला और कहा है कि वो पहले बल्लेबाजी करके बड़ा स्कोर जो है वो खड़ा करना चाहेंगी इस मुकाबले के अंदर अस्मिति मंदाने की टीम यहां पर रंचेस करेगी आज आरसीबी की टीम को यहां पर इस मुकाबले के अंदर जो है वो रंचेस करना है और देखने लिबात होगी आज क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थिया तो चलिए बता दे आपको की टॉस हो चुका है गुजराच जाइंस ने टॉस जीता है पहले बले बाजी करने करने लिया है गुजराच जाइंस ने अपने सेम प्लेइंग 11 जहें उतारी है जो कि स्ट्रीन को करिए लाइक और चैनल को करिए सब्सक्राइब और जुड़ जाइए हमारे साथ इस मुकाबले के अंदर क्योंकि टॉस हो चुका है टॉस जीता है गुजराच जाइंस की टीम ने और पहले बले बाजी करने करने लिया चलते हैं जरा प्लेइंग 11 के तरफ जी स्टीम के अंदर है हरलीन देवल यहति के अंदर हैं स्नीह राणा कप्तान है इस टीम की एनबेल सधर्रलैंड है शुष मवर्मा विकेट कीपर रहेंगी तम गर्फ मांसी जोशी और अर्थ व स्नीह आरा नबश जैन्स की जो की पिछले मुकाबले में प्लेइंग 11 थी वही सेम प्लेइंग 11 उतारी है गुजराज जाइंट्स ने कोई भी चेंज नहीं किया है बैत मूनी अभी तक फिट नहीं हुई है तो यहाँ पर टीम सुन लीजेगा आप सुफी डंकली इस टीम के अंदर है एशली गार्डनर इस टीम के अंदर है शुष्मा बर्बा विकेट कीपर इस टीम के अंदर है एनेबल सदरलैंड इस टीम के अंदर है जैनियल हेमलता है हरुलीन देवल इस टीम के अंदर है स्निया राणा है तरुजा कवर है मांजी जोशी है और कीम गराथ जह है वो खेलती प्रेटी दोनों टीमें आपने पिछलत दो मुकाबले जो हार चुकी हैं अब देखना होगा क्या रहेगा इस मुकाबले का सूर्थियाल क्योंकि यहाँ पर बल्ले बाजी जो है उस तरीके से रही नहीं है RCB की और गेंद बाजी में भी मेगन शुट और इनुका सिंग ठागूर का जलवा जो है वो बरकरार नहीं है दोनों खिलाडी जो है अपना प अगर बात की जाए तो रिचा घोष इस टीम के अंदर है श्रिंका पार्टिल है कनीका अउगुजा है मेगन शुट है और रेनियुका सिंग ठाकूर उनके साथ प्रिती बोश जहें वो इस टीम के अंदर तो यह रहेगी दोनों टीमों की प्लेंग लावन टॉस जीता है य कर दीजेगा और जुड़ जाएगा हमार साथ इस मुकाब लेके अंदर लेते हैं मैसेजिस आप सब कहें काफी लोग हमार से जुड़ चुके हैं थैंक्यू फॉर सपोर्टिंग इस इसे तरी के सपोर्ट करते रही है लाइक करते रही है बेस्ट कैप्टन बताओ भाई भा अगली कफ्तान के रूप में आप अश्ली गार्डनर कर सकती है बल्ले सभी तक जोहर दिखाए नहीं मगर गेंदबाजी काफी अच्छी करिए मुझे आज बल्ले के साथ भी काफी अच्छी नमनाते नजर आएंगी आगली खिलाडी है किम ग्राद गुजराज जाइंस की क अगली तो यहां पर स्नेहा राणा को कफ्तानी के साथ अपनी बाजी पर फोकस करना होगा अगर यह पाउर प्ले के अंदर भी एक आदा ओवर करें तो शायद अपने टीम के लिए फाइदा पहुचा सकती है मगर अभी इनकी चीम को बल्ले बाजी करनी है बल्ले बाजी के जिम्यदारी सोफी डंकली और शुमनी मेगना के उपर होगी पिछले मुकाबले में अच्छी की थी सोफी डंकली और शुमनी मेगना ने मगर उसके बाद मिलो ऊड़ तो फ़र सवा लड़ खडाया था जहां पर बल्ले बाजी उस तरीके से हुई नहीं चाहेवा एनेबल स इस टूनमेंट के साथ और ना बल्ले के साथ उस तरीके से जोहर दिखाय नहीं मुझे ताइड आज के इस मुकाबले में बड़िया प्रदशन करना होगा बात करें आरसीबी की तो आरसीबी की टीम की वही बात है कि बड़े-बड़े खिलाडी जो है इस टीम के अंतर है मगर एक साथ मिलकर टीम परफॉर्म नहीं कर पारी खास का गेंदबाजी करम में मेगन शुट हो एक रेनुका सिंग ठाकुर रोद दो बड़े खिलाडी जो है कि पहले विकेट के लिए तरस रहे हैं कि विकेट यहां पर मिल जाए विकेट मिलना जो है वह असान नहीं हो रहा है अब ब्रबोन स्टेडियम में रेडू का सिंग ठाकुर की यह गेंदबाजी जह हो बिलकुल आजधारन लग रही है क्यों कि यह स्विंग हो नहीं रही है और विक साथ रन सत्तर रन की एक पारी चाहिए जिससे टीम जो है एक अच्छा स्कोर यहां पर चेज कर पाए तो क्या आज किस मुकामले में अच्छी बल्ले बाजी करेंगे क्या देखना होगा यह आपर अगर बात करें दो टेलेंटिट खिलाडी की आरसीबी की तरस दो कनीका तर्व क्षान का पारटी ने पिछले मुकामलें बताया था कि इनके बल्लेबाजी में शमता है अच्छी बल्ले बाजी कर सकती है अगर यहां पर नमबर 3 के लिए प्ष़ले मुकामलय में दिशा कशत टीन नमर पर आई हैं कि आज भी नमबर 3 की जो आपर चाहिए थीस दी के अंदर नहीं है उनकी जगा पे आज पूनम खेमनार को आज जगा मिली है तो यह रहेगी प्लेंग नावन दो टीमों की यहां पर अगर बात कर नहीं है पिछ की तो पिछ काफी अच्छी है पिछ बल्लेबाजी के लिए काफी बड़ी है आप देख लीजेगा आपके स्कीं 25% मुकाबले जो है पहले बल्लेबाजी करनल टीम ने जीते हैं और यहां पर तो जीत कर जो है सही निननल लिया है पहले बल्लेबाजी के वो चाहती है कि कम से कम 170-180 रन बनाने पड़ेंगे इस पिछ पे तभी आप इस टोटल को डिफेंड कर सकते हैं अगर 150-160 करन सोच रहे है डिफेंड करने की तो RCB भी पिछले मुकाबले में 150-160 रन डिफेंड नहीं कर पाई ती इस पिछ के उपर तो यहां पर गुजराज जाइंस की टीम की सब्सक्राइब कर रहे हैं तो गेंद बाजी काफी अच्छी है गुजराज जाइंस की मगर बल्ले बाजी जो है अभी तक RCB की जो है स्ट्रगल कर रही है पर दो मुकाबलों से गींगेंगे एक बड़ा स्कोर जो हो खड़ा करे अब देखना होगा आज के इस मुकाबले में किस तरीके सखेला होता है खेल वह पहला हुए समय बताएगा, मगर मुकाबला जो है, वो काफी बड़ी है रहने के मेंध रहेगी यहाँवर अगर बात कर जी, आप pace versus spin के तो यहाँ पर देखे, pace versus spin जो है, वो बराबर है आप दो दो, तेज़ य तीन तेज़गेंध बाज टीम में रखियेगा और दो 65 परिशन विक्टेज ज वह इस विख पर जो है वो इस पिचन पर जो है पर और 45 परिशन विख्टेज यह है, वो तेज गेंद बाजों के मिलती है तो जादा डिफ्रेंस नहीं है 10% का डिफ्रेंस से ही हुआ लिजिये कि यहां पर 6 विकेट जो है स्प्रिनल गेंद बाज चार विकेट जो है तेज गेंद बाज अठकात नजराते हैं तो यह है पूरा पिछ का सूर्थिहाल तरीके से हुई नहीं और पिछले मुकाबले में गुजराज जाइंट जो है वह क्लोज मैच में हारी थी और अगर बात की जाए पिखले में गी है आज की मुकाबले में क्या एक जबरदस्त खेल और वह देखना है यहाँ पर के बलेबाती का वह काफी बढ़ी है अभी रेट लो है डाइट विंड करेगे विंड करा महेंगना खुपरपा देख्या वाई क्या होता है अगर डेट सो प्लस नहीं बहुत तो बैज गुज्राइच ले सकती है वाई पर डेट सो प्लस नहीं बहुत बनाने पड़ेंगा कि 170 से कम बनाया तो फिर आरसीबी गेम म मज़ा आएगा इस खेल में आप टेंशन मत लीजिए कि यहां से सिर्फ बारा मिनट बचे हैं मुकाबला शुरू होने में दोनों टीमों की अगर बात की जाए प्लेग नहीं होना फिर से देख लिए आप सब लोग यहां पर बात करते हैं सबसे पहले अब जो है गुज्रा में अस्ता लग रहा तो जीच जाएंगे मगर वहां पर ग्रेज सार्जिस के बल्लेबाजी की तुफवान ने डुबाद यह था गुज्राज जाए इसकी नाओ को तो यहां पर अगर देखा जा तो सोफी डंकली स्टीम के अंदर हैं मैंतमूनी जो हो खेल नहीं रही है बल्लेबाजी में अगर देखा जाए तो नंबर आठ तक यहां पर बल्लेबाजी है तो यहां पर अगर अगर टॉप होडर जो है वो रन मनाए खासकर शोफी डंकली शुम्मनी मेगना ऐशली गादनर एनेबल सदरनेन और हर्लीन देवल और डैनिल हैमलता अगर यह मिलकर बल्लेबाजी के अंदर है मानशी जोशी है किम ग्राथ के अगर बात की जाए तो किम ग्राथ है सब बल्लेबाज भी टीम के अंदर खेल सकती है इनकी बल्लेबाजी को आप उपर रख सकते हैं कि मेलबल स्टार की चीम है एनेबल सदरलेंड भी उस टीम के अंदर थी और किम ग्राथ भी नंबर पाँच यह शी पर बल्लेबाजी कर रही तो इनकी बल्लेबाजी का भी फाइदा उठा सकते हैं क्योंकि अज़ब इनकी बल्लेबाजी को आपनाती हैं और कोशिश भी कर रही हैं अगर उस तरीकी की बल्लेबाजी हो नहीं रही है वरल्לकब से आप देखिएगा न ende की टीम कप्तान थी वरल्लकब से इनकी बल्लेबाजी काफी डाउन जा रही है मुझे लगता है बुझ में पिछ के उपर बल्लेबाजी कर सो जो ही चांस ले रही है। कैक्श उट हो जाए है तक पहुंचाती है मेगन शुट भी अपने बल्ले के साथ योगदान दे रही है आरसीबी की टीम को तो भाई इससे बड़ी लंबी चौड़ी बल्लेबाजी और कैचाहिए अगर यहां पर खुल के खेले बल्लेबाज निडर होके खेले हां बल्लेबाज तो शायद एक जो भ बड़े खिलाडींग की पास हो अगर गेंद बाजी बिल्कुल सथान लगी है यहां पर मेगन शुट इस टीम के अंदर है रेनुका सिंग ठाकूर है उसके बाद अगर बात कीजाए तो और राणर की भूमिका में अलिसा पैरी है सोफी डिवाइन है इस चार गेंद बाज बड़े इंटरेशनल गेंद बाज आपके पास हो गई इंचारों गेंद बाजों पर जिम्मेदारी होगी कि 20 ओर में गुजराज राइंट्स को कम से कम रन पर रोका जाए यहां पर सब्सक्राइब कर दिये चैनल को और जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कामेंट जो है बलेबाजी शुरू होगी अब यहां से देखते है खेला हो बे या पेला हो बे मुकाबला बदाए जाएगा यहां पर किशन भाई जोड़ चुके हैं वारसल कह रहा है इसा टोस क्या हुआ हुआ बाई गुजराज जाइंट ने टोस को जीता है और पहले बलेबाजी करने गुजराज जाइंट यहां पर पहले बलेबाजी करेगी और RCB Royal Challenger Banglord Women's की टीम जो हो पहले अब गेंद बाजी करेगी अब देखना होगा किस तरीके से गेंद बाजी करते हैं गेंद बाजी पर भरोसा मुझे बहुत कम है RCB कि क्योंकि जिस तरीके से वो खेल रहे हैं आपके सब मैगन शूट है, Sophie Divine खुद नहीं गेंद से गेंद बाजी कर लेती है, Alyssa Perry खुद नहीं गेंद से गेंद बाजी कर लेती है, थोड़ा सब सोच बदलना होगा यहां पर मननारा को अपने बड़े खिराडियों को चांस देना होगा, क्योंकि Alyssa Perry भी गेंद को movement करान होगा, तभी आज इस मुकाबले में गुजराज जाइंट से आप पार पापाएंगे, क्योंकि UP Warriors ने भी, UP Warriors को भी नाकोच अने चबवा दिये थे, गुजराज जाइंट ने उस मैच को जीतने के लिए, तो क्या आज इस मुकाबले में, RCB जीतेगी, या गुजराज जाइ पारेंगे और मुकाबला जो है वो शुरू होगा, तो जोड़ रही है, जोड़ रही है सब्सक्राइब करत earn, लाइक करतर है इनजॉघ इस मुकाबले को, मुकाबला जो भास कोची देर में, जी हां कुछी देर में शुरू होने वाला है, यहा ध्यान रखियेगा, भारत सम मिनट के बाद ये खेल शुडू होगा कोशिश यही है कि एक अच्छा खासा मुकाला देखते हों मिले दोनों जो है वो कमजोर टीमे है गुजराज जाइंस की टीम जो है पॉइंस टेबल में नंबर चार पे है गुजराज जाइंस की कॉलिफाई करेंगे अगर आप यहाँ पर अगर नंबर चार पांच पर एते हैं तो आपकी टीम जो है वो टूनमेंट से बाहर हो जाईगा अभी शुरुवाती मुकाबले हैं हर टीम को आठ मुकाबले खेलने मगर अब सिर्फ छे मुकाबले बचे हैं सभी टीमों के पास थोड़ा सा संभल के खेलना होगा खासकर गुजराज जाइंस और आपको यहां से रन लगाने पड़ेंगे अच्छा क्रिकट खेलना होगा यहापर अब सिर्फ पांच मिट के बाद खेल शुरू होगा टीम एक पर फिर से देख लिजेगा मैं आपको फिर से समझा दू टीम क्या-क्या प्लेंग नावन रहेगी ओपनिंग बल्लेबाज रहेंगी गुजराज जाइंस की जियाँ गुजराज जाइंस की ओपनिंग बल्लेबाज ही रहेंगी सोफी डंकली और शब्मनी मेगना नमबर तीन पे आएंगे हरलीन देवल नमबर चार पे बल्लेबाजी कर रही है एनबल सदरलेंड नमबर पाच पे खेल रही है यहाँ पर एशली गाडनर नमबर चे पे खेल रही है डैनिमल हेता नमबर साथ पे खेल रही है यहाँ पर सुष्मा वर्मा नमबर आट पे खेल यहाँ पर पूनम को रख गया पूनम आ जाई है दिशाक लेवाज टीम में खेल नहीं नहीं थे नवसाजelp, बूर न.a. पि होंगी, नौह. प्रिती बोस यह पूरी प्लेइंग लावन दोन टीमों की मुकाबला शुरू होने का समय नसदीक आता हुआ अब देखना होगा खेला होबे या पेला होबे के से यह मुकाबला जो है वह आगे कि तरफ बढ़ता नजराता है तो यहां से और आज आज खेल का थे कोई स्सक्राइब करना शुरू कर रहे हैं गुज्णा जाइंट्स नहीं नहीं किया है टीम के अंदर तो क्या RCB ने एक बदलाव किया है बगर वो गेंदबाजी में नहीं बल्लेबाजी में करा है गेंदबाजी इनका में जो कमजोर पक्ष लग रहा है वो गेंदबाजी लग रही है RCB की टीम की तो थोड़ सा RCB को अपनी गेंदबाजी में और सु लिके से रहने के उमीद रहेगी लाइक करते हैं सब्सक्राइब करते हैं चैनल को मुकाबला हो रहा है शुलू गुज्राज जाइंट्स वर से जार से भी रोयल चलंजर बैंगलोर वुमेंस का यह मुकाबला है प्लेयर ग्राउंड के दरफ एंटर करना शुलू करेंगे जिय आप भी तयार हैं आप भी तयार हो जाईएगा आप भी तयार हो जाईएगा इस मुकाबले के लिए आप देखते हैं यह मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहने वाला है आर सी भी फेवरेट से इस मुकाबले के लिए मगर मेरी तरफ से आज गुजराज जाइंट्स पकड रही है enjoy करते हैं मुकाबले को तो पस प्लेयर जहें वह ग्राउंड के अंदर आ जाएंगे यहां पर बात की जाए बल्ले बाजी तो सोफी में डंक ली शुम्मनी मेगना जहें वह उपन करने आएंगी इस मुकाबले के अंदर क्या यहां से कुछ कमाल होगा यहां पर देखत चलते हैं मुकाबले के तरफ बात करते हैं यहां पर मुकाबले के तरफ मुकाबला हो रहा है शुरू स्ट्रीम को लाइक करिए, चलनको सब्सक्राइब करिएगा और आपो दोस्तों साथ शेयर करिए कोई लाइच िक़ेड लाइफ हिंदी पर ओन हो चुकित है यहां पर — जो है वो ग्राउंड के अंदर आ चुके हैं अब दिखा दें आपको कौन-कौन से बल्लेबाज आये हैं यहां पर शुमनी मेगना और सोफी डंकली जो है वो ओपन करने के लिए आ चुके हैं इस मुकाबले में किसको दिया जाएगा पहला ओवर कौन करेगा पहला ओवर क्या देखते हैं यहां से पहली गेंड सटीक लाइन पर होने चीए शुमनी मेगना जो है दायात की बल्लेबाज पिछले मुकाबले में भी स्टार्ट अच्छा मिला था तो यहां पर अमपार ने कहीं लेट्स प्ले लेट्स प्ले मुकाबला शुरू हो रहा है यहां पर तयारी वह बठोर नी होंगे तो क्या यहां पर बठोर पाएंगे वह देखना होगा चलिए लाइक करते रहे हैं सब्सक्राइब करते रहे हैं चैनल को सोफी डंकली अमने थापर थोड़ बल्लेबाजी करना पसंद करती हैं मगर यहां से थोड़ा सा समय ले रही है और समय लेन भी चाहिए शोफी डंकली को थोड़ा सा यारा लंबी पारी चाहिए होगी कोई बल्लेबाजी उस तरीके से नहीं चलिए अब पहली गेंड डलती हुई मेगन शूट गेंड लेकर चल रही है सामने मौजूद बल्लेबाज शुमनी मेगना होस्टों के बाहर यह गेंड सही रहता है वो तो बल्लेबाज बताएं कितना स्कूर यहां से खड़ा करता नजर आती है चलिए अगली गेंड एक बार फिर से मेगन शूट के ओवर की दूसरी गेंड है इस बार दूसरी गेंड है शुमनी मेगना है स्ट्राइक पर दूसरी गेंड किस तरीके से रही है इस बार गेंड को अंजर कर लिक है ती डिफेंस कर लिख community ब्ल्ले स्टार्ट में दिलाते बेन स्ट्राइंग गेंद मेगन शूट के इस ओवर की तीसरी ये गेंद है एक बार फिर से औस्टों के बाहर ये गेंद कट करने गई गेंद और भल्ले का संपर्क बिल्कुल भी नहीं हुआ यहाँ पर अभी भी खाता खुलड नहीं है ना गुज्रा जाइंट्स का ना यहाँ पर शुमानी तो आगे बढ़ते नजर आए यहां पर चलिए अगली गेन मेगन शुट के इस ओवर की ओवर किये चौती गेंद एक और बार जी आएक और बार भड़ी आगेंद कोई मौका नहीं आपर सुमनी मेगना के पास अनमनाने का चार लगातार डॉट गेंदे जहां मेगन शुट कर पर मगर आज रहनुका सिंग ठाकूर से भी चाहेंगे कि शिरुवाती जो ओवर्स हैं उनमें काफी बढ़िया गेंद बाजी करें हलकी फिल्की घांज जरूर है मगर यहां पर गेंद थोड़ी बहुत नीची भी रहते हैं नज़र आ रही है देखने में अगली गेंद और पांचों गेंदे जहें वो डॉट हैं अभी तक सिंगल के साथ खाता भी नहीं खुला है क्या यहां पर शुनने के स्कूर प्याउट होंगी क्या देखना होगा चली अगली गेंद एक बार फिर से मेगन शुट ओवर की आखरी गेंद लेकर चलती हुई पहले ओवर की समापती के बाद स्कूर गुजराच जाइंट्स का शून ने चे गेंदी खेली मेगन शुमनी मेगना ने हाँ और अभी तक खाता नहीं खुला है तो यहां पर सोफी डंकली होंगी स्ट्राइक पर देखते हैं दूसरा ओवर कौन लाएक आएगा क्या यहां पर एलिसा पैर एलिसा पैरी को ही देख गेंदी गई है दूसरा ओवर लेखेर आई हैं अलिसा पैरी अपर किस तरीके से गेंदबाजी करेंगी हमोन नई गेंड के साथ विकेट विकेट गेंदबाजी करती है थोड़ा बहुत स्विंग जो है वह देखने पर एक आदावी के चटकाएंग और आज लिया भी ए लिया भी है ब्रेवď दिस अगर डिसेजन की बात כी जाए तो आप दूसरा ओष मेंडर की देना सही साबित हो सकता है इस मुकाबले के अंदर चली छलते हैं जब मुकाबले की तरफ देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तियाल इस भीच अगली गेन लेकर चलती हुए एलिसा पैरी यहाँ पर फिल्ड की बात किजा तो मिड़ और मिड़ॉन जो है वो सरकल के अंदर है थर्ड में रखा हुआ है यहाँ पर मिडविकित दिशा में माउंडरी पर एक फिल्डर खड़ा हुआ है यहाँ पर चली चलते है जरागली गेन की तरफ एलिसा पैरी दूसरे ओवर की पहली गेन लेकर चलती हुए इस मुकाबले की अभी तक खाता नहीं खुला है ना गुजराज जाइंट्स का ना दुनों बल्लेबाजों का यहाँ पर हो कहा रहा है लगातार साथ गेदे और साथो गेदे डॉट होई चुकी है क्या विकेड मिलने वाला है इस ओवर में यह देखना होगा लाइक करता रही है सब्सक्राइब करता रही है चनल को यहाँ पर सोफी डंकली के बल्ले के बीचो बीच जो गेन लगी है मगर इनस खाता नहीं खुला है ना गुजराच जाइंट्स का ना दुनों बल्ले ब्ले क्या रहा है ऐसा क्या है पिछ में की बल्ले बाज सिंगल लेने जमिंभी घबरा रहे है आप इनको बोलना चाहिए भै आपको घबराना नहीं है बल्ले बाजी करनी अभी बहुत अबर पड़े टो थोड़ा बल्ला बला चलाइए रूम बनाईए शॉट खेलिए तभी तो रण बनेंगे आपड चलिए सोफी डंकली को अगली गेंड एलिसा पैरी के सोवर की तीसरी गेंड सामने है सोफी डंकली पैरी है तैयार एक सिलिप के साथ गेंड बाजी कर रही है एक पर फिर से गेंदे स्कूप को शॉट खेल दिया फाइनले के ऊपर से गेंद निकाल दिया यहाँ पर गेंद जारी है बाउंडरी के बाहरा चारन के लिए पहला चौका आता हुआ इस पारी का सोफी डंकली के बल्ले से देखा कि गेंद सीधे बल्ले से रंट तो आ नहीं रहे इसलिए स् गेंदे करा चुकी है इस ओवर की लाइन और लेंथ काफी बड़ी है अईलिसा पैरी कि अगर यहाँ पर थोड़ा मिस कर जाती चाहिड क्लीन बोल्ड भी हो जाती सोफी डंकली अब देखते हैं यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से आगे बढ़ता है अगली गेंद स्ट्राइक पर ओवर की है चौथी गेंद होगी किस तरीके से खेलेंगी वो देखना होगा अगली गेंद चौथी गेंद इस ओवर की यहां पर दूसरे ओवर की स्ट्राइक पर हैं सोफी डंकली मगर गेंद लेकर दोड़ी थी मगर वहाँ पर बल्ले बाज जो हैं वो तय रण एक पर फिर से अगली गेंट चौती गेंदी सोवर की यहां पर इस गेंड पर सिंगल लिया जियां यहां पर थोड़ी सी ऑस्टम पर गेंथी सीधे बल्ले से खेला जरूर था अब मिडॉन के सर के ऊपर से मगर वहां पर फिल्टर मौचूद था एक ही रन मिलेगा इस गेंड पर स्कूर अब पहुचता हुआ पांच रन बिना के से नुकसान के एक दस्टम चार गेंदे हो चुकी हैं स्ट्राइक पे हैं शुममनी मेंगना पिछले ओवर में मैंडन खेल अब यहां से देखना होगा किस तरीके से खेल चलता है यहां पर प्यस्टरीके से सर्च करते हैं गेम ऑफ एक्स्ट्रीम भाई टेंशन मद्जार सी भी होगी फेस ब्लूइव ओके आउट लिए काफी लोग यहां पर सब लोग डिविडिविडियों कर रहे हैं विकेट की देखना होगा बचीवी अब दो गेंदे किस तरीके से करती हैं एक दर्शनलव चार गेंदे हो चुके हैं इस बीच अगली यहां पर इलिसा पैरी की बडिया गेंद बाजी थोड़ा बहुत यहां पर जो है कोशिश कर रही है कि यहां पर रन ना दिये जाए यहां पर मगर कोई आप्शन नहीं शुमनी मेंगना पास कोई चांस नहीं कि बड़ा शौट खेल रही थी मगर आज इस मुकाबले में शुरुआत से ही दवाव महसूस कर रही है शुमनी मेंगना साथ गेंदे खेल चुके खाता नहीं खुला है दूसरा ओवर है पारी का द इसीले बड़े से खेल ले गई बले का बहारी करता लागा कीपर के हास से गें लग चछों कर शुचा में अर चौक मिल गया यह एक कैंज भी शूड़ता हो बार मानेंगे इहां पर रिच्ण गोशे कोशिश बहुत की रिच्ण गोश ने मगर गें तब पहुंच factoे के बाद नौरन बिड़ा के सिनुकसान के गोचराथ जाइंट्स वूमेंस का स्कोर है स्ट्राइक पे होंगी सोफी डंकली जो की चार गेंदों पांच रूम बना कर खेल रही है अब देखना होगा यहां से कौन जो है वो गेंदबाजी करते नजर आता है अगले और वी क्या मचैन शुटओ वापस बुलाए जाएगा जीर मेरे साब से मैंगन शुटओ वापस मूलाना चाहिए पहला और काफी अच्छा किया तो उन्हें कोई मौका नहीं दिया था रन बनाने का क्या इस ओवर के अंदर भी क्या यहाँ पर इस ओवर के अंदर भी एक अदा विकेज है वो चटकात नजर आएंगे इस मुकाबले में चले लाइक करिए आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीए चैनल को जुड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी कमेंटर में के लाइव हिंदी के साथ स्कोर हो चुका है नौर अन बिणा के सनुकसान के सोफी डंकली ने एक चौका लगा है यहाँ पर शुम्मनी मेगना ने इस बार 30 अवर के पहली गेंट स्ट्राइप हिमा जो सोफी डंकली यहाँ पर मेगन शुटकी एगेंट इस बार कवर के दिशा में खेल दिया सोफी डंकली ने चौका मिलेगा इस गेंट पर शुम्मनी ने इस चौका बटो रहा है यहाँ पर सोफी डंकली ने इस चौके के साथ confidence जो है वो काफी मिला होगा सोफी डंकली को अरण मनानी के गती जो है वो बढ़ानी कोशिश रहेगी यहाँ पर अगली गेंट मेगन शुटके इस ओवर की दूसरी गेंट सामने माजूद सोफी डंकली एक बार फिर से द्राइब किया है इस बार बल्ले क अब हरी करना लगा मकर गेंट जाएगी पॉइंट फिल्टर के पास से चौके के लिए एक और चौका आता हुआ जी यहाँ एक और चौका आता हुआ इस ओवर की दूसरी गेंट पर लगा थार बैक टू बैक दो चौके सोफी डंकली के बल्ले से चे गेंट में तिरे रहे कर खेल रही है सोफी डंकली 17 बिना किसे नुकसान के दो तशनल दो अबर के समाप्ती भी हो चुकी है यहाँ पर थोड़ा बहुत यहाँ पर सोफी डंकली ने बाजुए खोलना शुरू किया और रंस जहां वह बटोर रही है एक बार फिर से गेंट लेका चलेंगी यहाँ पर मेंगन शुट ओवर की यह तीसरी गेंट फुलन की गेंट बार सीधे बलने से खेला जरूर है गेंट जा रही है यहाँ पर सीधा लॉंगान के दिशा में यह फिल्टर मौजूद है बाउंडरी पर एक रन मिलेगा इस गेंट पर सोफी डंकली को स्ट्राइक पर आ यह होगा शुमनी मेगना को भी अपने बाजूएं जेंवो खोलनी पड़ेगी यहाँ पर चलिए अगली गेंट एक बार फिर से सामने माजूद शुमनी मेगना एक बार फिर से ऑस्टम पे गेंट सीधे बले से खेल ड्राइब कर दिया इस गेंट को मिड़ आफ की दिशा म मिड़ आफ के फिल्टर के बाई तरफ से गेंट को निकाल दिया और चौका बठो रहा है इस बार बले के बीच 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 से यह शॉट निकला है शुमनी मेगना के बले से स्कोर पहुसता हुआ 22 रन बिना के सुनुकसान के 24 गेंट हो चुकी है खुबसूरत यह शॉट थ अब देखते हैं यहां से क्या होता है अगली गेंट मैगन शुट के ओवर की पांच भी गेंट फिर से ऑस्टम पे गेंज बार सीधे बले से डिफेंस कर दिया इस गेंट को कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंट पर स्कोर अभी यहां पर 22 रन बिना किसे नुकसान के दो तरश और विकेट कोई भी नहीं खोया है अगली गेंट आउस्टम के बाहर इस बाहर बल्ले का बाहरी खिरान लगा और कैच आउट हो जाएंगे जी यह पहले विकेट की दरकार थी और पहला विकेट चटका दिया मैगन चुट ने काफी महंगा ओवर था और खराब शॉट खेल है तीन ओवर के सवापते के बाद मैगन शुट के ओवर में आए 13 रन मगर एक मैं यहाँ पर पहला धटका दिया गुजराज जाइंट की टीम को तो सुमर नहीं में ग्यारा गिंदो में आर्ट फरमना कर पावन जाती भी गेंदबाजी की मैगन शुट ने और कैच पकड़ अगला बल्लेबाज कौन होगा क्या यहां पर हर्लीन देवल होंगी या फिर कुछ आज बल्लेबाजी में कुछ बदलाव देखने हो मिले हैं गुजराज जाइन से क्या यहां पर एनेबल सदरलेंड को विज़ा जा सकता है दो फॉरन खिलाड़ी एक साथ खेल सकते हैं करते हैं सबस्काइब करते हैं पहली सफलता मिल चुकी है यहां पर आर सी भी की टीम को अब आर सी भी देखना होगा किस तरीके से गेम को आगे लेकर जाएगी यहां पर चलिए हर्लीन देवल आई हैं बल्लेबाजी करने के लिए हमोमन ताबर तोड़ बल्लेबाजी करना पर यहां पर होगगी से परेनुका सिंग्ठाकूर को बलाय गया है कि इन बाजी करने के लिए हाज तीसरा जिया यहाँ पर आज तीसरा चोथा ओवर लेके आई है रेनुका सिंग ठाकूर एक बर फिर से रेनुका सिंग ठाकूर इस मुकाबले के अंदर दो मुकाबले खेल चुके है विकेट एक भी नहीं मिला है यहाँ पर आज देखना हो कि विकेट चटका पाएंगे रेनिकों सिंग ठाकूर के अगली गेंज बार पहली गेंद इस ओवर के सामने माजूद सोफी डंक लिए ड्राइब किया इस गेंद को जियां गेंद गई यहां पर कवर फिल्टर के पास कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर स्क ट्राइब माजूद सोफी डंक लिए आठ गेंद ए खेल चुकी है चोदरन मनाए हैं यहां पर रेनु का मकरिया सोफी डंक लिने इस बार अच्छी गेंद इस बार गयाप में ठके ला था इस गेंद को सोफी डंक लिने जी यहां कदमों का इस्तमाल के सीधह बल्ले से खेल कलाईयों के सहारे गेंद को ठकेल दिया था यहां पर मिडीब मीडिविकिट दिशा में और चौका बठोरा इस गेंद पर सोफी डंक लिने सोफी डंक लिने जो हैं वो खतरनाक साबित हो रही है इस मुकाबले के अंदर जिस तरीके की वो बल्ले बाजी कर रही है मुझे ल सफी डंकली की बड़े शौट खेलने का मगर अच्छी गेंद को सम्मान भी दे रही है और टाइमिंग के साथ ताकत का भी प्रियोग कर रही है और रन बठो रही है यहां पर सोफी डंकली तो लाइक करिए आप सब्सक्राइब कर दिए चानल को जोड़ रही है हमार साथ ल सब्सक्राइब करेंगे तो 500 रुपे का अपको बोनस मिलेगा यहां पर चितना भी डिपोईट करते हैं उतने रुपे का ही आपको बोनस मिलेगा ध्यान रखेंगा हमारे लिंक के तुछ जोईन करिए का लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनल पिन कर दिया है उस लिंक क सब्सक्राइब कर देखा कि गेंट थोड़ सा आगे हैं बिल्कुल कवर की दिशा में बल्ले को जमीन पर नहीं हवा में रखा था और सीधे बल्ले से खेल कर सीधा कवर की दिशा में शक्का बठोरा सोफी डंकली ने और रेनुका सिंग ठाकूर का दुख जैवा खतम नहीं सर रेनुका सिंग ठाकूर को अपनी गेंद बाजी के लिए सोचना पड़ेगा यहां पर थोड़ा विकेट टुविकेट गेंद बाजी करनी होगी तभी आप बच पाएंगे यहां पर और विकेट चटका पाएंगे रेनुका सिंग ठाकूर के अबर क्यागली गेंद पाच सोफी डंकली 12 गंद में 24 नमला चे खेल रही है स्ट्राइकट देखेंगे तो दोसरों के स्ट्राइकर्ट से बल्ले बादी कर रही है सोफी डंकली अब देखते हैं अगली गेंद जांट किस तरीके से खेलेंगे इस बीच ओवर कीए ओवर की पाँचरी गेंद होगी यहाँ पर सामने मौझूद बल्ले बाद सोफी टंकली एक बाद से फिल्म की गेंद ड्राइव कर दिया दो फिल्ट्रों के बीस से गेंद को रिकाल दिया कवर बाउंडरी के बाहर चार रन के लिए एक और चोका आता हुआ यहाँ पर सोफी डंकली के ओवर से बले बले से यहाँ पर चौदर रन बठोड लिए इस ओवर के अंदर रेनुका सिंग ठाकूर काफी महंगी पड़ रही है पाउर प्ले के अंदर चार ओवर समाप्त हो चुके हैं 36 रन एक विगेट नुकसान पर गुजराज जाइंट्स वुमिंस का स्कोर है और सोफी डंकली ओन फायर जिया सोफी डंकली को फर्क नहीं पड़ रहा है एक छोर से विगेट गिर रही है वो अपने शॉर्ट जो है वो खेल रही है और रंज बटोर रही है यहाँ पर ओवर के समाप्ती हो चुकी है चार ओवर समाप्त हो चुके है 36 रन एक विगेट नुकसान पर गुजराज जाइंट्स का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगी हरलीन देवल अब देखते हैं गेंद बाजी जो है वो कौन करेगा यहाँ पांच वी ओवर की कैस्पिनर गेंद बाज आएंगे या फिर तेज गेंद बाजों के साथ ही आएंगे प्रिति बाज को बलाए गया है प्रिति बाज पार लिए इसे के यहां पर स्कोर जरो वो खड़ा करते नजर आएगी यहाँ पर गुजराज जाइंट्स की टीम एक बार फिर से हर्लीन देवल हैं स्ट्राइक पर आभी बल्ले बाजी करने आए थी पहली गेंद खेलेंगी इस मुकाबले की प्रिती बोस सततर मुकाबले खेलें 88 विकेट चिटकाए हैं इकोनिमी थो कम दिखा रहा है ङरे मेंगे इस टूणडमेंट के अंदर उंका एकोनिमी जी है वो आठ-9 रन प्रती ओवर के हिसाब से रहा है इस बार चलते हैं जरा आगली गेन की तरफ पाउर पले का ये 5 वो अवर है 9 प्रती ओवर के हिसाब से रन बन रहे हैं स्ट्राइक पे है हरलीन देवल, प्रती बोस के ओवर की पहली गेन हरलीन देवल हैं स्ट्राइक पर, क्या बड़ा प्राहर करेंगी, जी नहीं और अब देखना होगा सोफी डंकली बचीवी गेंदों में पाउर प्ले के जोड़ते हैं क्या पचास रन पार कर पाएंगे पाउर प्ले के एंड तक 6 वर का पाउर प्ले होता है उसमें अभी तक 11 गेंदे बची हुई हैं अब देखते हैं 11 गेंदों के अंदर कितने रन और जोड़ते नजर आएंगे एक बार फिर से गेंद लेकर चल रही है यहाँ पर प्रिती बोस अब गेंद लेकर चलेंगी सामने माजुद बल्लेबाद सोफी डंकली दूसरी गेंद के साथ स्कोर पहुसता हुआ है यहाँ पर गुज्राज जाइंट्स का 41 एक विकेट नुकसान पर चार्ट शनलब दो गेंदे हो चुकी है सोफी डंकली चौदा गेंदे बत्तितर मिना के खेल रही है अमन शेख भाई कहरें विकेट है भाई अब आउट कप करेंगे तो बताईएगा कितना स्कोर रह सकता है गुज्राज जाइंट्स का 20 ओवर के अंदर त्रेट बताईएगा आप सो लोग लाइक करिए सबस्काइब करिए एक पर फिर से ऑस्टम के तरफ गेंती सीधे बलन से केल दिया गेंद हमामे है और स्ट्रेट बाउंडरी के बाहर 6 रन क नुकसान पर 4.3 गेंदे हो चुकी है क्या खुबसूरत ये शॉट है शोफी डंकली के बल्ले से पाउर प्ले का भरपूर फाइदा जो है उठा रही है यहाँ पर सोफी डंकली और इस तरीके के बल्लेबाजी सोफी डंकली करेंगी तो आसान हो जाएगा जी आसान हो जाए इस ओवर में तीन गेंदों के अंदर एक बर फिर से ओवर की है चौती गेंद स्ट्राइक पेंद सोफी डंकली और ये गेंद को गेंद को गेंद जा रही है कवर के दिशा में मिस्फिल्ड हुई वहां पर एक और चौका आता हुआ लिजिए इस बार तो कहीं ने कहीं फिल हैं कि अब सिर्फ 10 गेंदों के अंदर 29 जोड़ती हैं गुजराज जाइंच की टीम ने और एक विकेट नुकसान पर स्कूर हो चुका है चार दसनार चार गेंदों के बाद अभी दो गेंदे बची है प्रिती बोस के इस ओवर में क्या यहां पर एक आदा वेकेट और मिलत चार चार ऐसा लगारा फोन नुमर बता रही है यहां पर प्रिती बोस को अपना सोफी डंकली स्कोर हो चुका है 55 नुकसान पर 4.5 गेंदे हो चुकी है करन्ट रोन रेट 11.38 का हो चुका है लग रहा है फिर 200 बनेंगे आज लग रहा है आर सीबी के खिलाब फिर 200 बनेंगे यार सीबी का दुख जो है वो खतम हो क्यों नहीं रहा क्योंकि यहां पर पहला विकेट मिला तो उसके बाद सोफी डंकली जो है बिल्कुल आग बगबूला हो चुकी है ऐसे लग रहा है बस हर गेंद को बाउंडरी के बाहर पहुचाने की शमता है और वो पूरा यार यहां पर किस तरीके के बल्ले बाजी यार ठारा गेदर पचास रन पूरे कर लिए सोफी डंकली ने आज यहां पर काफी ताबर तोड बल्ले बाजी सोफी डंकली की 23 रन बठोरे इस ओवर से प्रिती बोस को अब दुबारा ओवर देना शायद ऐसी गलती मंदाना करे और जम करन बठोरे इस ओवर के अंदर स्ट्राइक पे हैं अब हर लिन देवल देखते हैं पावर प्ले का आखरी ओवर जो है वो कौन लेख आता है यहां पर पावर प्ले में मजबूत शुरुवात कहूंगा गुजराच जाइंट की जिस तरीके से आज यहां पर खेला है सोफी डंकली ने और बल्ले बाजी करी है देखकर लग रहा है कि आज एक बड़ी पारी की तरफ बढ़ रही है यहां पर सोफी डंकली तो लाइक करिए आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और जुड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी के साथ मुकाबला जो है कोई रन नहीं मिलेगा इस के इनपर एक फिल्टर डीप पॉंट की दिशा में रखा हुआ है बांडरी पे एक फिल्टर जो है स्क्वेर लेक बांडरी की तरफ रखा हुआ है अलिसा पैरी ने प्रोटेक्शन जो है वो काफी यहां पर लगा रहा रख किये बांडरी पर दो पाजी देखकर घबरा गई है नौ चौके और दो छक्के लगाएं यहाँ पर अगली गेन हली डेवल कॉस्टों के बाहर इस बार कट किया था गेन को गेन जाएगी डीप पॉइंट की दिशाव में फिल्टर मौचूद है बाउंडरी पर एक ही रन मिलेगा इस गेन पर इस ए सोफी डंकाली मूड में है की एक पर से सोफी डंक ली के लिए एक फिल्टर स्कूर लइक बाउंड़री की दिशाव में रखा गया है फिल्डर के लॉंग ओन और लॉंग ओफ या कवर की दिशा में रखा जाएगा यहां पर एलिसा पैरी और दूसरी गेंद करेंगी आप पॉर प्ले के इस आखरी ओवर की तो क्या आखरी ओवर के अंदर भी धमाका जो है वो शुरू रहेगा यहां पर चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ यहां पर सामने मौझूद बल्लेबास सामने मौझूद बल्लेबास है सोफी डंगली पठकी भी गेंद इस बार पुल कर दिया गेंद को गेंद जा रही है स्क्वेर लेक बाउंडरी के बार शारन के लिए बिलकुल सीधा बिलकुल तीर के समान सीधा यह श चुके हैं एक बार फिर से एली सर पहरी बॉलिंग मार्क तर पहुच गई है एक बार फिर से गेंड डालती वही यहां पर होवर की है चौती गेंद है इस ट्राइप पर मौजूद बल्लेबाद सोफी डंकली पठकी भी गेंद इस बार गेंद को जाने दिया विकेट कीपर के स्कूर है अगर आप करेंट पर नजर की रखेंगे तो ग्यारा दर्शनलाद दो नोरन प्रती ओवर के हिसाब सरन बन रहे हैं एक बार फिर से गेंड लेकर चलेंगी ओवर की यह पांच वी गेंद होगी पावर प्ले की बची है सिर्फ दो गेंदे पावर प्ले खतम होने क अगर पर आचुका है यहां पर क्या एक और बड़ा प्रहार हो सकता है क्या इस ओवर में यह देखना होगा यहां पर अगली गेंदे बफिर से सामने हो जो शौफी डंगली पठकी वी गेंद तीस बार पुल करने कहीं गेंदर बल्ले का संपर्ख हुआ नहीं आप कोई रट नहीं मिलेगा इस केड़ पर कौर डॉट गेंद आता हुआ इस ओवर में पांच रना है इस ओवर में भी तक अच्छा जा रहा है ऐलिसा पैरी काई ओवर एक तरसलों पांच गेंद नोने फैकी है 14 रन दी है और सोफी डंकली जो हैं वो काफी खतरनाक बल्ले बा अलिसा पैरी गेंद लेकर चलती हैं सामने माजूद 100 फीट अंकली पठकी भी गेंद थी फिर से रूम बनाया है जाने दिया है इस गेंद को विकेट कीपर के पास रिचा गोश ने कोई गलती नहीं करी गेंद को पकड़ा है और ओवर की समापती होती भी डॉट बॉल के सा पांच रन आईस ओवर से छे ओवर के समापती के बाद 64 रन एक विकेट नुकसान पर गुजराज जाइंट का स्कोर है अब देखना होगा अगले 14 ओवर जो है अब किस तरीके से बल्ले बाज़े को साथ से लेके 15 ओवर के बीच में इनिंग बिल्डिंग फेज होता है जहा बरकरार रखा जाए लगातार इसी रन गती के साथ रन्स बनाया जाए और टीम का स्कोर आगे बढ़ाया जाए अब देखते हैं यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहता है किस तरीके से यहां पर रन बनते हैं नजराते हैं इस मुकाबले के अंदर क्या यहां पर प्रिती बोस को एक और ओवर दिया जा सकता है कि आपकी पावर प्ले समापत हो चुका है मगर यहां पर गेंद बाजी किसके पास होगी वो देखना होगा प्रिता बाजी करें बल सकते हैं गडता ही तरह चिंग्डबर दंकली हैं आ पर शुरति शीले पर सर्थ चलते है तरह मुकाबले की तरफ देखते हैं क्या होता है और शूर्तेहां यहां पर कुछ बात चल रही है बल्लकर शायद गलफ चेंज करने चाहती है एक वार फिर से देखना होगा क्योंकि अमपायार ने खेल को रोका है किया हुआ है गलब चेंज करने के लिए शायद यहां पर बोला गया है टाइम उट लिए रिय की देखना होगा like कर दीजेगा आप सुब्सक्राइब कर दिचे चलेगे चैनल को आप सालों लोग सेटबेट के साथ जूट जाईए सेटबेट का link लिंक भी डिस्क्रिप्षन मैं है लाइ रिच्नों पेहई कर दिया है जितना भी डिपोईट करते हैं उतने कही बोनस मिलेगा और ध्यान रखेंगा हमारे लिंक के तुरू जोईन करेंगे तभी आपको बोनस मिल पाएगा सेटबेट के उपर लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइशनल पेंग कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके सेटबेट के से आप यहाँ पर दिपोईट कर सकते हैं खेल सकते हैं जीळ सकते हैं जीळ में छोईन कर लीजे सेटबेट के साथ यहां पर सेडिये टोतली है और सब्सक्राइब कर कर पाएंगे कि आने वाले विकेट जो हैं वो जल से जल चटकाए जाएं और कम से कम स्कोर पर रोका जाए क्योंकि शुरुबाद बहुत अच्छी हुई है गुजराज जाइंस की चौंसर टर्न बन चुके हैं क्विकेट नुकसान पर शुम्बनी मेंगना उतना अच्छा करती है गुजराज जाइंस की टीम मगर अभी अभी करता सब्सक्राइब करने होगा बागी अगर देखा जाए तो यहां पर देखना होगा किस तरीके से यहां पर आगे बढ़ते हैं मुकाबले की तरफ लाइक कर दीजिए आप सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और टाइम ले लिए नौवर के बाद टाइम लिए जाता है मगर यहां पर तो जल्दी टाइम आउट ले लिए आज आरसी भी ने क्योंकि यार मार बहुत बढ़ रही है सोचने के लिए समय तो चाहिए होगा कि यहां से सोचे कि तरीके से गेम को आगे लेके जाएंगे देखना होगा जूंढ रही है सबसक्राइब करता ही है लाइक करते हैं घृटे सब लीगल नाICE करेंटरी तैंक्यू ऌ कुरू लग रहा है लगर रहा है अब देखते हैं किस तरीके से चलेडा से एकका मुझे दो सुट चल्पेाम गेंदबाजी में थोड़ा सा रोटेशन करना होगा और से बीग गेंदबाजी और पहले मुकाबले से मुझे कमजोर नजर आ रहे हैं उस तरीके के बल्ले गेंदबाजी जह होते वे नजर आई नहीं है अगर देखा जाए इस पूरे डबलू पी एल के अंदर डबलू पी ए अधिके जाएं बाकी मुकाबला जहें वह शुरू होने में भी समय है रेनु कसिंग ठाकूर के हाथ में घेन थमाई गई है टाइम आउट जिए वो खतम हो चुका है पहली दिशा में एकरन मिल जाएगा इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आजाएंगी सोफी डंकली की कोशिश यह है कि यहां से तेजी से रंजे हो है रन मनाए जाएं टीम का स्कूर्ज है वह आगे लेका ही जाया जाया अब यहां से खेल शुरू हो चुका है टाइम और खता हो चुका है कि यहां पर चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ क्रिक नाइस कमेंटरी थैंक यू शर्मा भाई आज कल तो लड़कियों भी दोसों मार रही है यासिर वहाई क्या कर से यासिट है कि वहीं सब 200 मार यहां मगर चेज नहीं हो रहा दिक्कत यह दोसों मार रही है दोसों लगने भी चीए कर दोसों मार के थीम जो है वह सब्सक्राइब नहीं आरसी तो बडूती तीप है खेल दिया गेंको लांगाण के वन बाउंस फिल्टर के हाथ में पहुच गहीं है प्रेशर में यहां पर कपतानी कर रही है इसलिए कपतानी में वो जोस नदर नहीं आ रहा है टीम भी कुछ उच्छा प्रप्रशन जो है वो कर नहीं रही है थोड़ा सो देखना होगा आज आर्सवी में जीतेगे भाई आज जीतेगे कल जीतेगे कब जीतेगे भाई आर्सवी इतनी स्ट्रॉंग टीम लेकर भी अगर दो मुकाबले हार के बैठी तो में दुख लग रह पांच गेंदे खेली है साथ रन मनाए है स्कोर हो चुका है गुजराज जाइंट्स का सतर रन एक विकेट नुकसान पर 6.4 गेंदू का खेल हो चुका है सम्मा हरलीन देवल यहां से देखना होगा किस तरीके से खेल को आगे लेके जाएंगी दोनों बल्ले बास के हैं यहा रेनुका सिंग ठाकुर को आज सोचना होगा भाई यहां से फुरुन की इस बार यॉर्कर गेंद थी गेंद और बल्ले का संपर्क हुआ नहीं गेंद गई विकेट कीपर के पास कोई रन नहीं मिलेगा फाया एक सो असी तक होगा स्कूर देखते हैं यहां से क्या होता है इ देखते है यहां से गेम किस तरीके से अबरता है इस स्कूर की बात की जाए तो स्कूर होचुका एकातर रन बंचुके हैं यहां पर काफी अच्छा रहेगा थे? यहां से बलेबाजी जहें वो काफी बढ़िया करनी होगी देखते हैं किस तरीके से बलेबाजी जहें वो करते निजराते हैं इस मुकाबले के अंदर सारे मैच ढटली नंकली साही तो केल नहीं कितना पाइकतर रन बन चुके हैं साथ ओवर के अंदर एक विकेट नुक्सान पे और यहां पर अगर देखा जाए ठीक्टा के स्कूर ही चल रहा है कोई खराब स्कूर तो है नहीं आपर जिसाब से रन रेट लग रही है अगर रन रेट को नोट करें तो दसरन प्रती ओवर के हिसा में नहीं है एन तो बने च्राहए में arrival तो ऑफ़ और सितरा रही तरह करने के लिए। चलेशंगी रही ती और आज विए उस उसकार देख से पारीयां से एकार चैन पर जो फ् DOWN यह आप और सोफी डिवाइन की मांग करने अकरम भाई करें सोफी डिवाइन नहीं अमन भाई अमन शेक भाई करें सोफी डिवाइन को बढ़ दो भाई में खुब लगता है देना चाहिए तो लियागली किया देपर फिर से श्रेंक का पाठिल के ओवर की राउंड दस्टम कही है किस तरीके से खेला को आगे लेके जाती है स्कोर हो चुका है 72 रन एक विकेट नुकसान पर 7.2 गेंदे हो चुकी है 7.2 गेंदों का खेल हो चुका है सम्मा आप लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दीजे चैनल खो चुड़ रही है हमार साथ इस पुकाबले में रन्स जो है वो लग रहे हैं अगर दूसरी गेंद पर सिंगल लिया यहां पर जो है अब अखरी हर्लीन देवल थी इस ट्राइक पर माफी चाहेंगे गेंज आएगी कवर फिल्टर के पास कोई रन नहीं मिलेगा यहां पर सोफी डंकली को स्कोर हो चुका है 72 रन एक विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है यहां पर गुजरात जाइंट्स का इस ओवर की तीन गेंदे हो चुकी है चौती गेंद एक पर फिर से श्रंका गेंदे हो चुकी है सोफी डंकली 26 गेंदों में एक सट रन बनाकर खेल रही है और लग रहे हैं बड़े शौट यहां पर लगा रही है और रही है वह बटा बटोर रही है सोफी डंकली तो आसान नहीं है असान नहीं है क्या होगा इस मैज का सूर्थ यालो तो समय बताएगा मगर रंस बन रहे हैं आपर चली अगली गेंदे बार फिर से श्रंका बाटल के सोवर की एक बार फिर से इस बार ओवर दा विकेट गेंद बाजी करने आई है सोफी डंकली को एक बार फिर से साइंस का ब्यासी रन एक बिकेट नुक्सान पर 7.5 गेंदे हो चुके हैं 27 गेंदों में 65 की पारी खेलते हैं सोफी डंकली कंट रंडेट 10.47 का आखरी गेंदे इस आट वे ओवर की और सोफी डंकली को रोकना मुश्किली नहीं नहीं मुमकिन सा हो रहा है इस मुकाबले के अब ही तक अगर देखा जाए तो सोफी डंकली की पारी बड़ी शांदार रही है पैसर टर्म ना चुके है 27 गेंदों का सामना किया है श्रिलंगा पाठल के और के लिए और कोई गलती नहीं करे फिल्डर ने कैश पकड़ा यहां पर जो है सोफी डंकली का और सोफी डंकली यहां पर अगर देखा जाए श्रिलंगा पाठल के ओवर की बात किया तो कम से कम 11 ना आए इस ओवर से और मगर महत्तर पूर्ण विए शोफी डंकली को आउट किया इस ओवर के अंदर सोफी डंकली 28 गेंदों पैसर टर्म की पारी के लिए 11 चौके और 3 चके यहां पर लग दो विकेड नुकसान पर आठ ओवर किसमापती हो चुकी है इस ट्राइक पर होंगी हरलीन देवल अब देखते हैं बल्लेबाजी करने के लिए अनेबल सदरलैंड या फिर एशली गार्डनर आती है कौन आएगा बल्लेबाजी करने के लिए यहां पर कौन करेगा बल्लेब करने के लिए अगर यहां पर फिट नहीं है तो गुजराज जाइन्स के लिए काफी बड़ी मुसीद हो जाएगी यहां पर अभी बहत्तर गेंदे बच्ची है इस पारी की कोशिश यही है एक सतर एक सो आसी का स्कोर जो है वाके लेके जाया जाए अगर बात की जाए एशल गार्णर से मगर अगर इंटरनेशनल में देखा जाए तो आई सी सी रैंकिंग में नंबर साथ की है यहां पर जो है गेंदबाज है मगर बल्ले बाजी भी बड़ी ताबर तोड़ करती है अब देखते हैं बल्ले बाजी जो हो किस तरीके से रहती है स्ट्राइक पर होंगी हर ले इंदेवल एलिसा पैरी को बुलाए गया है कि इन बाजी करने के लिए नवा ओवर लेके आएंगे एलिसा पैरी देखते हैं नवे ओवर के अंदर किस तरीके से खेल जो है वो आगे कि तरफ बढ़त नदर आता है अमन शेक बहाई ने बोला था यार बोला था कि विक हैं यहां पर हर्लीन देवल अब हर्लीन देवल और एश्ली गार्णर के उपर है कि यहां से बड़ी पारी खेले लेक्स्टम पर यह गें तीक अलायों के सारे खेल दिया स्कॉर लग बाउंडर की दिशा में बगर फिल्टर बहां ने डाइव लगा कर गेंद को फिल्ड किय अगर वो आज जिस तरीके बलेवाजी वो करती हैं उस तरीके से आज अगर खेल जाएं तो एक बड़ा स्कॉर जो है वो गुज्राज जाइंट की टीम यहां से बना सकती है बाकी आप देखना होगा आगे गेम किस तरीके चलता है लाइक करिए का आप सब्सक्राइब कर द अमपायर चेक जरूर करेंगे कि नोबल है कि रही जी यहां नोबल दिया है अमपायर ने एलिसा पैरी की फुल टॉस गेंट बेस से ऊपर निकल गई और उसको फ्लिक जरूर किया था मगर बाउंडरी तो पहुची नहीं और एक ही राज से संतुष करना होगा ऐसली अब देखते नहीं है एलिसा पैरी से नोबल करते हैं फुल टॉस गेंट थी यहां पर शायद उंग्लियों से छूट गई और माफी मांगे उन्होंने कहीं ने कहीं आशली गाड़नर से एलिसा पैरी की यह गेंट हर्लीन देवल हैं स्ट्राइक पर फिरिट गेंट पटकी स्ट्राइक पर अच्ट पर चलते हैं ज़रा बल्ले बाजी के तरफ यहां पर बल्यबाजी जब देखें किस तरीके से बल्लेबाजी होगी ऐशली गाड़नर है स्ट्राइक पर पैरी कोवर कैगली के इन फुरंट की गैंस बार सीधे बल्ले से खेल ने कई बल्ले का अंदू नहीं करा लगा गेंज जाएगी स्क्राइल लेकी दिशा में यहाँ पर एक रन और मिलता हुआ यहाँ पर एशली गाड़नर को सिंगल सिंगल के सहारे गाड़ी आगे बढ़ रही है इस ओवर में पांच रन आ चुके हैं तीन गेंदों के अंदर 87 रन दो विकेट नुकसान पर 8.3 गेंदों खेल हो चुक है समा तब देखते हैं खेला हो बे यह पेला होब जो समय बताएगा मगर मुकाबला जो है बड़ी बड़िया रहने के उमीद है जिन्नोंने चैनल को लाइक कर दीजेगा यहाँ पर अगली गेंदों पर 87 रन बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर 8.4 जुड़ रही है हमार साथ इस मुकाबले के अंदर मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने की उमीद है एक बार फेर से गेन लेकर चलेंगे यहाँ पर एलीसा पैरी स्ट्राइक में हरलीन देवल क्या हरलीन देवल बड़े शॉट लगाते नज़र आएंगी जी नहीं एक वापसी करना चाहेगी गुजरात की टीम जी यहां गुजरात की टीम यहां से वापसी करना चाहेगी आरसीबी की टीम भी की एक अदा विकेट यहां से चटकाये जाये और टीम का स्कोर जो है वो आगे लेके जाये जाये तो कहले जा पाएंगे कहले जा पाएंगे टीम का स पर एलिसा पैरी गेंद कर रही है पैरी के ओवर की आखरी गेंद अभी तक यह ओर में पांच रनाए है ऑस्टों के बार यह गेंद सीदे बल्ले से खेल दिया गेंद को मिड़ाउन के सर के ऊपर से वन बाउंडरी के बाहर चारण के लिए जी यहां चौका मिलता हुआ इस के इन पर शौके के साथ ओवर की समापती होती वी नौन आइस ओवर से और गुजराज जाइन्स का स्कोर हो चुका है नौ ओवर की समापती के बाद ही क्यानवे रंद दो स्कोर के स्ट्राइक पे होंगी एस लिग गाडनर अब देखते हैं गेंदबादी कोन करेगा दसवी ओवर की तो यहां पर रंगती को कम नहीं कर रहे हैं अच्छी सोच यहीं है गुजराज जाइंस की कि रंगती को कम नहीं रहने हैं रनों को जो है बनाती तरह चले जा रह रहा है कि झाल से बल्लेबाजी हो रही कि लग रहा है कि शाद पार जाएंगे इस मुकाबले के अंदर गेंदबाजी करने के लिए अब नदर स्री अंका पाठिल को भी लिए पाठिल जी हुआ है नहीं एक ही रन से संतुष्ट करना होगा इस एक रन के साथ प्याइब लिए से बादेवे रंद दो विकेट नुक्सान पर नौद शुनल एक गिंग का खेल हो चुका है सम्माब चुरेंग का पाठेल पहले और में बड़ा विकेट दिलाया था आप सोफी डंकली का अगली का अगली के दूसरी के इन कदमों का इस्तमाल किया इस बार कलायों का सारे खेल पूरा रंड किया यहां पर दो सिंगल आ चुके हैं दो गिंदो के अंदर बानवे रंड दो विकेट नुक्सान पर नौद शुनल एक नौद शुनल दो गिंदो अखेल हो चुका है समाब तब देखना होगा यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से आगे बढ़ता है क् अभी तक जो है पहले और में विकेट मिला है दूसरे और में से दो गिंदे देखी है दो रन बनाएं यहां पर एबर अपील की गई है वह चेक कर रहे हैं पार जहां की आशली गादनर जो है वो पहुच गई है कि नहीं जी आप बिलकुल क्लियर पहुच गई है नोट आउ लिफृष्ह पहुच है यहां पर श्यंका पटल के अवर की तीसरी गेन दसवे ओर की दीसरी गेन सामने माझूद है अशली गादनर यहां पर लश्टम पे गेन ठीक लाईो यो कर दिया गेन को मिटविकेट दिशामें फिल्टर माझूद एक ही रन मिलेगा इस गेन पर इस पाडल की कदमों का इस्तमाल करके बड़ा शॉट खेले जा रही है शायद इंबंचा यही है हरलीन देवल की कि वह बड़े शॉट खेलेंगे और एक बड़ी पारी खेलेंगे यहापर चलिए अगली गेंद एक बाफिर से सामने मौझुद बल्लेबाज ऐश्ली गार्डनर लेक्स्टम पे गेंद थी कलायो के सारे फिलिक कर दिया इस गेंद को मिड विकेट दिशा में एक रन मिलता हुगा यहापर ऐश्ली गार्डनर को स्ट्राइक पर आती वह हरलीन देवल स्कोर हो चुका है पर चानवे रन नी 9-5 गेंद हो चुकी हैं आखरी गेंद है इस ओवर की देखते हैं आखरी गेंद को किस तरीके से खेलत На factor आएंगी आपर अखरी गेंद स्ट्राइप माचूद बने बास यहाँ सब्सक्राइब करने पर आपको 100% का बोनस मिलता है माली जब 500 रिपोईट करेंगा तो फान सो के एक्स्टा बोनस मिलेगा ध्यान रखिएगा लिंक के तुर जॉइन करेंगे तभी आपको बोनस मिलेगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनर प्रेंट कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी करिएगा लिंक को क्लिक करिएगा सब्सक्रिप्शन में लिंक करिएगा यूजर ने बनाई यह पास्ट में मोबल नबर डाली आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी सब्सक्रिप्शन में लाइव ग्राउंड टिकेट जीतने का तो जाइए अभी आईडी करिए डिपोईट करिए और आपको पास चांस सब्सक्रिप्शन में लाइड बनाई यहां पर बची हैं 69 गेंदे इस पारी की देखते हैं 69 गेंदों में कितने रन और जोड़ते नज़राती हैं 69 गेंदों में और कितने रन यहां पर जोड़ते नज़राएंगे इस मुकाबले के अंदर वो देखना होगा रेनुका सिंग ठाकूर के ओवर की दूसरी गेंद स्ट्राइक पर मौजूद है कोई मौका नहीं आप रन मनाने का स्कोर के अगर बात की जाए स्कोर के अगर बात की जाए स्कोर हो चुका है यहां पर 97 रन दो विकेंद नुक्सान पर 10.2 गेंद हो चुकी हैं जियां 10-10 अशक्तमा मुकाबला जो है वो देखने को रहा है अब देखते हैं यहां से किस तरीके से गेंद यहां पर देखते हैं किस तरीके से खेलती है यहां पर ऑस्टम पर गेंट इस बार सुईब कर दिया इस गेंद को गेंज जा रही है स्क्वेर लेक बाउंडरी के दिशा में चारण के लिए जियां चौका मिलता हुआ इसके इन पर हरलीन देवल को तो हरलीन देवल ने इरादे बिल्कुल साफ कर दिये कि यहां से अब वो जो है बड़े शॉट खेलेंगी हरलीन देवल जो है वो बड़े शॉट खेलेंगी ऐशली गार्डनर जो है यहां से इस पार्टनर्शिप को आगे लेके जाएंगी स्कोर स्कूर की अगर बात की जाए तो स्कूर हो चुका है यहां पर गुजराथ जाइंट्स का अगर स्कूर की बात करने तो 102 रन बन चुके हैं दो वेकेट नुकसान पर 10.92 गेंदे हो चुकी है चौती गेंद पर भी सिंगल लिया यहां पर हर्लीन देवल ने और स्ट्राइक दिया है अश्ली गाडनर को तो यह कोशिश यही है हर्लीन देवल की तेजी से यहां पर रन को बनाया जाए रिक्वार रन के करिंट रन रेट को मेंटेन रखा जाए अगर इसी रन कती से रन बने तो कम से कमें 190 तक पहुंश सकती है गुजराट जाइंट की तीम सौरन पूरे हो चुके है गुजराट के एक सो दो रन के दिनकसान पर 10.04 गेंदे हो चुकी है अब ऐश्ली गाडनर जी है ऐश्ली गाडनर होंगे इस ट्राइक पर जोगी पां आउस्टन के बाहर यह गेंद थी बल्ले का बाहरी किना लगा गेंद निकल गई शौर्ट थर्ड मेंड के ऊपर से वन बाउंस टू बाउंस बाउंडरी के बाहर इस बाहर खराब लाइन पे गेंद थी अभी तक अच्छी गेंद बाजी कर रही थी रेनुका सिंक ठाकूर थोरह सो रूम दिया यहां पर एश्ली गाडनर को ड्राइब करने गई ऐश्ली गाडनर बले का बाहरी किना लगा और थर्ड मेंड के ऊपर से गेंद निकल गई और चौका मिल गया एश्ली गाडनर को च्छे गेंदों में किल रही है स्कूर पहुषता हुआ गुजराज जाइंट्स का 106 रन दो विकेट नुकसान पर 11 वे ओवर की आखरी गेंद है 11 वे ओवर की अब आखरी गेंद है सामने मौजूद होंगी बल्लेबाज यहाँ पर ऐशली गाडनर आखरी गेंद इस ओवर की एक बाद फिर से ओश्टम पे गेंद सीदे बल्लेब से खेल दिया गेंद को लॉंग ओन की दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ ओवर की होती है पर जोड़ते वे नदर आते हैं कितने रन और जोड़ते वे नदर आते हैं इस मुकाबले के अंदर जोड़े रही है सबस्काइब करते है लाइक करते है इस मुकाबले को मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने के उमीद है चाहेंगे कि एक अच्छा खासा मुकाबला जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिल चाहे तो इसी बात पर आप सब लोग स्ट्रीम को लाइक करिए चलन को सबस्क्राइब करिए और शेयर करिए अपनी स्ट्रीम को और देखते हैं मेगन शूट यहाँ पर किस तरीके से गेंद बाजी करेंगे इस बीच अब बारिवावर की पहली गेंद शामने मौझूद बल्लेबाज आश्ली गार्डनर इस बारे लेक्स्टम पर यह गेंद थी कलायों के सारे खेल दिया स्क्राइला के दिशा में एक र फिकेट सोफी डंकली के गिरा था उसके बाज विकेट मिलना जो है वह असान नहीं है एक बार फिर से यहाँ पर हर्लीन देवल को मेगन शूट की एगेंद इस बार सिंगल लिया यहाँ पर हर्लीन देवल ने भी दो गेंद में दो सिंगल आ चुक हैं स्ट्राइक पे आ गह कर दीजेगा आप सो लोग चलते हैं जरा अब गेंद की तरफ देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तियाल सामने मौजूद बल्लेबाज यहाँ पर आश्ली गार्डनर ऑस्ट्रम पे गें तीस बार कलायों के सारे खेल दिया इसको मिड़ विकेट दिशा में एक मिलेगा यहाँ पर भी एश्ली गार्डनर को जियां एक सिंगल और आता हुआ एक सिंगल और आता हुआ यहाँ पर एश्ली गार्डनर के बल्ले से बड़ी आवर जा रहा है से तीन सिंगल इस ओवर में आये हैं चौती गेंद डालेंगी यहाँ पर जो है मेगें शूर्ट तो स्ट्राइक पे होंगी हर्लीन देवल क्या हर्लीन देवल इस ओवर के अंदर बड़ा शॉट लगाते नज़राएंगे एक बार फिर से अगली गेन हर्लीन देवल को लेक्ष्टम पे गें तीक लायों के सारे फ्लिक कर दिया गेन जा रही है स्क्राइल लेक बाउंडरी के यार छेरन के लिए जिया चक्का आता हुए यहां पर हर्लीन देवल के बल्ले से इस बार भाप लियत हर्लीन देवल ने की गेन लेक्ष्टम पे है क्रॉस बेड़ी शॉट खेला बिलकुल फिलिक कर दिया इस गेन को स्क्राइल के जिशा में और चक्का बठोरती वे इस गे खेलती हैं अगली दो गेन बची विए इस ओवर के बारवाई ओवर है प्रेशर जो है वो कहीं ने कहीं आरसीवी के उपर है पर फिर से ऑस्टन के तरफ रूम बनाया था मगर गेन को कट किया मगर गेन जाएगी पॉइंट फिल्टर के पास कोई मौका नहीं यहां पर चो ह जारी हैं एक और चो का यहां यहां पर आता हुआ हरले इंदेवल के बल्ले से आखरी गेन पर ही बांडरी आ canyon इस ओवरे थे 120 प्रफ़ेंद बन चुके हैं जी यहां 120 रन बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर 12 ओवर जो है वो समाप्त हो चुके हैं आशली गाडनर 9 गेंदों 12 रन बना कर खेल रही है मगर हरलीन देवल ने बिलकुल बाजुए खोल कर यहां पर रन बठो रहे हैं 25 गेंदों में 34 रन नजर आते हैं कितने रन और जोडते हैं इस मुकाबले के अंदर लाइक कर दीजेगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीए चैनल को और जड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी कामेंटर में क्रिकेट लाइव हिंदी के साथ मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने के थी आज मंगर उस तरीके का मुकाबला जो है वो चलते नजर नहीं आ रहा है जिए चलते नजर नहीं आ रहा है उस मुकाबले के अंदर आशली गार्डनर और जिस तरीके से आशली गार्डनर और हर्लीन देवल खेल रही है आसान लग रहा है यह मुकाबला चलिए यहां प पर 120 रन दो विकेट के नुक्सान पर स्कोर हो चुका है अब चलते हैं जरागली गेंद की तरफ एक पर फिर से यहां पर कदमों का इस्तमाल के आश्री गार्डर सीधा बले से खेला है यहां पर गेंद जारी है लॉंग आफ की दिशा में वन बाउंस फिल्डर के हाथ में यह गेंद कोई रन नहीं मिलेगा जी हां कोई भी रन नहीं मिलेगा इसकेट पर स्कोर की अगर बात की जाए तो बड़ी हार स्कोर चल रहा है वहाँ थी खूब सूरत स्कोर जैव चल रहा है यहां पर इस मुकाबले के अंदर जुड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी का में क्रिक्ति लाईब हिंदी के साथ मुकाबला जो है प्रिती बॉस के इस OVR की तो अभी तो छीख-छा गेन बाजी कर री आप पर दो गेन धे करी है वी हैं फिर दो के निंद अभी तक मुकाबले के अंदर इस OVR के अंदर तीसरी बाउंडरी बटोरी है स्क्वेर लेक बाउंडरी के बाउंडरी के बाहर चारण के लिए चौका आता हुआ जिया यहां पर चौका बटोर तीवी हरलीन देवल स्कूर पहुसता हुआ यहां पर 125 रन दो विकेट नुकसान पर 12.93 गेंदे हो चुकी है हरलीन देवल 26 गेंदों म 38 रन बनाकर खेल रही है करन्ट रन्ट को देखिएगा 10 कर मेंटेन है नेरों करके चल रही है इस रनती को रनती गती को भिलकुल मेंटेन करके चल रही है यहाँ पर लाइक करदीजैगा आप सों लोग生स्थरीब करदीजै chains साथ इस पुकाबले में एक बार फिर से सीधे बल्ले से खेला है हरलीन देवलने इस गेंद को गेंद जाएगी लॉंग ओफ की दिशा में एक रन मिलता हुआ है यहाँ पर चेरन आचुके हैं इस ओवर से स्ट्राइक पे है एसली गार्डनर स्कोर हो चुका बारासजनलाव चार गेंदे ऊचुकी आज बारासजनलाव चार गेंदे ऊचुकी है क्या जबरदस्त बल्ले बाज चल रही है और लग रहा है यह यह चल रही है और वो में आई चलता है यह खेल खेला हो वे अपेला हो वे समय बताएगा मगर मुकाबले में अगर बात की जाए बड़ी आगे बाजी पर फिर से पटकी भी गेन प्रती बॉस की पुल कर दिया गेंद को स्ट्वेर लेकर मिडविकर फिल्टर ने अब तपा खाने के बाद गेंद को ढखेल यहां पर बाउंडरी के अंदर और एक ही रन मिला इस गेंद पर तो हर्लीन देवल को रोकना मुश्किल है ना मुझी नहीं है मगर रोक ही नहीं पारे है जिस तरीके से आर्सीबी गेंद बाजी चल रही है ऐसा लग रहा है राम से रन्स बना रही है यहां पर स्कूर हो सब्सक्राइब कर दीए चैनल को जुड़ रही है हमार साथ लाइफ हिंदी कमेंटर में क्रिकेट लाइफ हिंदी के साथ अगर बात की जाए तो प्रिती बोस के आज दो और में 31 रन आये हैं इस से पहले और में 23 रन आये हैं जो देखते हैं क्या होता सिर्फ मुकाबले का सूर्टिहाल यहांपर एक और स्कूर गेंद बाज हिदर नाइट को बलाए गया है एधर नाइट गेंद बाजी करने के लिए आई है कित्रे और और जोड़ते हैं कि पहली बार गेंद बाजी करने आई हैं इस मुकाबले के अंदर कोशिश यही है कि रंस बनाए जाए यहां पर फिर साधर नाइट की गेंद का इस्तमाल जरूर कि आप कलाई को सारे खेल दिया इसको लौंगों के दिशा में यहां पर जो है बल्लेबाज बल्लेबाज हर्ली पर तो आप यहां से दोनों बल्लेबाज की सोच यही रहेगी कि यार ताबार तोडर मनाए जाए तीजी सरन मठोड़े जाएं कि आप सिर्फ फॉर्ट सिर्फ इफ तालिस गेंदे बची हैं एक बार फिर से मिड़र स्टम्पे गेंद कलाई को सारे खेल दिया इसको मिड़ पर तीसरी गेंद फिर से ऑस्टम के बहार कट किया गेंद को मिस्फिल हुई है मगर रहाँ पर गेंद को पकड़ लिया फिल्डर ने दूसरी अटर्म्ट पकड़ लिया और एक ही रन मिला गेंद पर तीन सिंगल इस ओर में आ चुके हैं 131 रं दो विकेड नुकसान पर 133 तीन गेंद हो चुकी है, कौन लगाएगा बड़ा प्रहार, इस ओवर के अंदर ये देखना होगा, कौन लगाएगा, चौके चुके ये भी देखना होगा, जुड़ जाइएगा, हमार साथ, यहां पर, देखना हो जी बात रहेगी, चलिए अगली गेंद पर फिर से, यहां पर गेंद को खेला है, डीम मेडविकेट बाउंडरी के बाहर, चार रन खेले हैं, जी हां थोड़ी सी खराब गेंद, शौटो लेंद गेंद इसको पुल कर दिया, और डीम मेडविकेट बाउंडरी के बाहर, चौका बटोर रहा है, इस बार आशली गार्डनर ने, 14 इस बटोर रहे हैं, असनी चे शौट लग रहे हैं, यहां पर फिर से एदर नाइट की ए गेंद, कदमों का इस्तमाल किया, इस बाहर मिस कर गई इस गेंद को, और विकेट मिल गया है, यहां पर गुजरा, यहां पर आरसी बी की टीम को, बला शौट खेल ले गई, यहां प पर इस पार्टनर्शिप को तोड़ा है, हैदर नाइट ने, हैदर नाइट के इस बाहर में, साथ रन गेंदे हुई है, पांच स्कोर हो चुगा, 133 विकेट नुकसान पर त्यादर शनलों पांच गेंदे हो चुकी है, एशली गार्णर यहां पर 15 गेंद मों, 19 रम नागर पविलियन जाती हुई, गेंद बाजी के हैदर नाइट ने और स्टंप आउट किया रिचा घोष ने यहां पर, कैसे मज़ा इस्पेटेट भाई भाई पुरदी भाई मुझा आज होगा, कुछ न कुछ तो होगा, आज मुकाबले मुझे उमीद होरी, काफी दिन से जो है, इस जो है, वो सिधी सिधी मैच चलने है, तीसरा मुकाबला उड़ा था हुझा चटा मुकाबला भी आज उड़ेगा भाई, हर दो मैच के बाद अगर उड़ना होगा तो आज मैच उड़ेगा, मुझे अच्छा मैच बन सकता है, और मुझे ऐसा लगता तो है, बाकि अब दूआ करो भाई, बड़ी आई मैच हो, एक अच्छा मुकाबला जो है, वो देखने को मिल जाए, यहाँ पर लाइक करिएगा, चलिए चलिए लाइक करिएगा, आप चलिए लो सब्सक्राइब कर दिए चानल को, और जोड़ रहिएगा हमार साथ इस मुकाबले के अंदर, आप क्या एनेबल सदर्लेंड को बल्लेबाजी करने लिए बिज़े जाएगा या फिर कोई और बल्लेबाजी करने के लिए आएगा, इस मुकाबले के अंदर, कोशिश तो यही है, कोशिश तो यही है कि यहाँ से थोड़े बहुत रंस बनाय जाए चलिए अब डैनिल हैंल हमलता को बिलाए गया है यहां पर अब बल्लेाजी करने के लिए क् 대한 लिक से सब्सक्राइब और चौधा और समाप्त हो चुके हैं 136 रन बन चुके हैं यहां पर तीन विकेट नुकसान पर आखरी की 36 गेंदे बची हैं अब देखते हैं इंचातिस गेंदों में कितने रन और जुड़ सकते हैं यहां पर 181 होगा क्या भाई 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 लग तो रहा है कि 36 गेंदे बची हैं 36 गेंदों में सिर्फ 181 बनाने के लिए 45 रन चाहिए हर्लीन देवल जो हैं वह अच्छे फॉर्म में निजर आ रही है आप याने वले बल्लेबाजी जो है वह एनेबल सदर्लैंड है किम ग्राथ बल्लेबाजी कर लेती है मेरे इसाब से बनना चाहिए 801 के पार जाना चाहिए स्कोर गुजराद जाइंट्स का और आर सीब्सक्राइब करें आज इस टोटल को चेज़ भी कर सकती है आर सीबी की टीम वह देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थिहाल चलिए आजम जैसा टीट्वेंटी पबलो प्लेयर अवी 666 लगा रहा रहा रहे भाई आजम आपर आजम कहने आजम खान कहने आजम खान तो भाई मारते हैं पर दीबाई चलिए पर प्रिती बोस को बिलाए गेंद बाजिकर ने पहली गेंज बार आउस्टम पे गेंद इस और शक्का बठोरा इस गेंद पर डैनियल हमलता ने आते ही दूसरी गेंद पर शक्का बठोर लिया और इसलिए इसलिए दैनियल हमलता को भीजा गया था यहां पर बले बाजी करने के लिए कि जाकर वो बड़े शॉट खेले और एक स्कोर पहुचाए अपनी टीम का एक ब और शक्का लगाएंगी यहांपर अगली येंद बार फिर से लेक्सटाम के पाटकीवी इन बार पोई कर दिया गेंद को दूसक्वार लिकेंद को फिल्टर ने रिजक mechan को को भी नहींगा जी कोई बी रट नहीं मिलेगा का अभी भी 143 विकेट नुकसान पर 142 गेंदे हो चुकी हैं इरादे साफ कर दिया है डैनिल हमलता ने कि यहां से बड़े शॉट लगाते हैं नजर आएंगी यहां पर और अपने ठीम के लिए तेजी से रन बटोरेंगी डैनिल हमलता साथी बल्लेबाज उनकी हरलीन देवल काफी खुर्शन राई थी छका लगाने के बाद अगली गेंद प्रिती बोस के वर के उफ्टन के बाहर कट कर दिया इस गेंद को गेंद चारिया धीप पॉइंट दिशा में बाउंडरी के बाद चार रन के लिए एक और चौका आता हुआ यहां पर गुजराज चाइंड का 146 रन तीन विकेट नुकसान पर 143 गेंद हो चुकी है हुआ यहां पर डैनिल हिमलता ने आते ही रुख साफ कर दिया कि वो जो है बड़े शौट लगाना पसंद करेंगी तीन गेंदों के अंदर 10 बटोर चुकी है यहां पर अब द इस बार ओवर की है चौथी गेंद सामने माजू डैनिल हमता उस्टों के बाहर यह गेंद इस बार ड्राइब कर दिया गेंद को बगर गेंद जाएगी कवर फिल्डर के पास एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर इस एक रन के साथ इस स्ट्राइक पर आ जाएंगी बल्ले अभी तक गेंद आ चुके हैं अब स्ट्राइक हरलीन देवल के पास है तो क्या हरलीन देवल भी एक आदा बड़ा शौट लगाते नज़राएंगी इस ओवर के अंदर चले देखते हैं अभी क्या होता इस मुकाबले का सूर्थिहाल एक बार फिर से गेंद लेकर चली हैं उस्टं के बाहर ये गेंद तीस बार फिर से ड्राइब कर दिया कवर की दिशा में एक रन बटो रहेंगी हरलीन देवली सिंगल के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगी डै और फिर से गेंद लेकर ये गेंस बार कावर के उपर से खेल दिया इस शॉर्ट को और बाउंस बाउंडरі के बाहर चायार Hang जाच वर से एक सुब्सकाे बाद 152 रं टीन विके डुकसान पर गुजरात जाइंट्स का स्कोर है अभी भी अगर बात की जाए तो करेंट रून रेट तस दसनलों एक तीन का है यहाँ पर काफी भरपूर रन जो हैं बठोरे गए हैं काफी रन्स बठोरे गए हैं इस मुकाबले के अंदर देखना होगा क्या होगा इस मै बनने भी चाहिए यार रन बनेंगे तो उसके वाद अगर दूसरी पारी में भी रन बने तो एक मज़ा आएगा खेल देखने में यहाँ पर पहली गेंद करने के लिए आई हैं यहाँ पर नई गेंद बाज यह पर फिर से पहली गेंद हर्लीन देवल को बड़ा शौट खे स्कोर पहुषता हुआ दीरे दीरे स्कोर को आगे लेकि जाते हुए लग रहा है कि शायद 200 बार जाएगी गुज़ाज की टीम एक सब्सक्राइब बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर 32 गेंद हर्लीन देवर खेल रहे हैं और फिर से ओस्टन के तरफ गेंद 30 बार सी दे बल्ले से खेल दिया लॉंग ओल के दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के बाद स्ट्राइक पर आ जाए लग तो यही राय डैनियल हेमलता जो है बड़े शॉट खेलते ने जलाएंगे पर फिर से ओस्टम पर यह गेंती बल्ले का बहारी किनाना लगा मगर वहाँ पर शॉट थर्मन की दिशा में कैच पकड़ लिया एक और विकेट गिरता हुआ जिया एक और विकेट गिरता हु लगता हुआ गुजिराज जाइंस की टीम को अगर बात की जाए तो कैश पकड़ा है रेनिकों सिंग चाकुर ने साथ के दुमें बनाए सूला रणी यहां पर डैनिल हमलता ने दो चौक एक चका लगा था अच्छी बल्लेबाजी करने के लिए यहां पर इसकोर हो चुगा अगर पहले डिपोईट करने पर आपको 100% का बोनस मिलता है अगर जहां रखिएगा अगर पहले डिपोईट करेंगे तो आपको लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनर पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी करेंगा यहां पर मिलेगा अगर बात की जाए बात की जाए यहां पर खेलने की तो टोटली एक्सचेंज है लाइचनर पिन कर सकते हैं ट्रेड कर सकते हैं खेल सकते हैं जीत सकते हैं तो खेलिए और जीतिये सेडबेट के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनर पिन कर दिया है तो जाए खेलिए और जीतिये सेडबेट के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनर पिन क कर दिया है और यहां पर साथ एक आफर भी चल रहा है अगर सब्सक्राइब करते हैं और डिपोईट करते हैं तो आपके पास चांस रहेगा आई-पी-एल मैचिस की टिकेट जीतने का जी आई-पी-एल मैच आप जाकर आप जाकर जो है इस्टियों में जाकर जो है वो इदा उठाना की कोशिश रहेगा अगरते हैं तलिस रन और जोड़ ले गुजराज जाइंट्स की टीम तो यहां पर दोसों का आकड़ा जो है वो क्रॉस कर सकती है क्या दोसों का आकड़ा यहां पर क्रॉस कर पाएंगे क्या लाइक करिए आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिए चैनल को जुड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी कामेंटरि में क्रिकर लाइव हिंदी के साथ मुकाबला जो है वह काफी बढ़िया रहने की उमीद रहेगी यहां से थोड़ा बहुत चांस जो है वो लेना पड़े गई बल्ले बाजों को जोड़ता चांस लेना पड़ेगा यहां पर किस तरीके से खेल वह आगे कि तरह बढ़ रहा है मगर मेरे साब से थोड़ा साब सोचना पड़ेगा यहां पर आर्शी भी गेंद बाजों की भी आखरी कुछ ओवर्स में रन कम दिये जाएंगे गेंद बाजी करेंगे हैदर नाइट नहीं बल्ले बाज देखना होगा क्या है यहां पर आर्शी ओवर्स में बड़े शॉट खेल सकती है और तेजी सरन बढ़ोर सकती है आपने टीम के लिए देखने बात रहेगी अब किस तरीके से खेला आगे बढ़ता है तो लाइक करिए आप सब्सक्राइब कर दिए चनल को जुड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी के साथ तो मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने की उमीद रहेगी आसे चलिए देखते हैं अभी क्या होता है चलिए यहां पर गेंद बाजी कर रहे हैं यहां पर हैदर नाइट पहली गेंद थी है नेबल सदर्लेंड को सिंगल लिया इस गेंद पर स्ट्राइक दिया हरलीन देवल को हरलीन देवल जो हैं वो सिर्फ दो रण दूर है अपने अर्दशा तक से 26 गेंदे बची है इस पारी की देखते हैं 26 गेंदों के अंदर कितने रन और जोड़ सकती हैं यहा एक रन बटोड लिया इस गेंद पर सिंगल के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगे एनेबल सदर्लेंड इस ओवर में अगर बात किया साथ रन आ चुके हैं इस ओवर से और स्ट्राइक पर होंगी बलेबाज यहां पर एनेबल सदर्लेंड तो यह सोलवा ओवर है इसके बाद चार ओवर और बचेंगे आखरी केंदे इस ओवर के स्ट्राइक माजूद एनेबल सदर्लेंड क्या बड़ा प्रहार करेंगी या फिर सिंगल रूटेट करेंगे यहां पर देखना होगा अगले गेंद हैदर नैट के साथ स्ट्राइक होगी अब हर्लीन देवल के पास और ओवर की होती भी समापती यहां पर इस ओवर में आये 9 रन एक सफलता मिली हैदर नाइट को दो ओवर की हैदर नाइट इस 17 रन दिये 2 विकेश अठकाए है और यहां पर गुजराज जाइंट्स का स्कूर है 16 ओवर की समापती के बाद 171 रन 4 विकेट नुकसान पर स्ट्राइ कि अब देखते हैं 24 गेंदों में कितने रन और यहां पर जोड़ते नजर आते हैं लाइक करिए आप से लो सब्सक्राइब कर दिये चैनल को चुने लिएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंटर में क्रिकेट लाइव हिंदी के साथ मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया र जराती है इस पेच अगर बात की जाए तो पहली गेंद वाइड गेंद जी यहां लेक्स्टम के बाहर यह गेंद एलीसा पैरी जो हैं वो जो हैं वो कहीं ने कहीं यहां पर एलीसा पैरी जो हैं वो गेंद बाजी कर रही है यहां पर और एक होई रन नहीं मिला इस गेंद पर चीह हैं यहां से अगर बात की जाए स्कूर की तो स्कूर हो चुका एक सुबाद सट रंच चार विकेट नुकसान पर फिर से गेल लेकर चल रही है इलिसा पैरी स्ट्राइप माजूद बल्लेबाज हर्लीन देवल एक रंद दूर है अपने अर्द सतक से क्या अर्द सतक ल लिए और आभी माजूद हैं यहां पर गुजिराट जाइंट्स के लिए 166 लॉस ओफूर विकेट सुबाद सब्सक्राइब करने बल्लेबाजी करने नहीं लिए था और बनिन्ने काफी सफलता पूरवक पहले सोफी डंकली की बल्लेबाजी देखी उसके बाद हर्लीन काउंडरी के बाहर पहुंचा रही है आपर चलिया अगली गेंदे बाद फिर से सामने माजूद हैं बल्लेबाज यहां पर यहां पर हर्लीन देवले बाद फिर से पटकी वी गेंदे बाद फिर से पुल कर दिया इस बार टॉपेश लगा था गेन गई तिसना फाइनले के उपर से एक और चौका इस ओवर में दो बैक टू बैक चौके आ चुके हैं लिसा पैरी के इस ओवर में स्कोर पहुंचता हुआ 117 रन 4 विकट नुकसान पर 16.12 गेदे हो चुके हैं जी हां 16.12 गेदे हो चुके नहीं और जिस तरीके के बलैबाद ही हो रही है हर्लीन देवल के पल्ले से ऐसा लग रहा है कि शायद यहां से असानी से अप टीम का स्कोर जा है वो दोसों के पार लेकर जाएंगे जी यहां असानी से अपनी टीम का स्कोर दोसों के पार पहुचाएंगी आज हर्लीन देवले वाफिर से अपारी की गेंद ऑस्टम पे गेंद इस बार कट कर दिया गेंद को कवर बहुकर यह पॉइंट की दिशा से बाउंडरी पर टोड़ती गें हर्लीन देवल एक और चौक कर चोट लगाया और सब पर चौका बटोरा यहां पर हर्लीन देवल ने खतरनाक बल्लेबाजी अर्लीन देवल की अगर हम तक बल्लेबाजी करेंगे तो असानी से दोसों का अकड़ा पूरा कर लेगी यहां पर गुजराथ जैन्स की टीम से चोहतरन बन चुके हैं चार वि करेंगे तो असानी से इस मुकाबले में पिशड़ जाएगी आर्सीवी की टीम लेक्स्टम पर फिलिक या बल्ले के ऊपर यह गेंड लगी ती डाइव जरूर लगाई प्रिती बोश ने गेंड़ को फकड़ने के लिए मगर ऐसे कैसे फकड़ने चाहिए आपको ऐसे मुका बाहर रहेंगे यहां पर कैच शूटता हुआ और इस के साथ एक हम जोटता वहा यहां पर पर हदली डिवल का आध्य में तो नहीं मिलेगा इस गेंड पर स्ट्राइक अभी भी एनेबल सेदरलेंड के पास है सतरवा ओवर चल रहा है एक सब चतर रंद चार विकेड नुकसान पर सोला देशनलों पांच गेंदे हो चुकी है यहाँ पर अभी भी अगर बात की जाए विकेड पांडरी के बाहर चे रंद के लिए एक और छक्का आता हुआ है इस पार चक्का आता हुआ है नेबल से बल्ले से और यहाँ पर पारी जो है वह आगे बढ़ती भी गुजराज जाइंट्स के 181 रंचार विकेड नुकसान पर 17 और समाप्त हो चुके हैं और विकेड आज भी एलिसा पैरी को नहीं मिली है 17 रंद के समाप्ति के बाद 181 रंचार विकेड नुकसान पर स्ट्राइक पर हैं अरलीन देवल ओवर के हिसाब से बने तो काफी बड़ा स्कोर जाए वह खड़ा कर सकती है यहां पर आर सी बी की ए टीम अगर बात की जाए इस मुकाबले में पहली गेंद जाली है यहां पर जो है पाटिल ने और डिफेंस कर दिया इसकेंद को अरलीन देवल ने कोई रण नहीं मिलेगा इ की तो स्कूर हो चुका है यहां पर 181 चार विकेट 750 पर 171 गेंद हो चुकी है दूसरी गेंद लेका चल रही है यहां पर पाथिल यहां पर रिचा घोष जो है जल्दी से गेंद को पकड़ नहीं पाई क्योंकि गेंद काफी नीचे थी इसको पिजब तक पकड़ती और शायद स्टम्प होने का चांस अनों तब तक जो है अरलीन देवल क्रीज के अंदर आ चुकी है अभी भी दो गेंदे अच्छी दो गेंदे दो ड मिलेगा इस गेंद पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगी बल्लेबाज एनेवल सदर्लेंड ने पिछली ओवर में च्छक्का जरूर लगाया था यहां से एनेवल की सोच भी रहेगी कि बच्छी पंदरा गेंदों के अंदर कुछ बड़े प्रहार किये जाएं स्ट्राइक पे हैं एनेवल सदर्लेंड ओवर किये चौती गेंद शरंका पाठल किये गेंद है सामने है एनेवल सदर्लेंड चिया अगली गेंद शरंका पाठल के ओवर किये एक बाफिर से कदमा का इस्तमाल किया ड्राइव किया इस गेंद को ढखेल दिया कवर की दिशा म लगाई गेंद को रोक नहीं को रोक नहीं पाई और चौका मिल जाएगा इस पर अनबल सदर्लेंड को चार गेंदों पर पांच रना चुके हैं इस ओवर में स्कूर हो चुका एक सुच्छी रन चार विकेट नुकसान पर 174 गेंदी हो चुकी है बहतरीन बल्लेबाजी जिया बहतरीन बल्लेबाजी यहाँ पर एनबल सदर्लेंड के बल्ले से स्कूर हो चुका एनबल सदर्लेंड का तीरा रन चे गेंदों पांच गेंदों का सामना किया एक बार फिर से अगली गेंद यहाँ पर श्रिंगा पाठल के ओवर की अगली गेंद पांच वी गेंद इस कि हैनम सदर्लेंड को लोगफुल टॉस ये गेंड थी केला जरूर में डिशा में बेर पूर तरीके से मिच कर गई इस गेंड को बल्ले के बीच बीच गेंड लगी नहीं आपर पांच गेंड हो गई हैं इस ओवर की पांच राया भी तक अच्छा ओर जा रहा है कहीं नहीं द 그러ni सदर्लेंड अब देखते हैं बची भी बारा गेंड हैं बारा गेंडो में कितनے रन और और बंते हैं नज़र confirm काब्ले के अंदर वो देखना होगा तो जुण रहेए सब्सक्राइब करते रही है लाइक करते रही है इंचोय करते रही है इस मुकाबले को मुझे रता है कि शायद बगली 12 गेंदों में कम से कम 20 रंज है वो जुम बुर जुरते हो नजर आएंगे एक भाई ने मुझे बचाता है 191 बनेंगे और देख लीजे बाई 191 के बिलकु करीब है एक 191 बिलकुल करीब है अब देखते हैं कितने और जुड़ते हैं यहां से यहां पर अभी बारा गेंदे बची हुई है एनबेल सदर्लेंड ने भी अपने बाजुए खोल दी है हरलीन देवल और सोफी डंकली की आज पारी जो है वो काफी जबरदस रही है तभी गेंदों में क्या बीस से बाइस रंड जोड़का या तेइस रंड भी जोडते हैं तो दोस्तों दस रंड तक पहुच्छ सकती है यहां पर गुज्राज जाइंस की यह टीम चलिए रेनुका सिंग ठाकुर गेंड लेकर चलेंगी ओवर किये पहली गेंद सामने मजूद अन क्यांक के जिसा में वहां पर कैच पकड़ा यहां यहां पर ऑनरो शुड़क से रेनुका सिंग ठाकुर प्रेंगिट मूड यहां पराज पकड़ लिया कच को रैनुका सिंर्छाकुर तो है आड़ सधर्लैंड का इ Entscheid है आट केद में 14 में बनाकर इनेबल सधर्लैंड जो है वह पविलियंड जाती वहीं और विकट मिलता हुआ रैनुका सिंग ठाकुर को बढ़िया बल्लेबाजी थी यहां पर एनेवल सेधरलेंड की मगर यह पारी जह है वो समाप्त होती हुए अभी भी ग्यारा गेंदे बची है और स्ट्राइप मौझूद है यहां पर हरली स्ट्राइप देखना होगा नहीं बल्लेबाज होंगे आएंगी स्निया राना आएंगी या फिर किम ग्राद को भी बल्लेबाजी करना जानती है मगर यहां पर हो सकता है स्निया राना खुद बल्लेबाजी करने के लिए आएंगी यहां पर और मुकाबले की तरफ आगे बढ़ते रहीएगा मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा यहां पर इस मुकाबले के अंदर स्निया आना की कोशिश यह रहेगी कि सिंगल लेके स्ट्राइक जो हरलीन देवल को दिया जाए और गेम को जो है वह आगे बढ़ाया जाए किस तरीके से गेम आगे चलेगा वह तो समय बताएगा मगर यहां पर आगली के आउस्टम के तरफ गेंट इस बार कट कर दिया गेंट को दो अच्छी गेंदे हो चुकी है मतलब यू कहीं कि पिछले आठ गेंदों के अंदर सिर्फ छे रन आये हैं यहां पर क्या सनिया राणा हर्लीन देवल को स्ट्राइक दे पाएंगी ओवर के अगली गेंट तीसरी गेंट रैनुका सिंग ठाकुर के 19 वावर बहुत आहम हो पर देवल आचुकी है इस ट्राइक पर आप देखना होगा बची वी तीन गेंदों के अंदर हर्लीन देवल जो हैं वो किस तरीके से खेलती है 188 रन बन चुके हैं 5 विगेंट नुकसान पर 18.93 गेंदे हो चुकी है यहाँ पर सामने मौचूद बलेबास है हर्लीन देवल आज पारी काफी अची रही है पर दो रन पूरे भी कर लेंगी यहाँ पर स्या राना इस गेंद पर दोरन के साथ स्कोर पहुसता हुआ 195 विगेंट नुकसान पर 18.94 गेंदे हो चुकी है आठ गेंदे बची है इस पारी की इस ओवर में भी मात सिर्फ तीन रनाए है अभी तक और पिछले ओर में भी से छे रनाए तो यहाँ पर यू कहें कि सत्रवा और यहाँ पर अठरवा और उननिस वा और काफी बहता जा आए ओवर की आखरी गेंद जियां ओवर की आखरी गेंद अखरी पांच वी गेंद है इस ट्राइक पे माजूद हर लीन देवल पैसट रन की पारी खेल चुकी है अभी तक रेनुका सिंग ठाकुर की आवर के एक लिगा है इस लोगन की दिशा में वन बाउंस फिल्डर के हाथ में गेंद एक ही रना आएगा इस गेंद पर भी और इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगे स्नेया राणा चार रना है इस ओवर में पांच गेंद हो के अंदर बड़ी आवर है नुका सिंग ठाकुर का 191 रन पांच विकेट नुकसान पर ठाड़ अच गेंद इसको डविकेंद दिशा दूसरान पर उसके और दोर नहीं एक ही पे यह तेज़ लगाई थी, यहां काफी बहुत दूर थी, यहां पर मिलते हुए इक रन, तो इस एक रन के साथ स्कोर हो जाएगा पां यहां पर 192 रन चे विकेड नुकसान पर 19 ओवर समापत हो चुके हैं चे गेंडे बची हैं। यह लिंग देवल आप देखते हैं आखरी ओवर कौन डालेगा यहाँ पर आखरी ओवर की गेंद बास दीजिए है वो कौन करता नदर आएगा जिन भाजिए वह स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा जिन चलन को सब्सक्राइब नहीं किया वह सब्सक्राइब कर दीजेगा और ज पर दिजेगा और आपको बोनस चाहिए तो हमारे लिंक के तुरू जॉइन करेंगे तब आपको बोनस मिल पाएगा यहां पर पाठिल आई हैं के इन बाजी करने के लिए पहली गेंद हनली देवल को सिदेबले से खेला लॉंग दिशा में एक ही रन मिलेगा इस केंद पर स दूसरी गेंद होगी आपर उवर की दूसरी गेंद होगी स्ट्राइक प्रमजूद बल्लेबास किम ग्राथ हैं यहां पर एक बारफिर से फुल लो फुल टॉस एगेंद रिवर्स किया इस गेंद को गेंद को पहुचाया थडमें की दिशा में दो रन मिलने चाहिए इस ग पर देखते हैं बचीवी चार गेंदों के अंदर और कितने रन जुड़ेंगे हैं यहाँ पर लाइक करिए आप से शेहंगा पडल के गेंद आस्टम के तरफ गेंथी कवर के तेशामे खेला जरूर है मिस्फिल्ड हुई वहाँ पर स्मिर्थी मंदाना से और एकरन मिल जाएगा इस गेन पर इस एकरन के साथ स्ट्राइक पर आजाएंगी भलेबाज हर्लीन देवल जिया हर्लीन देवल आजाएंगी स्ट्राइक पर यहाँ पर सिंगल के साथ और हर्लीन देवल की कोशिश यही है कि सिंगल सिंगल रूटेट करके जो है वो स्कूर को आगे बढ़ाया जाए अगली गेंदे बाद फिर से शेंगा पाथिल के ओवर की चौती गेंद हरीन देवल है स्ट्राइक पर यौर कर ये गें थी बोल्ड कर दिया जिया बोल्ड कर दिया है यहाँ पर हर्लीन देवल को 196 रनबन चुके है सात विकेट नुकसान पर 19 दृशानलब चार गेंदू का खेल हो चुका है बढ़िया गेंद बाजी श्रेंगा पाठिल की और इन 4 गेंदू के अंदर सिर्फ 4 रं दिये और एक विकेट चटकाया है तो बड़िया गेंद बाजी श्रेंग का पाटन की बड़िया ओवर कर रहे हैं इससे पहले भी सिर्फ छे रन दिये थे अपने ओवर में और आखरी के ओवर में बहुत ही खुबसूरत गेंद बाजी कर रही हैं रन बनाने का कोई मौका नहीं दे हैं गुजरात जाइंट की टीम को तो देखना होगा यहां से खेला जो है किस तरह के सागे बढ़ता है अभी भी यहां पर दो गेंदे बची हैं बड़िया पारी खेली आज शुष्मा वर्मा जो हैं वह बल्ले बाजी करने के लिए बची भी दो गेंदों के लिए क्या इन सिस्टी سाइवन रंस की पारी खेल चुकी है रवके इस म करेंड़ी है फारी जाहें सिस्ट्राइक में शुष्मा वर्मा को से यहां पर बाउंडरी मिलेगी बाउंडरी मिलेगी एस चैन पर बाउंडरी के इस चौके के साथ 200 रंद 7 विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है आखरी गेंद बची है इस पारी की देखते हैं आखरी गेंद पर किस तरी किसे कहलते हैं शिश्मा वर्मा स्ट्राइक पर माजूद एक बार फिर से आउस्टम पे गेंद बार यॉर्कर गेंद ती सिदे बल और सीबी को रोयल चंजर बैंगलर वोमेंस को टार्गेट मिला है 208 रंड का चले चलते हैं जरा स्कूर कार्ड की तरफ यहां पर इनिंग ब्रेक जो हो चुकी चलते हैं जरा स्कूर कार्ड की तरफ बताएं जरा स्कूर कार्ड जो है वो किस तरीके से रहा है आज यहां पर किस तरीके से रहा है यहां पर आर्पी की तीम आपी 5 deeply मनां है की तीम यहां पर goo जाइन्स की तीम झार्गेट जहरेsters भो दिया ऑइया है hydraulic का ग्यां कि मैच की सूर्तिहाल तो मैच का सूर्तिहाल इस פरकार था यहां पर टॉच जिधा तक गुजराच जाइंस की टीम ने पहले बल्ले बाजी करने ने लिया और पहले बल्ले बाजी करते हैं गुजराच जाइंस की टीम ने दोसो दोसो एक रन मनाए साथ विगेड नुकसान पर 20 ओवर के अंदर और कारगट दिया है आर सी वी वुमेंज को 120 सो रुन्स का तो चलिए आप बात करते हैं स्कोरकार्ट की तो स्कोरकार्ट आप स्बकर सामने सामने है sini कि ग्याराускज्क यहां बात करने ग्यारा गिए सिर्फ आट रट्न दोर कर लगाया थे और यहां करें सोफी डंकली जबरदस्त बल्लेबाजी सोफी डंकली की 28 गंदों बनाए पैसट रन ग्यारा चौके और तीन चौके लगाए थी यहां पर हर्लीन देवल ने भी बड़िया पारी खेली 45 गंदों बनाए 67 रन नो चौके और एक चौका लगाए था ऐशली गाडनर जादा कुछ करना ही पाई 15 गंदों बनाए 19 रन एशली गाडनर ने दो चौके यहां पर लगाए थे ऐशली गाडनर की पारी हुई समाब उसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आई डैनिल हेमलता जिनने बनाए 16 ईबल सेदलन ने पर चौधरन मना अठ्री गंदों अछेंद स्क्राइब पर लगाए यहां आप नियुक्त आप्र आज बहुत कम दिये हैं आरसीबी ने अच्छी गेंदबाजी के करम पर चलें तो गेंदबाजी को आप देख लीजेगा यहाँ पर गेंदबाजों के नाम मेगें शुट ने आज तीन ओवर किये एक मेडन ओवर किया 26 रंदिये और एक विकेंद चटकाया यहाँ पर मेगें शुट ने एलिसर पेरी ने चार ओवर किये और 43 रंदिये कोई विकेट इनको मिला नहीं मगर एकॉनमी जो है वो काफी ज़्यादा रहा 10.75 का रेनुका सिं 27.67 काफी महंगी साबित हुए आज पर थी बहुत शुरिंका पाटिल के अगर बात किया तो चार ओवर किये 32 रंदिये और दो विकेट इटकाया आखरी के ओवर काफी बढ़िया किये शुरिंका पाटिल ने हैदर नाइट ने यहाँ पर दो ओवर किये 17 रंदिये और दो व सब्सक्राइब है एक अधर सब्सक्राइब लगाया है शोफी डंकली ने 65 रंद मनाया 28 गेंदों में 11 जोक्य और दीन शक्क्य लगाए और हैरलीन देवल ने बढ़िया बढ़ी शुक्याइब कर रहा है तो के बल्लेबाजी जिम्मेदारी रहेगी दोसो दोरन चेज करने के लिए स्पिर्ति मंदाना के उपर जिम्मेदारी होगी सोफी डिवाइन हैदर नाइट एलिसा पैरी रिचा गोश रंका पाडिर का कनिका अगुजा और यहां पर दिशाकस्त की जगाज पूनम खेल रही है त नमबर पांच पर हमें देखने में सत्य रिचा गोश नमबर शे पर कनिका होजा और नमबर साथ पर हमें श्रिया पाठिल जो है वो देखने मिल सकती है बल्लेबाजी के लिए अब देखते हैं मुकाबला आज किस तरीके सरेगा तब तक आप सो लोग स्ट्रीम को लाइक कर सब्सक्राइब कर दीजेगा कुछी तर में खतम होने वाली है उससे पहले आप सब्सक्राइब कर दिया उस लिंक को क्लिक करके आईडी करिएगा पहले डिपोईट करने पर आपको 100% का बोनस मिलता है यहां पर जाईएगा डिपोईट करिएगा और 100% बोनस प्रात करिएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं जुर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर इरिंग ब्रेक बस कुछी तिर में शमापत होने वाली है बगर बैटिंग ओडर एक पर फिर सा समझ लीजेगा आप स्मिति मंदाना, सोफी डिवाइन, हैदर नाइट, एलिसा पेरी, रिचा गोष, रंका पाटेल, कनीका, अहुजा और साथ में पूनम के उपर जिम्मेदारी होगी 202 रंड के टार्गेट को यहां पर चेस करने का लाइक करते ही है, सबस्काइब करते ही है चैनल को जून रही है हमारे साथ लाइफ हंदी कमेंटर्म पर लाइफ हंदी के साथ एκ बार फीर से आप समय लोग देख लीजेगा स्कोर कार्ट जो है वो किस तरीके से रहेगा आज के इस मुकाबले में तो मैच का सूर्तिःहाल इस प्रकार था यहां पर टॉस जिदा था गुजरा जाइंस की टीम ने पहले बल्य करने ने लिया और पहले विकिट नुकसान पर 20 ओफिर केंदर और टारGET दियाे RCP मुमेंस सामने हैं यहां पर scorecard को आप सब्सक्राइब करने हैं यहां पर बल्ले बाजी ऑपनिंग बल्ले बाजी करने आए टो शमनी मेगना और सोफी डंकली शमनी मेगना ने ग्यारा गेंदू मना मनाए जी आं ग्यारा गेंदू मनाए सिर्फ आठ रन दो चौके यहाँ पर लगाए थे और यहाँ पर बात करें सोफी डंकली की जबरदस्त बल्लेबाजी सोफी डंकली की 28 गंडों मनाए 65 रन 11 चौके और 3 चौके लगाए थे यहाँ पर हर्लीन देवल ने भी बड़िया पारी खेली 45 गंडों मनाए 67 रन 9 चौके और एक चौका लगाए था ऐशली गाडनर जादा कुछ करना ही पाई 15 गंडों मनाए 19 रन ऐशली गाडनर ने दो चौके यहाँ पर लगाए थे ऐशली गाडनर की पारी हुई समाब उसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आई डैनियल हेमलता जिन्होंने बना साथ गेंडों का सामनां किया दो चौक एक शक्का लगाया था एने बेल सेदरलेंड ने भी यहाँ पर 14 उन्होंना जाँ एक चोखा लगाए था इसनिया नाडा ने तीन जहरा एक शुक्त को रागा एकशडे बाजी अबहुत गागा और आज यहां मेडन ओवर किया 26 रंदिये और एक विके चटकाया यहाँ पर मेगें शुट ने एलिसा पैरी ने 4 ओवर किये और 43 रंदिये कोई विकेट इनको मिला नहीं मगर एकॉनिमी जो है वो काफी ज़ादा रहा 10.75 का रेनुका सिंग ठाकूर ने आज 4 ओवर किये एक विके चटकाया 9 रंद परती ओवर के हिसाब से यहाँ पर रंदिये पृती बोस ने भी आज यहाँ पर 3 ओवर किये यहाँ पर 3 ओवर किये 47 रंदिये कोई विकेट नहीं मिला एकॉनिमी जो है 15.96 काफी महंगी साबित हुई आज पर ती बोस श्रिंका पाटिल के अगर बात किये तो 4 ओवर किये है तो दो अर्दर्शतक यहाँ पर लगते हुए नजर आए है तो यह रहा है बल्लेबाजी करम यहाँ पर जो है गुजराज जाइंस की टीम का अगर हम बात करें तो टार्गेट की तार्गेट अब 202 रन का है रसीबी की टीम को रहना है तो दो दो रन जीतने के लिए यहाँ पर अगर हम बात करें की बल्लेबाजी करम में क्या का खून से बल्लेबाज तो यहां पर दिशार कसत की जिगा चैज रही है तो इन पे जिम्मेदारी होगी कि आज इस मुकाबले में रंचेस किया जाए शिफाया पर इस्मिति मंदाना से उमीद यही है इस्मिति मंदाना सोफी डिवाइन जो हो ओपन करेंगी नंबर तीन प्याइंग एलिसा पैरी नंबर चार पर होंगी हैदर नाइट नंबर पांच पे हमें देखने में सत्य रिचा घोष नंबर शे पे कनी का होजा और नंबर साथ पहमें श्रिया पाठिल जो है वो देखने हो मिल सकती है बल्लेबाजी के लिए अब देखते हैं मुकाबला आज किस तरीके सरेगा तब तक आप सो लोग स्ट्रीम को लाइक करके चल 500 रुपे का है पहले डिपोईट करने पर आपको 100% का बोनस मिलता है यहां पर जाईएगा डिपोईट करिएगा और 100% बोनस प्राथ करिएगा उस लिंक को क्लिक करके ID क्रिएट करिएगा झाल घ्याता है और डिपोईट करना है गूगल पर फोन पर पेटीम से आप पर कर सकते हैं यहां पर इरिंग ब्रेक बस टार्गेट को यहां पर चेस करने का तो मैच का सूर्थिहाल इस प्रकार था यहां पर टॉच जिता था गुजराज जाइंस की टीम ने पहले बल्ले बाजी करने का ने लिया और पहले बल्ले बाजी करते हैं गुजराज जाइंस की टीम ने दोसो दोसो एक रिंद मनाई साथ विकेड नुकसान पर 20 ओवर केंदर और टार्गेट दिया है RCB वुमेंस को 202 रंस का तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं स्कोर कार्ड की तो स्कोर कार्ड आप सबके सामने है यहाँ पर स्कोर कार्ड को आप सलों देख लीजेगा scorecard आपके सब के सामने है यहां पर बल्ले बाजी ओप्टनिंग बल्ले बाजी करने आए ते शुमनी मेंगना और सोफip डंकली शुमनी मेंगना ने 11 गेंगों मनाए जी यहां 11 गेंगों मनाए सिर्फ 8 रन 2 चूके यहां पर लगाए थे और यहां पर बात करें पाई 15 गेंदों मनाए 19 रन एशली गाड़नर ने दो चौके यहां पर लगाए थे एशली गाड़नर की पारी हुई समाव उसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए डैनियल हेमलता जिन्होंने मनाए 16 रन साथ गेंदों का सामना किया दो चौके एक शक्का लगाया था एनेबल एक चौका यहां पर लगाया अतिरतर रन जो है वो दो रन मिले यहां पर आज एक्स्ट्रा जो है बहुत कम दिये हैं आरसीबी ने अच्छी गेंदबाजी के करम पर चलें तो गेंदबाजी को आप देख लीजेगा यहां पर गेंदबाजों के नाम मेगल शुट ने आज तीन ओवर किये एक मैडन ओवर किया 26 रन दिये और एक विकी चटकाया यहां पर मेगल शुट ने एलिसा पहली ने चार ओवर किये और 43 रन दिये कोई विकेट इनको मिला नहीं मगर एकॉनिमी जो है वो काफी जादा रहा 10.75 का रेनुका सिंग ठाकूर ने आज 4 ओवर किय एक विकी चटकाया नौर प्रती ओवर के हिसाब से यहां पर रन दिये प्रिती बोस ने भी आज यहां पर 3 ओवर किये यहां पर 3 ओवर किये 47 रन दिये कोई विकेट नहीं मिला एकॉनिमी जो है 15.67 काफी महगी साबित हुई आज प्रिती बोस शुरिंका पाटिल के अगर कोई को एक हिकिट मिला है रहिनुका सिंग्ठाकूर को एक मिला है दो विकिट मिले है श्रेंका पाठिल को और दो विकिट मिले है। को और बल्लेबाजी में कर दिखा जाए तो दो अर्दशतक यहां पर लगते हो नज़राएं है दो अर्दशतक लगते नज़राएं है एक अर्दशतक लगाए है शोफी डंकली ने 65 रन मनाए अठाइस गेंदों में गैरा जोक्य और दीन शक्क्य लगाए और हैलिन देवल न बल्लtic वाजी के बल्लेबाजी करब में क्या कहां कौन को से बल्लेबाज है यह bärillipp के सामने है इस टिम्डीम के बल्लेबाजी जिम्मेदारी रहेगी दोसो धो तौन दोसो धोरन enabling के यहां上 Icha को गोश यंगा निका और यहां पर दिशा कस्त के जगाज को नोra रही है तो ह पर जिम्मेदारी होगी कि आज इस मुकाबले में रंचेस किया जाए शिफाया पर इस प्रति मंदाना से उमीद यही है अब देखते हैं मुकाबला आज किस तरीके सरेगा तब तक आप सो लोग स्ट्रीम को लाइक करके चलों को सब्सक्राइब कर दीजेगा कुछी तर में खतम होने वाली है उससे पहले आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिया उस लिंक को क्लिक करके आईडी करेट करिएगा पहले डिपोईट करने पर आपको 100% का बोनस मिलता है यहां पर जाईए यहां से इनिंग ब्रेक जो है वो समाप्त हो चुकी है प्लेयर जो है वो ग्राउंड के तरफ एंडर कर रहे है आर्सीबी के तरफ से सोफी डिवाइन और यहां पर समिती मंदाना जो है वो उपन करन मैच जहां देखने को मिले अब किस तरीके की बल्लेवाजी रहे इहां पर किस तरीके शिरुए की कि फिच्छे दो मुकाबलेसे बल्लेवाजी जो फेल करते नजर आई है आर्सीबी कीजिए यहां पर किम ग्राथ प्लेयर जो हैं वो ग्राउंड के अंदर एंटर कर चुके हैं तो लाइक करिए आप सोलों सब्सक्राइब कर दिए चैनल को जुड़ जाइए कि हमारे साथ इस मुकाबले के अंदर मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहे कि पहली गेंड स्ट्राइक पहें स्मृति मंदाना बड़िया ये गेंड थी अच्छा सा हलका फूल का स्विंग जह हो देखने को मिला है इस गेंड पर ऑस्टम के बहार ड्राइब करने गए गेंड और बल्ले का संपर्क हुआ नहीं यहां पर अस्मृति मंदाना के बल्ले से है giy और थार्गट है 201 मिनाया था आज यहां पर गुजराज जाइंज की टीम ने और क्या यहां पर इस ranches को अंजाम दे पाएंगे कैस रannches को अंजाम दे पाएंगे देखना होगा अगली गेंड यहां पर डालती मी यहां पर बल्लेबास गेन बास के इमगराद की ये गेन थी सामने मुझूद है बलेबास यहाँ पर स्पृति मंधाना एक बार फिर से एक्स्प्रस पॉल कर दिया गेन को गेन चाहरी स्पृलिक में आपके दिशामें वहाँ पर थोड़ी सी चाहिए 200 रंजी जीतने के लिए अगली गेंद एक बार फिर से यहां पर एक बार फिर से गेंद बाज बाज पर यहां पर गेंद बाज जादा बाहर कर दीए गेंद वाइड करार दिया अम्पायर ने इस गेंद को एक रन और जुड़ता हुआ एक रन और जुड़ता हुआ खाते में यहां पर जो है आरसीबी के तीन रन बिना के सिनुस्तान के दो गेंदे हो चुकी है इस मुकाबले की पिछले मुकाबले में किम ग्राथ ने पांच विके चटकाए थे यूपी चा रन के लिए लेगबाई का ये चौका रहेगा जी है पैड से लखके गई है गेंद अमपायर ने इसको लेगबाई का चौका करार दिया है स्मिर्टी मंदाने के खाते में यह रन जुड़ेंगे नहीं मगर तीम के खाते में यह रन जुड़ते हुए पहला और का इचा गेन लेकर चलेंगी यहाँ पर किम ग्राफ किम ग्राफ के और क्या अगलिए कैना उस्टंग के बाहरी अगैन ती कट कर दिया गेन को गेन जारी है सिदा डीप पॉइंट के फिल्डर के पास एक ही रन मिलेगा इस गेन पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगे बल्लेबाद सोफी डिवाइन सोफी डिवाइन को भी पिछले कुछ मुकाबलों में स्टार्ट देखी अच्छा मिला है मगर बड़ी पारी खेलते नजर नहीं आई है सोफी डिवाइन आज के इस मुकाबले में देखते हैं यहां से किस तरीके से गेम आगे बढ़ता नजर आता है स्कोर हो चुका है आठ रन बिना किस नुक्सान के चार गेंदे हो चुकी है यहां से थोड़ा बहुत स्कोर को आगे लेके चलना पड़ेगा चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ एक बार फिर से किम ग्राथ गेंद लेकर चल रही है सामने माजूद बल्लेबाज सोफी डिवाइन आकरामक शैली की बल्लेबाज है इस गेंद को गैप में यह गेंद है और एक रन तो असानी से पूरा कर लेंगे और दूसरा रन भी जी हां मिश्रा भाहि क्या लगता है कलर आएगा इस मैच भाई हो सता है अगली गेंच के वाई पुल किया ज़रूर है मगर वहाँ पर मिड्विकिट फिल्टर ने डाइव लगा का गेंद को फिल्ड किया कोई रन नहीं मिलेगा स्केर पर स्कोर अभी भी नौर रन बिना किसे रुकसान के एक ओवर हो गया है सम्मा आप कोशिश यही है दुनों बल्ले बादो के कि दस रन प्रती ओवर के हिसाब से यहां से रन को रोका जाए और टीम का स्कोर जो है वो आगे बढ़ाया जाए देखते हैं यहां से मुकाबला आगे किस तरीके से बढ़तर जाता है लाइक करिए आप सब्सक्राइब कर दिए चैनल को कुरूर रही हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंटर में क्रिकेट लाइव हिंदी के साथ मुकाबला जो है वो काफी बढ़ी रहने की उमीद रहेगी यहां पर जो है एक ओवर समापत होशका है नौरन बेना कशन चिक चलिए यहां से अगर बात की जाय है तो नौरन बन चुके हैं बिना किसो नुकस्जान के एक ओवर जो है उस थमाप तो चुका है अब यहां से देखना होगा किस तरीके से खेल जो आगे बढ़ता है RAB women's की टीम को अगर आगे बढ़ना है आगर यहां से आगे बढ़ना है तो इन दोनों बले बाजों को आगे से टीम को लीड करना होगा एक बड़ा स्कोर जिस तरीके से पाउर प्ले में सोफी डंकिली ने खिला था उसी तरीके से आज मंदाना और यहां पर बलेबाज आपर सोफी डिवाइन को खेल ला होगा इस बीच गेंद बाजी करने के लिए यहां पर आपर कमर को बिलाग एक और किसम आपती हो चुकी है अगर बात की जाए स्कूर की तो यहां पर आगे बढ़ना होगा आगे बढ़ना होगा यहां पर 113 गेंदों में चाहिए 192 जीतने के लिए कि 113 गेंदों में 192 बनाते हैं नजर आएंगे एक बार फिर से कवर के ओवर की अगली गेंद दूसरी गेंदी सोर की बड़िया गेंद बास हैं स्ट्राइक पर मौझूद हैं स्मिति मंदाना क्या बड़ा शॉट खेलेंगी जी यहां इस बार बड़ा शॉट खेला यहां पर स्मिति मंदानने चौका मिलेगा जी थोड़ा सा ऑस्टम पर एंगेंति सीदे बंलले से खेल दिया मिड़ फिल्डर से मिस्फिल्ड हुई वहां पर एक चौका और जुड़ता हुआ यहां पर आरसीभी की इस पारी में और आरसीबी का स्कोर पहुशता हुआ यह 14 रन बेन यहां पर यहां पर कमर की और इस बार डिफेंस किया सीधे बल्ले से खेला गेंद गई मिडॉफ की दिशा में फिल्टर मौचूद कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंद पर पर से बाउंस बाउंडरी के बाहर चारन के लिए चौका मिलता हुआ चौका मिलता हुआ इस गेंद पर और मंदाना के बल्ले से एक और चौका निकलता हुआ यहां पर स्कोर पहुसता हुआ रसी बीका ठरार रन बेना किसे नुकसान के एक दिशनलव चार गेंदे हो चुकी ह यहां से और रंस बन रहे हैं नौर ना चुके इस सोवर से अब देखना होगा मुकाबला जो है वो किस तरीके से आगे बढ़ेगा अभी तो श्मती मंदाने की बल्लेवाजी काफी अच्छी लग रही है और उमीद यही है कि बड़ी पाली जो है वो आज खेलें और टीम का स् लगा है गेंद बास के सरके ऊपर से गेंद निकल जाएगी मगर वहाँ पर लॉंग ओफ फिल्टर मौजूद है वन बाउंस फिल्टर के हाथ में यह गेंद है एक ही रन मिलेगे इस गेंद पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगी बल्लेवाज यहां पर सोफी दिवाइन 19 रन बन चुके हैं जी यहां 19 रन बन चुके हैं बिना किस नुकसान के एक तशनलों पांच गेंद हो चुका है समाब अब देखते हैं यहां से अब खेला किस थरीके से आगे बढ़ता है अभी तो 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 खिये सानी से सिंगल डबल रोहर रोटेट किये जा रहे हैं और यहां पर सोफी डिवाइन के अगली गेन अंदर आती वी गेंद सीधे बले से खेला गेंद गई इस बार लॉंग ऑन के दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर ओवर के समाप्ती होती हैं जी यहां ओवर समाप्त हो चुके हैं 20 रन कोई नुकसान नहीं कोई व सिंगल डबल रॉटेट करने होंगे बॉंड़िस बटोडनी होंगी तबी टीम का स्कूर जह हो आगे जापाएगा चली चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ देखते हैं यहां से किस तरीके से यह खेल जह हुआ अगे बढ़ता अभी तक तो शुरुवात ठीक टाक सी प्रवाइन के बल्ले से इस बार चौका आता हुआ जी हां पर सोफी डिवाइन के बल्ले से निकलता हुआ पहला चौका उनकी सपारी का और स्कोर पहुसता हुआ सब्सक्राइन के आज किम गरात का दिन नहीं है कि जादा स्विंग जहां वो देखने हो मिल नहीं रही और आसानी से बल्लेबास है वो ड्राइव लगाकर बाउंडरी बटोर रहें और जिस तरीके से सोफी डिवाइन खेल रही है अब बागी खतरनाक साबित हो सती है गुजर गई इस चौके के साथ पहुंच गया टाइस रन और सोफी डिवाइन ने साबित कर दिया जिया खलीयर कर दिया यहां पर कि वो जो है बड़े शॉर्ट लगाते हुए नज़र आएंगे सोफी डिवाइन खुपसूरत बल्लेबाशी यहां पर और गाफी घातक बल्लेबाश जी है इनकी इन से बचके रहना होगा यहां पर कहीं न कहीं गुजराज जाइन से गेंद बाजों को कि अगर यह चल गई तो मुकाबले को बिलकुल एक तरफा ही कर देंगे यहां पर चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ एक बार फिर से किम ग्राथ के ओवर की अगल सोफी डिवाइन काफी बहतर बल्ले बाजी कर रही है च्छे गेंदों में ग्यार मनाये हैं दो चौके जरूर लगाएं इस ओवर में पावर प्ले का भर पूर यूज करने चाहती हैं चाहती हैं कि साट पैसर टरन जो है बीना विकिट के यहां पर जोड लिए जाएं पाव बूंट गई यहां पर लीजिए यहां पर कैट छूट गई क्या देखना होगा क्या अचाश लग रहा है कि यहां पर चूट गया है और एक जीवन दान मिल गया है कि हैं सोफी डिवाइन को यहां यहां पर सीधे बल्लत से खिला था मिड़ आफ को क्रॉस कर नहीं पाएं ग सुक्सान के 24 गेंदे हो चुकी है इस बीच ओवर की अगली गेंद इस बार यहां पर पांच गेंदे इस ओवर की सोफी डिवाइन है स्ट्राइक पर साथ गेंदे केल कर गैरर मनाए है आप से लो लाइक करिएगा सुखदेव सिद भाई कह रहे हैं यहां पर चट्के लगवा इस ओवर में अभी तक 9 रना चुके हैं दूसरा और यहां पर किम ग्राथ का पहला और भी काफी अच्छा गया था वहां पर रना आये थे काफी रना आये थे स्कोर हो चुका है रसे बीको नत्यस रन बिना किसे नुफसान के 25 गेंदे हो चुकी है अब देखते हैं यहां प फिल्ट्रों के 20 से गेंद को निकाल दिया का और बाउंडरी के दिशा में चौके के लिए एक और चौका आता हुआ जिए एक और चौका आता हुआ यहां पर इस बाहर मंदाना के बल्ले से 10 गेंदों में सोलन नमना कर खेल रही है इस प्रती मंदाना तीन ओवर समाप तो चुके हैं 33 रण बिना किसे नुक्सान के आर सी बी मुमिन्स का स्कोर है एक सो दो गेंदों में चाहिए 169 जी आं एक सोदो गेंदों में चाहिए 169 रण स्टो क्या यहां से बनाते हैं नजर आएगी ए टीम अभी तो तो शिरुवात काफी बहतर नजर आ रही है दो यहां पर दुनों बल्लेवाजों से और जितनी देर ये दुनों बल्लेवाज क्रिश्प पर खड़े रहेंगे उतनी देर ता उतना ही मैच को जो है वह क्लोज लेके जाते हुए नजर आएंगे और दुनों बल्लेवाज की यहां से हर गेंद पर जो है मौका लग रहा है तो बाउंडरी बटो रहें यहां पर और स्ट्राइक भी रूटेट करते हैं मगर यहां पर अब ऑस्टेलिया की और आश्ली गार्डनर को भेज़ा गेंदा गेंद थमाई गई थमाई गई थमाई ग करती हैं अब देखना होगा यहां से गेंद बाजी किस तरह चलती है चौथे और की पहली गेंज पार सोफी डिवाइन स्ट्राइक पर आश्टम की तरह पटकी भी गेंद पूल कर दिया गेंद को गेंज जारी है स्क्वेर लेक बाउंडरी की दिशा में चारण के लिए जि है वह काफी बढ़ी चल रहा है एक बाद फिर से अगली गेंद आश्टम पर गेंद को सोफी डिवाइन ने कोई रन नहीं मिलेगा स्केंद पर सोफी डिवाइन का आज रुख जो है वह बिल्कुल क्लियर है जब जब गेंद खराब मिल रही है उस गीन का भरपूर फाइद पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आती भी स्मिति मंदाना तीन गेंदे और की हो चुकी है पांच रन आ चुकी है पाउर प्ले का ये चौथा ओवर है और यहां पर दोनों अपनर बल्लेबाज जो है जब जब मौका मिल रहा है बाउंडरी जो है बटोर रहे हैं अब द कर्दै लिए घिया जेखा यहां पर रन आउट का भी चांस शूड़ दिया यहां पर यहां पर पर रनाउट का भी चांस हूट गया ऐकर करनते यहां पर इसालीत की तरा आКА आगर फिल्च रहन नहीं पाया है और यहांत एख्चरथ करद के एक ज करना पसंद करती है इस ओवर में आखरी गेंदे चौते ओवर की 49 रन बन चुके हैं आर सीबी के बिना किसे नुकसान के आखरी गेंद सामने माजूद सोफी डिवाइन अश्ली गाडनर की एगेंद फुलंद की गेंद ती सीदे बले से खेल दिया लॉंग लॉंग ऑन की को गाडनर ही आउट करें बिल्कुल सही करें रफ्तार भाई प्रॉक्सी बाइब करो एंडी के चक्का लगवाओ वाई और गुज्राज जीते की पैतिसरण से बाई कहरें यहां पर मुहम्मद अली भाई और रॉकरी भाई कहरें चक्का लगवाओ और सुक्देव सिद्ध यहां इसे अगर यहां से थोड़ास सा सभ़ के बल्ले बाजी करें तो एक अच्छा कहता स्कूर जह है वो देखने हो मिल सकता है यहां पर अश्री गार्णर का वर समाप्त हो चुका सातर नाय थे उसे बाउनर के तरफ गेंग जा रही है दाइव लगा है फिल्टर ने गेंग को रोक नहीं पाएंगी चौका मिल जाएगा लीजिये ये तो आसानी से ऐसा लगा किसे टहलाया था इस गेंद को और चौका बठोरा इस गेंद पर सोफी डिवाइन ने इस चौके के साथ स्कोर पहुसता हुआ RCB वुमेंस का 44 रन बिना किसे नुकसान के 4.1 गेंद के बाद तो यहां पर सोफी डिवाइन 14 गेंदों में 22 अमना कर खेल रही है बड़ी आभलेबाजी यहां पर और हाँ सोफी डिवाइन का रुख जो है क्लियर है अच्छी गेंदों को सम्मान और खराब गेंदों को बाउंडरी के बाहर जो है पहुचा रही है यहांपर हो देखते हैं कि तरीके से देखना होगा चौका है कि नहीं कि रोप से टक्रा गई थी बिगेंद को पकड़ते विए और उप मुकाबले के अंदर फिर से ऑस्टम पे गेंटी सीदे बल्ले से खेल दिया इस बार मीड़ाफ के सर के ऊपर से वे वन बाउंडरी के बाहर सोफी डिवाइन के बल्ले से एक और चौका निकलता हुआ बैक टू बैक दो चौके यहां पर सोफी डिवाइन लगा चुकी है इस ओवर के अंदर 15 गेंदों में 26 रन बनाकर खेल रही है और सीवी का स्कोर हो चुका है 48 रन बेना किस नुक्सान के चार दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप जी यहां चार दशमलव दो गें इस बार सोफी डिवाइन को बढ़िया यह शौट है एक और चौका पटकी भी गेंद सीधे बल्ले से बिलकुल गेंद बास के सर के ऊपर से गेंद बास को बचना पड़ा इस गेंद से और बाउंडरी लाइट के बाहर चार रन के लिए एक और चौका आता हुआ जी यहां इस दोसों का आकड़ा जो है 15 और में खितम करेगा चली चलते हैं जरा मुकाबले की तरह और रैनेबल सदर्लेंड का यह जो ओवर है वो काफी महंगा जो है पढ़ रहा है आप गुजरा जाइंट्स के लिए 12 रन आ चुके हैं तीन गेंदों के अंदर एक बार फिर से सो य 13 रन आ चुके हैं इस ओवर से 92 गेंदों में चाहिए 146 रन जीतने के लिए रिक्वारेनेट देखिएगा 9 दर्शनलव 72 को हो चुका है और करंट रन डेट 11 दर्शनलव 36 का हो चुका है पावर प्ले का भरपूर फाइदा उठाया है आरसीबी की टीम ने 35 रन बन चुके है बिना के सनुकसान के पाचवा ये ओवर है स्ट्राइक पे मौजूद हैं स्पृति मंदाना क्या एक और बाउंडरी लगाएंगी इस ओवर में पटकी विकें इस बार पुल किया है इनको गेंड जारी है मिड़ विकेंड दिशा में फिल्डर डाय लगा है इनको फिल्ड कि और अब टीम के लिए कम से कम जो है वो तीन रण बचाएं यहां पर फिल्डर ने एक ही रण से संतुष्ट करना होगा स्पिती मंदाना को स्ट्राइक पर आ जाएंगी सोफी डिवाइन स्कोर हो चुका है चाउवन रण बिना किसी नुकसान के चारदर सनल पांच गेंदे ह हो चुकी है 91 गेंदों बचाईए 148 रण जीतने के लिए अब देखते हैं क्या होता है इस मुकार सूर्टेहाल आखरी गेंद बची है अभी भी एनाबेल सदर्लैंड के इस ओवर में क्या एक आदा बाउंडरी जो वार बठोरेंगे एक बार फिर से ऑस्टन के बाहर यह ग बारा इस मुकाबले को यह देख रहुए और काफी बढ़िया चल रही और काफी अच्छी लज़र आ रही है RCB की टीम के और RCB अच्छा खेल भी रही है बहुत अच्छा खेल रही है RCB की टीम शुरुवात काफी मजबूत है यहाँ पर एक और बार Ashley Gardner को ओवर दिया गया है Ashley Gardner के ओवर की पहली गेंटी है और पहली गेंट जो है वो डॉट गेंट है स्मिर्थी मंदाना की यह पारी समाप्त होती वी चौदा के दो मना एठार रन स्मिर्थी मंदाना ने और यहाँ पर कैच आउट हो गई है विकेश चटकाया Ashley Gardner ने जिया Ashley Gardner ने चटकाया है विकेट और पहला जटका लगता हुआ और यहाँ पर स्मिर्थी मंदाना कैच आउट होके पाविलेन जाते वी चौदा गेंट में अठार रन की पारी समाप्त होती है शुरूआत आज जरूरत थी विकेट की इस पार्टर्शिप को तोड़ना था और तोड़ा यहाँ पर ऐश्ली गार्डनर ने आपर देखते हैं आने वाली बल्लेबास कौन रहेंगी यहाँ पर बात करें अगर विकेट की तो यहाँ पर थोड़ा सा जल्दबाजी कर गई इस मुकाबले के अंदर मुकाबला जो है वह काफी बढ़िया रहने की उमीद थी अभी बी एठासी गेंदों में चाहिए 148 रन जीतने के लिए 88 गेंदों में चाहिए 148 रन जीतने के लिए अभी भी मुकाबला दूर नहीं है क्योंको रिक्वार्णर ने दस दसल्द दो एक का है एश्री गार्णर के अगली गेंस बार फुर सो शॉट आफ लेंद गेंद गेंद को डिफेंस कर लिया यहाँ पर एलीसा पैरी ने कोई रन नहीं मिलेगा 54 रन बन चुके हैं एक विकेट नुकसान पर 5 दिशनलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप जी यहाँ पांच दिशनलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप लाइक करिएगा आप सो लोग एक बार फिर से और अस्टन के एक विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है यहाँ पर 5 दिशनलव तीन गेंदों के बाद एक पर फिर से अगली गेंद ऐसली गाडनर के इस ओवर की हलकेतों से खेला इसको एलिसा पैरी ने और सिंगल बठोरा यहाँ पर स्कोयलर की दिशा में खेल कर स्ट्राइक पर आग यहाँ पर अगली बल्ले बाद है शोफी डिवाई ने पर फिर से ऑस्टम पे गेंद व्राइब किया जरूर मगर वहाँ पर फिल्टर मौजूद है कोई रट नहीं मिलेगा इस गेंद पर तो 6 वर्थ हमापत हो चुके हैं 69 विकेट नुकसान पर RCB वुमेंस का स्कोर है देखते हैं गेंद बादी कौन करेगा यहाँ पर अब साथ वे और क्योंकि पाउर प्ले खतम हो चुका है अब चार फिल्टर जो है बाउंडरी पर डख सकेंगे यहाँ अब अब देखते हैं यहां से फिल्डिंक मक्रिये गेंद बादी जो है वो कौन करता नजरा आता है यहाँ पर देखने को मिले चलते हैं जरा गें की तरफ यहाँ पर आपसो लोग यहां पने करते रही करते रहिएगा विकेड तो कमिंग हो गयी विकेड तो आएगी है अब चरो अऺए आशे कर दो बाई सुटिंगल लीजा सिंगल लिया स्कुर्ट पर और इस ट्राइक पर आचुकटी है परले बाद definitely पीडिवाइन आ गई हैं स्ट्राइक पर और अगरबाद की जाएज मुकाबले की तो साट रन बन चुके हैं ग्रेट नुकसान पर तिरासी गेंद में 142 रन चाहिए जीतने के लिए सोफी डिवाइन यहां पर स्ट्राइक पर होंगे महजूद इस ओवर में 60 लाइन पर गेंद बाजी करें दो सिंगल आ चुके हैं ध्यान रखिएगा पाउर प्ले हो गया सिंगल डेवल से अब सहारे के साथ गाड़ी आगे बढ़ानी होगी और एक अदा बीच में बड़ेवर शॉट चीए हो हर और में आपको एक बाउंडरी और सिंग बचा के खेलेंगे तो आफ़ी पांच उपर साथ रण भी रहे तो आप रहा सकते हैं आप रही को अगली गेंद कवर के सोवर की कदमों का इस्तमाल क्या गेंद को खेला है लौंगों को दिशा में एक रण मिलता हुआ इस गेंद पर स्कोर पहुसता हुए यहां पर बासट सब्सक्राइब कर दिए चैनल को अगली गेंद आखरी गेंद सोवर की सामने है सोफी डिवाइन ने लग रहा है कि मंदाना के जाने के बाद सोफी डिवाइन का जादू जो है वह त्वासा ठंडा पढ़ गया है और यहां पर सोफी डिवाइन थुरसा फसीवी नजर आ रह दर चाहिए सिधा पॉइंट फिल्टर के बडिया यहां पर यहां पडिया ओवर यहां पर कवर का ओब और सिर्फ और सिर्फ यहां जायाए ऑड़ हुदर जाए और देखते हैं अगला और कॉन करने आएगा आठबावर लेकि कौन आता है बल्लेबाजी के रिचाइब भोष टीम के अंदर हैं पूनम खेमनार रिचाइ में का अहुजा है साथ में श्रेंग का पाटिल जो है इस टीम के अंदर है बल्लेबाजी काफी लंबी है आरसीवी की चलिए चलते हैं जराब स्निहाराना जी आप जैसा मैंने आज कहा था आपको प्रीशो के अंदर के सिनहाराना को पावर पले के बाद तुरंट बाद गेंदबाजी करने के ल 62 रन बन चुके है एक विकेट नुकसान पर एक बार फिर से दूसरी गेंद स्निहाराना के सोवर के स्ट्राइप माजूद लीसा पैरी क्या बड़ा शॉट खेलेंगे इस केंद पर जिया फूरिसा फुल टॉस गेंद थी सीधे बल्ले से खेल दिया लॉंग आप के दिशा म बुंबा इंडियन की बल्ले बाजी काफी स्ट्रॉंग है तो कौन जीतेगा उस मुकाबल देखना होगा एक बार फिर से सोफी डिवाइन को ही है स्निहाराना की तीसरी गेंद बार डिफेंस कर दिया इस गेंद को कोई रन नहीं मिलेगा चौती गेंद के तयार हो रही है स् पर मातर एक रंद दिया है चौती गेंद सोफी डिवाइन है स्ट्राइक पर क्या बड़ा शौट लगाएंगे को रिक्वार अंडेट बढ़ते नजर आ रहा है यहां पर स्निहाराना की ए गेंद चौती गेंद सामने सोफी डिवाइन फुल टॉस गेंद सीदेवले से खेल दिये हैं गुजराज जाहिट्स की टीम ने अगली गेंद अलिसा पैरी को यहां पर स्निहाराना की यह गेंद पांचवी गेंद इस ओवर की बड़िया गेंद बाजी कर रही है एक पर फिर से अलिसा पैरी को रूम बनाया तो सीदेवले से खेल ले गई बल्ले का अंधुर कर दिया है यहां पर स्निहाराना ने अगली गेंद ओवर की ओवर की अगली गेंद आखरी गेंद पठकी भी गेंद इस ओष्ट के बाहर कट कर दिया गेंद कई शौट थर्ण मिलेगा इस गेंद पर इसे एक रण के साथ एक नहीं आपकर दो रण मिलेंगे आप थोड़ सी बिस्फिल्ड होई फिल्डर से और दो रन बटोर लिए इस गेंद पर जो है अलीसा पैरी ने तो यहां से ओवर समाप्त होता हुआ अच्छा ओवर स्निहा राना का चार रना इस ओवर में उससे पहले ओवर में सिर्फ तीन रनाय दें तो बतलब समझ दीजे कि दो और में सिर पर नहीं गाये होंगी कि रिक्वाइर रनेट को नीचे लाए जाए क्योंकि रिक्वाइर अब 11-11-33 का हो चुका है और करन्ट रन रेट आर्ट दो पांच का हो चुका है अगली देखना होगा अगली देख़़ फिर से यहां पर गेंद बाजी करने के लिए किसे बुलाया गया जिया एनेबल से दर्लेंड को वापस बुला लिया गया है गेंद बाजी करने के लिए पाउर प्ले के बाद इनका यह नवा और होगा और इनिंग का यहां से इस ओवर में बड़े शॉट लगाते नजर आएंगे क्या देखना होगा अगली देखना होगा अगली बाउंडरी चाहिए मगर यहां पर सिंगल डबल रोटेट हो रहा है जी हां सिंगल डबल रोटेट किया जा रहा है और सिंगल सिंगल के सहारे गाड़ी को आगे लेके जा रहे हैं यहां पर अब देखना होगा किस तरीके से गेम रहता है आप अभी तक तो यहां पर पेरी होंगी नौ गेंद में दसरम रागे खेल रही है अगली गेंद एनेबल सेदरलेंड के इस ओवर की दूसरी गेंड एलस पेरी हैं स्ट्राइक पर लेक्स्टंप पे गेंद तिफ लेक कर दिया इस गेंड को स्क्वेर लेक बाूंडरी की दिशा में चार रन के लिए जी इस बार बाउंडरी पर टोड़ती में एली सब पहरी देखा कि यह थोड़ से बिड़े स्टम पे है शुफल किया और कलायों के सारे खेल दिया इसको स्कूर लेक बाउंडरी के बाउंडरी के बाहर चारण के लिए शौके के साथ स्कूर पहुसता हुआ आर सीबी का इकत्तर रन एक विकेट नुकसान पर आठ दुशनलत दो गिंदो अखेल हो चुका है समाथ बढ़िया यह शौट था और बढ़िया यह बल्ले बाजी है देखना होगा ऐसे बाउंडरी और लगाने पड़ेंगी तभी टीम का स्कूर जह हो आगे बढ़ पाएगा एक बार फिर से गेन लेकर चलेंगे यहाँ पर एनबल सदरलेंड ओवर किये तीसरी गेन स्ट्राइक पर है अलिसा पैरी का आउट कर पाएगे बार फिर से स्लोर वन गेन कट किया गेन को मगर वहाँ पर पॉइंट फिल्टर से मिस्फिल होई एक रन मिल चाहेगा इस गेन सिंगल दोडने में हिचकिचा नहीं रही है आपर सोफी डिवाइन और एलिसा पहरी जब मौका मिल रहा है सिंगल सिंगल रूटेट कर रही है स्कूर हो चुका है बहत्तर रन एक विकेट नुकसान पर आर्द सनलो तीन गेंदवा खेल हो चुका है समापते एक बार फिर से रैंड के उबर के अगली गेंद चौहां पर चौती गेंद इस ओवर की सोफी डिवाइन है स्ट्राइक पर क्या सोफी डिवाइन इस गेंद पर बड़े शॉट लगाते वे नज़राएंगे क्या देखना होगा देखना होगा एक बार फिर से ऑस्टों के बाहर ये गेंद बल्लेबाज स्ट्राइक पे आजएंगे बल्लेबाज यहां पर जोह अब पांच भी डाट गेंद यह हैं दो चूट नहीं रहा है किस तरीके से खेल चल रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि यहां पर एकदम से ही रिक्वार्ट रंडेट जो हो बढ़ गई है करिंट रंडेट जो हो गिर गई है अब देखते हैं कि इस तरीके से गेम आगे चलेगा लाइक करते ही आप सो लोग सब्सक्राइब करते ही यह चैनल को चुल रही है हमार साथ इस मुकाबले के अंदर एक बार फिर से गेंद लेकर चलेंगे यहाँ पर जो है अब इनवे सद् पर तीन ओवर के अंदर कम से कम जो है अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो है पंदर नर बनाएं तीन ओवर के अंदर स्कूर हो चुका है यहाँ पर चौतर रन एक विकेट नुकसान पर नौवर समाप्त हो चुके हैं स्ट्राइक पे होंगी एलिसा पैरी जो की 13 गेंद मे 27 गेंदों में जियां 27 गेंदों में 35 रन मिना कर खेल रही है 66 बॉल्स में चाहिए 128 रन चाहिए 66 बॉल्स में रिक्वार रन डेट 11246 चार का है आप सो लोग जो है यार सेट बेट के साथ जूड़ जाईएगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनल पेन कर दिया है उस लिंक कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिएगा अपना यूजर नेम पास्ट बनाईएगा आपके आईडी क्रेट हो जाएगी डिपोईट करना बहुत असान है गूगल पे फोन पे पेटियम से आप यहां पर डिपोईट कर सकते हैं विड्रॉल जो है 15-20 मिनिट के अंदर बै आई-पिल मैच जीतने का तो यहां पर आईडी करिये और आपका बास चांस रहेगा आई-पिल मैच जीतने का और ग्राउंड पर जाके मुकाबराल लाइभ देखने का अभी जाइएन तरक यहां पर यहां पर लंभी पारी खेल सकती है और शोफी डिवाइन यहां से, पर बाउंडरीज बटोर सकती है तभी ये गेम जह है वो आगे बढ़ता नजर आएगा अब देखते हैं आगे का सूर्तिहाल क्या रहता है इस मुकाबले का सूर्तिहाल किस तरीके सा आगे बढ़ता है अभी तो गेम देखिएगा तो गुज्राज जाइन्स के हाथ में है क्योंक तो मुश्किल हो जाएगा बल्लेबाजों के लिए इसलिए टाइम आउट के बाद ही एक दो बड़े ओवर्स बटोरने पड़ेंगे सोफी डिवाइन और ऐलेसा पैरी को पैरी जो है वह अभी तक उनका स्ट्राइट जहें वह ज्यादा तीजी से नहीं बल्लेबाजी कर र कीजेका चैनल को मुखाबला कर रहा है यहाँ पर है पर कुछ कमाल हो पाएगा, क्या कुछ कमाल की बल्यबाची ओ बात रहेगी यह देखना बात रहेगी, लाइक करते ही आप सब लोग सबस्क्राइब करते ही यह चनल को, जुड़ रही है हमारे साथ, लाइब Hinndy कमेंटरिमें क्रिकेड लाइब लाइफ हंदी के साथ, यहां पर टाइम आउट जो है वो खतम हो रहा है अभी भी एक सो 28 रंच चाहिए 66 बॉल्समें क्या कमाल हो पाएगा क्या धामाल हो पाएगा क्या यह मुकाबला चल पाएगा यह देखना होगा चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ देखते हैं क्या होता है इस मैच का सूर्थ हाल चलिए यहां पर आप गेंद बाजी करने लिए सिर्णाणाई है पहली गेंद सिर्णाणाई की कदमों का इस्तमाल किया यहां पर जोहली साथ पहली ने सीधे बल्ले से खेला जरूर मगर गेंद को फिल्ड कर लिया जिया केंद को यहाँ पर फिल्ड कर लिया कोई रण नहीं मिलेगा इस केंड पर स्कूर की अगर बात की जाए तो स्कूर अभी भी चोहतर रण एक विकेट नुकसान पर काफी खूब सूरत यहाँ पर बल्ले बाजी करते नज़रा रहे हैं नकी देखते हैं किस तरीके से ऐसा पर चांस लेती हैं किस तरीके शौट खेलती हैं जरूरत तो यहाँ बड़े शौटों की है क्या बड़े शौट लगाते हुए नजर आएंगे इस मुकाबले के अंदर देखना होगा चलिए अगली के बाफिर से यहाँ परसनिया रहाना के यह उंगली पे चोट लग गई तो हमां रोकेंगे जब सीधे बल्ले से खेला है अब देखना होगा क्या fit है क्या fit है यहाँ पर तरीके से गेम चलेदा यहाँ यह देखना होगा जढ़ घंबीर चोट तो नहीं क्योंकि कफ्तान है पहले ही चोट के चलते बैतमूनी को खो चुकी है गुज्राज जाइंट्स की तीम अगर यहां पर स्निया ना भी ग्राउंड से भार जाती है फिर कौन यहां पर कफ्तानी करते नजर आएगा इस मुकाबले की वह देखना होगा यहां पर अभी बात की जा बिल्कुल जुड़े हैं तो थैंक यू फॉर सपोर्टिंग है सितरी की सपोर्ट करिए का सनिया ना अगर बात की जाए सिनया ना की तो गेंदबाजी काफी अच्छी करती है दो मुकाबला में दो वेकेट चटकनाएं जरूर है सनिया ना ने अपनी गेंदबाजी के अंद है चलिए अब देखते हैं कि आफिर्ट रहेंगे है Orient की ऐधा चोट जो है वो चोट जो है वो ज़्यादा गंभीर नहों और ज्यादा नुस्थां नहों यहांपर जो है वो गुजराज जाइंट्स की टीम की az hybrid जो है वो चैक कर रहे हैं अगर बात की जाए ओभी बेंकिज जीतने के लिए एक तान को खोया है और फिर इंजली के चलते ही कफ्थान को देंगे तो फिर नुक्सान बहुत ज़्यादा हो जाएगा यहां पर वह में टीम में कभी दो से प्रस टार्गेट चीज नहीं किया है अरे प्रॉक्सी बाइट तो क्या आज भी नहीं होगा क्या प्रॉक्सी बैट्समें ने दोसों नहीं लगा थे अब साथ बल्लेबाजों ने साधर बल्लेबाजों ने दोसों लगा दिये कभी जी नहीं होती है लोगों जाए फिर तो ऊतर आता है देखते हैं भी क्या होता है सनिया राणा क्या फिट है क्या गेंद वाजी कर पाएंगी यह देखना होगा या फिर उनके स्पेल के जो बचे वे गेंदे हैं वो कोई और कर या सनिया राणा तियार है सनिया राणा फिट है और टेपिंग की गई है उनके बाएं हाथ की तरफ पट्टी लगाई गई है उंगली में उनकी और वो दाइंहां से गेंद वाजी करती है अच्छी बात है बाइंहांत में लगी है अगली गेंद एक बार फिर से इस नहीं है राणा के इस ओवर की स्ट्राइप मौचूद बल्लेबास अलीसा पैरी ओवर की दूसरी गेंद पहुसता हुआ सब्सक्राइब करते हैं और ऐसे अगर शॉट लगाएंगी तो काफी बढ़िया रहेगा यहां पर देखते हैं मुकाबला किस तरीके सागे बढ़ता है अगर बढ़ता है स्कोर की तो अभी तर तो स्कोर ठीक टाक चल रहा है इसने अराणा के ओवर के लिए इन चौती गेंद लेक्स्टम पे गेंद ती स्वीप कर दिया इस गेंद को स्वीप के साथ जो है सिंगल बठो रहा है इस गेंद पर और अगर बात की जाए इस मुकाबले की तो स्ट्रा एक रन और मिलता हुआ यहां पर एक रन से गाड़ी आगे बड़ रही है यहां पर आर सी बी की इसोवर में पितों सिर्फ छे रनाये गेंदी वाइड करार दिया अंपायर ने जियां वाइड होना चाहिए निश्ची तोर पर यह वाइड देंगे अंपायर वाइड गेंद है स्कूर होता हुआ ऐसाँ गेंद लेकर चलेंगी यहांपर स्नेया ना गेंदबाजी करेंगी माजूद होगई बल्लेबाज अगली गेंद होगी अगली गेंद इस बार ओवर किये है आखरी गेंद होगी अगर फिर से ओस्टम पे गेंद से केला मगर वहां पर से रहना रहन है गेंद को रोखनी कोशिश की थोड़ से मिस्फिल्ड हुई और एक रन मिल गया जिया एक रन मिल गया इस गेंद पर इस एक रन के साथ यहां पर स्ट्राइक पर रखेंगे अपने पास अलीसा पैरी साथ गेंदों में चाहिए 120 रन जीतने के लिए 10 ओवर समाप तो चुके हैं 82 रन एक विकेट नुक्सान पर RCB वुमेंस का स्कोर है अब 12 रन प्रती ओवर के हिसाब से यहां पर नम्राना होगा यहां से अब देखना होगा कौन गेंद बाजी करेगा दीरे दीरे गेम खो आगे लेके जा रहे हैं क्या यहां पर गेम आगे बड़ता हो नशरा आएगा क्या यहां पर जीतते हो नशरा आएगे इस मकाबले के अंदर वो देखना होगा जोड़ रही है हमार साथ लाइव हिंदी कामेंटरि में, क्रिकेट लाइव हिंदी के साथ, मुकाबला जो है, काफी बड़ी है रहने के उमीद है, अब देखते हैं कि इस तरीके से खेल जो है वागय बढ़ता, आप यहां से सोफी डिवाइन और एशार पैरी को हर ओर में दो चौके बठोड़ने पढ़ेंगे यहाँ पर इस भार बड़ा शौट खेल ले घुए पॉइंट की तरशा में मगर यहाँ पर गेंद गई शॉट फर्में दिशा में फिल्डर माचूद कोई रण नहीं मिलेगा एक और डॉट गेंद यहाँ पर कवर गेंद बाजी करने के लिए आई है क्या कवर की इस गेंद पर शॉट लगेगा यहाँ और अगर बात की जाए इस मुकाबले की तो अभी भी अठावन गेंदों में चाहिए एक सो उन्निस रण चाहिए अब देखते हैं अठावन गेंदों में के एक सो उन्निस रण बना पाएंगे एक बार फिर से अगली गेंद कवर की सोफी डिवाइन को लेक्स्टम पर काफी खतरनाक तरीके से चल रही है कोई मौका नहीं दे बल्लेबाजों को कि वह बड़े शौट खेल पाएं यहां पर कमर के ऊपर और कमर ने देखिए काफी बढ़िया चल रहा है पंदरा गेंदे करीं सिर्फ सोलर रंद दी हैं अपना स्पेल का तीसरा ओवर कर रही है औ लाइव के सारे केल दिया मिड़ विकेंद दिशा में एक सिंगल और आता हुआ एक सिंगल और आता हुआ इस ओवर में तीन सिंगल आ चुके हैं चार गेंदों के अंदर अगर बात की जाए स्कोर की तो स्कोर हो चुका है यहां पर 85 रन एक विकेंद नुकसान पर 10.9 चार केंदे हो चुके 56 गेंदों में 117 रन चाहिए जीतने के लिए अगली गेंज बार कमर के सब्सक्राइब की यॉर्कर गेंद थी सीरे बल्ले का अंदुरू निक्रान लगा अगर गेंज जाएगी स्कोर्ड लेकि दिशा में एक रन तो मिल गया है दूसरा रन भी पूरा करें करेंगे जी दूरन मिलते हैं और सोफी डिवाइन के इस गेंद पर दूरन से काम चले का नहीं नहीं तो आपको चौकों चौकों के परदाबर शाथ चाहिए जलते हैं जरागली की तरफ एक बर फिर से और सामने मौजूद सोफी डिवाइन है क्या बड़ा शॉट खेल सकती है क्योंकि यहां पर सिंगल डबल से माइन नहीं करी कुझा जाइन की तीम फिर से यॉरकर गेंथी सी डिवले से केला लॉंगन को दिशा में गई है गेंद एक ही रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आती भी सोफी डिवाइन और स्ट्राइक र कमेंटरी का साथ दिये ने दिने आया है बाई बिल्कुल तो थापा भाई देए आप परदी भाई करें विश्ण भाई एक बास समझ नहीं आई है जब से डोलु आइप स्टार्ट हुआ है पी एसल में बंडबा मैंच उड़ रहा है बिल्कुल परदी यहीं चल रहा है यह बढ़े ऑ चलने के उमीद है मगर अभी भी मानशी जोशी मांशी जोशी को बुलाए गया है गेंदबाजी करने के लिए मांशी जोशी आई है यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए 54 गेंदे जी हां 54 गेंदों में एक स्टोधरन चाहिए मानसी जोशी हममन दो दो ओवर का स्पेल कर रही थी अब पिछले कुछ मुकाबलों में है क्या आज की इस मुकाबले के अंदर पूरे स्पेल कर पाएंगे मानसी जोशी के अब के पहली गेंद सौफी डिवाईन है स्ट पहली गेंद पर भी सिंगल लिया है सोफी डिवाईन ने और स्ट्राइक पर आ गई है ऐली सा पैरी क्या करेंगी कुछ पैरी कमाल क्योंकि 53 गेंद में चाहिए 113 रन जीतने के लिए और जरूरत है जरूरत है इस रन्स की जरूरों की बहुत ज़्यादा जरूरत है यहां स्ट्राइब फिर सेह मांसी जोषी के गेंद और स्ट्राइप मौझूद kidney साथागन पर ऐसे बड़े शॉटों की जरूरत है और वही बटोर भी रही है यहां पर बटोर भी रही है यहां पर चौक है いき यहां पर अगली को य्हां पर मांसी जोशी दुसरी करीं अंट को पाचन दे चुकी है पर फिर से एलीसा पैरी है स्ट्राइक पर अगली गेन इलीसा पैरी को यहाँ पर मान्सी जोशी की बड़ा शॉट केला एक और बड़ा शॉट यहाँ पर चौका मिलता हुआ जिया पटकी भी गेन तीस बार कट कर दिया गेन को और बिलकुल थर्ड मंग क दिशाओ में खेल दिया है शॉट को चौका बटोर देवे नौर रन आ चुके इस ओवर में तीन गेदों में नौर बटोर चुकी है यहाँ पर तीन गेदों में नौर बटोर चुकी है पिएसल में आठ ओवर्व एक सुबीशन वह भी जो टीम पॉइंस नमबर पर पैसी होता है ऐसे ही होता है परदीब भाई क्रिकिट है खेला तो होवे ही खेला हो वे अपेला हो वे किसे पता था आज मुकाबले में चली चलते हैं पाँचवी गेंद स्ट्राइक पे हैं अलीसा पैरी जो है वो खतरनाक साबित हो रही है गुजराज जाइन्स के लिए क्या विकेट मिलेगा इस मुकाबले के अंदर देखना होगा है और फिर से यॉर्कर गेंद तीज बार सीधे बले से खेल दिया गेंद बाज ने अपने द सामने माझूद बले बाजा एलीसा पैरी कैर पीस यॉइन और अगली गेंद पैरी को यहाँ पर पटकी भी गेंद थी कटकिया इस गेंद को मगर यहाँ पर गेंद में मांची जोशी ने एक और जटका है यहाँ पर 25 गेंदों में 32 रन की ये पारी समाप्त होती हुए अलिसा पैरी की गेंदों पांच गेंदे हो चुकी है 97 रन दो विकेट नुकसान पर RCB वुमेंस का स्कोर है अलिसा पैरी 25 गेंदों में 32 रन मरागर पावी लिया है जाती है और अनचास गेंदों चाहिए 105 रन जीतने के लिए और यहां पर कैच काफी जबरदस्त रहा है काफी बढ़िया ये कैच रहा है शुम्मनी मेंगना ऐसा लग रहा है शुम्मनी मेंगना नहीं पकड़ा है कैच जी नहीं डैनिल हिमलता ने पकड़ा है कैच और एलीसा पैरी हुई आउट 25 गेंदों में बनाए 32 रन 5 चौके लगाए थे यह पारी समावत होती है पिल की टीम जह है क्या यहां पर 200 का आकड़ा जह हो क्रॉस कर पाएगी जिया क्या 200 रन बना पाएंगे यहां पर यह देखने लिए बात रहेगी इस बार स्ट्राइक पे हैं मांसी स्ट्राइक पे होंगी अब रिचा घोष मांसी जोशी के ओवर के आखरी गेंद यहां पर जिस तरीके से बल्लेवाजी चल रही है यहां पर मजा नहीं आ रहा यार देखा जाये तो चलते हैं तो चलते हैं जरा गली गेंद की तरफ एक बार फिर से रिचा गोश निन्यान मुकाबले खेले हैं स्ट्राइक काफी बहतर रहता है सब्सक्राइब रहता है मां पर अगर देखा जाये तो 48 गेंदों में चाहिए 105 रन जीतने के लिए 13-11 एक तीन रन प्रती ओवर के हिसाब से अगर बात की जाये तो RCB की शुरुआ जिस तरीके से हुई थी उस तरीके से अंत जो हो नहीं रहा है रंस जो है बन नहीं रहे हैं सूफी डिवाइन 32 गेंद चाहिए तो यहां से आपको बड़े ओवर्स बठोड़ने पड़ेंगे और बिलकुल बिलकुल गुजराज जाइंस के गेंद बाजों ने मौका ही नहीं दिया है शॉट लगाने का RCB के बल्ले बाजों को और तालिस के दों चाहिए अब 105 रन जीतने के लिए दिखते हैं य सब्सक्राइब बाजों के पर बड़े शॉट लगाना पसंद करती हैं मगर थोड़ा बहुत देखा जाए तो आज सोफी डिवाइन एकदम से ही स्लो बल्ले बाजी करने लग गई और तभी मोमेंटम शिफ्ट हो गया चलिए यहां पर किम गात आ चुकी है गेंद बाजी कर हुआ यहां पर आप चाहिए सेंतलिस गेंदों में एक सो एक रन यहां पर सोफी डिवाइन तैंस गेंदों में पैंतलिस रन बराकर क्रिस्प मॉझूद है इसकोर होचुका एक सो एक रन दो विकेट नुकसान पर बार तसनल एक गेंद के बाद यहां पर अगर बात की यहां से अगर बात की जाए इस मुकाबले में तो भाईया लग रहा है कि शायद आज भी एक यहां पर एक और चौका होता हुआ सोफी डिवाइन के बल ऐसे आट रना चुके इस ओवर में तीन गेंदों के अंदर पैंतालिस गेंदों सतानवे रंचाहिए जीतने के लिए रिक्वार रंडेट फिर से बारत असनलत नो तीन का हो चुका है अगर बात की जाए इस मुकाब मिलना बहुत जरूरी होगा यहां पर चले देखते हैं कि सोफी डिवाइन इस गेम को फिनिश कर पाएंगी या फिर मुकाबला जो है वहां से जाएगा रसी बी के चले चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ किम ग्राथ के ओवर के अगली गेंद बार चौथी गेंद पटक पूरे होते वे 36 गेंद मनाए हैं सोफी डिवाइन ने एक सोचे रण बन चुके हैं दोविकेट नुकसान पर बड़ा दशनलव चार गेंद हो चुकी हैं जी हां बारा दशनलव चार गेंदू का खेल हो चुका है समाप्त यहां से अब देखते हैं किस तरीके से खेला हो ब फिलेगा इस केड़ पर घोष को एक सोचे रण दोविकेट नुकसान पर बारादवादा सब्सक्राइब पांच गेंद हो चुकी हैं आखरी के ओवर में आपर आखरी की ओवर में क्या रंस बनेंगे क्या रंस बनेंगे टीम आगे स्कोर लेकर जा सकती है क्या यहां से आख गोश्ट का बड़ा शोट लगा पाएंगे फिर से ऑस्टम के तरफ गेंड ड्राइब करने कहीं गेंद और बल्ले का संपर्क हुआ नहीं और डॉट गेंद कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंड पर तो ओवर किसे हो गई सोफी डिवाइन इस मुकाबले के अंदर अबरे टीम का स्कूर जो है वह आगे लेकर जाप आएंगी चलिए सलते हैं जरा मुकाबले की तरफ किम ग्राइब के वर के वी तीन ओर जो है खत्म हो चुके हैं किम ग्राइब के 27 रंड डी है मिला नहीं है किम ग्राइब हममन रेखने को मिल सकता है इस मुकाबले के अंदर तुन रही है सब्सक्राइब करते हैं लाइक करते ही on है कृण को मुकाबल मुकाबल जो है काफी बढ़ी हो रहन yn so fit डिवाइन ने Strike दिया है रिचा घोश को रिचा घोश क्या आप अ करामा कर रहा है जो है वो अपनाएंगे जियाँ एक बार फिर से सैना रणा किए गयन यौर करिए गयन थी कोई मौका नहीं आप पर रिचा घोश के पास चार गेंदे खेल चुकी है रिचा घोश अभी तक खाता नहीं खु सब्सक्राइब करेंगे तीसरी गेंद होगी सामने मौझूद होंगी बल्लेबाज रिचा गोष्ट का बड़ा प्रहार करेंगे एक बाहरी किनारा लगा गेंद गई सीधा थर्ड मिन की दिशा में चौका मिलता हुआ जी इस बार किस्मत का साला रहा और चौका मिला यहां पर रिचाउ घोष्ट को शौके के साथ खाता खुलता हुआ रिचाई घोष्ट का पांच गेंदो में चारना खेल रही है एक सो गयारा रंद्ड दो विकेत नुक्सान पर तेरा तेला थे बात रहे गी आपर फिर से रूंब मनाया इस बार कवर कर ऊपर से खेल लिए कोशिश पॉइंट की दिशा में एक और चौका आता हुआ यहां पर इस पारी के अंदर रिचा घोष के दो चौके बैक टू बैक लगा दी है नौन आ चुके हैं इस ओवर से भी 38 के दम चाहिए 87 रन जीतने के लिए अभी भी गेम आउन है गेम आउन है यहां से दिशा घोष की कोशिश है एकादा बाउंडरीस बाउंडरीस है वो लगाई जाए और स्कूर को आगे बढ़ाय जाए देखते हैं क्या होता है इस मैच के सूर्थियाल अभी भी अगली गेंद इस बार स्निहाराणा के ओवर की चौथी पाचवी गेंद है सामने मौझूद बल्लेबाज है रिचा घोष है एक बार फिर से हो फुल टॉस गेंद कलायों के सारे खेल दिया स्कूर्ला की दिचा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के सबनाना है मैच जीतने के लिए स्निहाराणा के ओवर के आखनी के लिए इस गेंद जाएगी सिधा लॉंगोन के दिचा में एक रन मिलेगा इस गेंद पर ओवर की होती भी समापती 36 गेंदों में चाहिए 85 रन जीतने के लिए क्या यहां से सोफी डिवाइन और रिचा घोष अपनी टीम का स्कूर आगे लेके जा पाएंगे क्या अपनी टीम को यहां पर जीत दिला पाएंगे वो देखना होगा चिनोंने स्ट्रीम को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीज का और पहले डिपोईट करने पर आपको 100% का बोनस मिलता है मालीजे 500 करेंगे तो 500 का एक्स्टर बोनस हजार डिपोईट करेंगे तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनल पिन कर दिया गया है लिंक लिंक को क्लिक करिएगा सेटबट पर जाएगा आईडी क्रेट लाइगी यहां पर आखरी के कुछ ओवर्स बचे में आखरी कुछ ओवर्स में क्या बड़े प्रहार लगते हुने जराएंगे क्योंकि सोफी डिवाइन जब तक खड़ी है कि इस पर घोष खड़ी है इसके बाद आने बल्लेबाद है तो खुसता है कि यहां से गेम जो हो जो हो शिफ्ट होता रहे हैं यहां पर कवर को बुलाए गया है गेन बाजी करने के लिए कवर ने गेन बाजी काफी अच्छी करी है तीन ओवर किये है 20 रन दिया और को विकेट नहीं मिला है सोफी डिवाइन को यह पहली गेन लेफ्ट आवर्स पर स्प्रिल गेन बाज की गया है यहाँ पर सोफी डिवाइन के बल्ले से चलते हैं जरा अगली गेन की तरफ कवर के उपर प्रेशर रहेगा कि सोफी डिवाइन को रोकना बहुत जरूरी है एक बार फिर से गेन लेकर चल रही है होस्टम पर यह गेन थी फिर से स्वीप करने गई मगर इस बार गेन जा साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगी बल्ले बाज रिचा घोष एक छोर से रन लगने से काम नहीं चलेगा दूसरे चोर से रिचा घोष को भी बाउंडरी जो है बटोडनी होगी 24 रन बन चुके हैं दो विकेड नुकसान पर अगली गेन कमर के इस ओवर की अगली गेन तीसरी गेन रिचा घोष है स्ट्राइक पर ऑस्टम पे गेन थी ड्राइब किया जरूर है कवर फिल्टर के हाथ में ये गेन थी कोहरन नहीं मिलेगा इस गेन पर जीयां साथ रन आ चुके हैं तीन गेनों के अंदर प्रेशर जो है वो डाल रही है कहीं रिचा घोष सोफी चुके हैं इस ओवर के अंदर घेन धी हो गई है चार पंदरवा ये ओवर है एक सो पच्छिस रन दोविकेट नुकसान पर आर सी बी का स्कोर है जीया आर सी बी का स्कोर है पंदर अवर से पंदरव ओवर में यहां पर थोड़ा सा अगली गें सौफी डिवाइन को फिल्ट की गेंदी सिदे बल्ले से केला जरूर बेट विकेट फिल्डर ने गेंद को रोक दिया कोई रण नहीं मिलेगा एक और डॉट गेंद आती बढ़िया गेंद बाजी कवर की पहली गेंद पर शक्का जरूर लगा मगर उसके बाद अगली जो चार गेंदे करी हैं वो काफी से खेलने गहीं ड्राइब करने कहीं कोई रण नहीं मिलेगा जिया एक और बढ़िया ओवर यहां पर कवर का विकेट नहीं मिली मगर सिर्फ चार ओवर में ठाईस रण दिये यहां पर ऐसी पिछ पर जहां पर गेंद बाजों के लिए जादा कुछ है नहीं और रंस जो है लिए जया तर है यहां पर पर देंखते हैं यहां पर dai Saud की मांग लिए यहां पर देखना होगा क्या होता है क्या रही है है अब डेक्ते हैं से मुध्स काल हरता है मूद स्टरीके से आंगे बढ़ता एक स्ट्रीम के लाइक करिये। सबस्क्राइब करिए क्योंकि आप बची है तो सोफी डिवाइन का अंतक खेलना बहुत जरूरी रहेगा क्या सोफी डिवाइन इस मुकाबले के अंदर अपनी टीम को जीता पाएंगी क्या क्या यहां से गेम को आगे बढ़ा पाएंगी क्या देखना होगा यहां से आप सो लोग सेट बट के साथ जूड़ जाईए गया लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनल पिन कर दिया उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रेट करिए मिनिममम बैट से 10 रुपे मिनिममम डिपोईट जहां सिर्फ 500 रुपे का है और यहां पर पहले डिपोईट करने पर आपको 100 परसंट का बोनस मिलता तो जाईए खेलिए और जीते सेट बट के साथ विड्रॉल जहें बंदनों से 20 मिट के अंदर बैंक अकॉन कर आ जाता है बैट करना वाद यह सान है गूगल पर फोन पर पेटियम से आप लिपोईट कर सकते हैं लेंक का डिस्क्रिप्शन में लाइचे नमप्न कर दिया उसे लेंग को क्लिक करके आई डी क्रेट करिएगा खेलिए और जीतिये सेट बेट में कर दिया है खेलिए और जीतिये सेट गोश कर पाएंगी क्या बात करें आप सेट बेट पर सेट बेट पर एक और उफर चल रहा है जहां पर आप IPL मैचेस के टिकेट जी सकते हैं अभी जाके ID करिएगा और आप ID करिट करिएगा तो आपको चांस रहेगा मैंस और वूमेंस मैच की जीतने का और ग्राउंड के अंदर बैट कर सीधर लाइब मैच देखने का तो जाईए खेले और जी ते सेट बेट के साथ स्क्रीन पर दिये वे नंबर पर वर्ट सब मैसेज भी कर सकते हैं प्लस आप जाके डायट भी जॉइन कर सकते हैं सेट बेट के साथ चलिए शलते हैं जरा मुकाबले के तरफ रिचा घोष सोफी डिवाइन तोनों स्ट्राइप में आजूद हैं टाइम आउट हो रहा है खतम 30 गेंदे 77 रन 15.4 शूनने रन परती ओवर चाहिए एक बड़ा ओवर चाहिए 20-22 रन का जी यां 20-22 रन का एक बड़ा ओवर चाहिए यहां से रिचा घोष अपने टीम के लिए क्या स्कूर को आगे लेके जा पाएंगी क्या यहां से अपने टीम का स्कूर आगे बड़ा पाएंगी देखते हैं यहां से टाइजी टाइम आउट जो है वो खतम हो रहा है प्लेयर जो है दुबारा से अपने क्रीज की तरफ बड़ रहे हैं बैटिंग करने के लिए अब बस कुछी दूर कुछी देर में यह मुकाबला जो है वो शुरू होने के कगार पर आ चुका है यह मुकाबला चलते हैं जर आप खेल की तरफ आप से लोग बिल्कुल तयार रहिएगा यहां से अब आखरी के पांच ओवर जी आखरी के पांच ओवर गेन बाजी होगी टाइम आउट हो चुका है अब टाइम आउट के बाद गेम पर रटता है ऐसा कहा जाता है यहां पर अब गेन बाजी जी गई है यहाँ पर एशली गाडनर को एशली गाडनर अब गेंद बाजी करेंगी एशली गाडनर के ओवर की पहली गेंद यहाँ पर यहाँ पर बड़ा शॉट लगाने गए रिचा घोश और क्लीन बोल्ड कर दिया जिया बोल्ड कर दिया इस गेंद पर एशली गाडनर रिचा घोश को यारकर गेंद थी और पूरी तरीके से चारू खाने चित जियां पूरी तरीके से चारू खाने चित आर सीबी की रिचा गोश दस गेंदों में दस गेंदों में सिर्फ और सिर्फ दसनम राकर पविलियां चाते हैं रिचा गोश यह क्या कर दिया भाईया यह क्या कर दिया अगर यहां से थोड़ा सा सम्हाल के खेलती तो चायद कुछ कमाल जो है बन जाता यहां पर बन जाता यहां पर अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थियाल क्या सोफी डिवाइन के साथ अब हैदर नाइट मिलकर दोनों मिलकर क्या 39 गितम सततरन बना पाएंग को और रिच्वाइन की तरफ चल बैठी है चल दी है पविलिन के तरफ यहां से और बाने वाली बल्लेबाज होंगी हैदर नाइट हैदर नाइट सोफी डिवाइन एक طरफ इंग्लाइन की कफ्तान एक तरफ न्यूजिलैंड की कफ्तान और साथ टीम इनकी है रसीबी तो द फिर से यहां पर आशली गाड़नर के वर के अगली गेंट स्ट्राइक पे माजूद यहां पर हैदर नाइट रिवार्स करने का ही गेंद और बल्ले का संपर्क हुआ फिल्डर्स बहुत पहुचते वे गेंट के तरफ एक रन मिलेगा इस गेंट पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगे सोफी डिवाइन 27 गेंदों में चाहिए 66 रन जीतने के लिए क्या सोफी डिवाइन इस ओवर में कुछ बड़े प्रहार करते नजर आएंगे पर आ जाएंगे बल्लेबाज हैदर नाइट अभी तो दो रन आए है 26 गेंदे 75 रन की जुरत है कम से कम आपको दस रन तो बटोरने ही पड़ेंगे इस इन दो गेंदों के अंदर अगर आगे के ओवर्स में आपको बने रहना है तो एक बार फिर से और फुलो फुल टॉस गेंद इस कूपर रिवर्स विप कर दिया गेंद जारी है यहां पर थर्ड मेंड के दिशा में चौका मिलता हुआ जिया जरूरत इस बाउंडरी की और बाउंडरी बटोरा यहां पर हैदर नाइट ने इस चौके के साथ स्कोर जो है वह आगे बढ़ता हुए 133 तीन विके गेंद है इस ओवर की यहां पर यहां पर यह सूल हुआ ओवर है सामने मौझूद है यहां पर हैदर नाइट है बफिट से आउस्टम के तरफ गेंद कावा के दिशा में खेल दिया इस शौक को गेंद जारी है कवर बाउंडरी के बाहर चारन के लिए एक और चौका आता यहां पर हैदर नाइट के बल्ले से स्कोर पहुसता हुआ यहां पर एक सो पैतिस रन तीन विकेड नुकसान पर सूलह ओवर समापत हो चुके है चौबिस गेंद में चाहिए जीतने के लिए सूलह दसनलो साथ पांच रन प्रती ओवर के हिसाब से जियां सूलह गें यहां पर अगर बात की जाए सूलह दसनलो साथ पांच सतर रन प्रती ओवर के हिसाब से चाहिए चौबिस गेंद में चाहिए 67 रंस एक बड़ा ओवर बीस बाइस रन का जिससे आप रिक्वार रंडेट को कम कर सकते हैं वही सिचुएशन है जिस तरीके से यूपी वार्यर्स ने देखते हैं चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ आप सब लोग बिल्कुल लाइक करिएगा सबस्क्राइब कर दीजे चैनल को जुड़ रही हमारे साथ लाइव हिंदी के साथ मुकाबला जो है वह काफी बढ़िया रहने की उमीद रहेगी यहां पर चलते हैं जरा बैंगलोर की बल्लेबाज सोफी डिवाइन होंगे स्ट्राइक पर चौबीस गेंद में 67 की जौरत है आपको एक बड़ा ओवर जरू जौरत है बड़े ओवर बड़े ओवर सी चाहिए वार तो काम बने रही है देखना एधर नाइट मार रही है उसे रिचार्ज चलिए यह इस ओवर को बड़ा कर सकती है एनबेल सदर्लेंड के इस ओवर में क्या 20-22 या 24 रन जोड़ सकती है क्योंकि यहां से आपको मुमेंटम को कर शिफ्ट करना है तो आपको बड़े ओवर की जरकार रही गया और पहली गेंद पर शक्का लगा दिया है यहां पर सोफी इनका चक्का लगा है तो फुल टॉस गेंद पर और सीधा फिल्डर के हाथ में मार बैठी यहां पर सोफी डिवाइन और हो गई है कैंचाओर जी यहां यहां पर 22 गेंदों में 61 चाहिए ते जीतने के लिए और यहां से मुकाबले में ऐसा लग रहा है कि अब आर सी भी जो दरकार थी मगर खेला भी और मगर अपने शौट को कंट्रोल रखने ही पाई और सीधा लौगाण के दिशा में खेल दिया और सोफी डिवाइन जो है कैंच आउट हो गई है यहां पर आर सी भी के लिए यहां पर जीतना मुश्किल हो चुका है मुश्किल है ना मुम्किन न पर बड़े शौट लेखेलना पसंद करती है मगर यहां पर भरोस्त जताया है बायात के बल्लेबाज को कनीका अहूजा को भीजा गया पिछले मुकाबले में भी ताबर तोड़ बल्लेबाजी की थी कनीका अहूजा ने मगर यहां पर सिच्वेशन कुछ अलग है यहां से आपको पहली गेंद से ही आकरामक रवया जो है वह अपनाना पड़ेगा और अभी बाइस गेंदों में 61 रन चाहिए जीतने के लिए रसीबी का स्कोर 141 रन चार विकेट नुकसान पर अगली गेंद तीसरी गेंद एने बल्लेबाज यहां पर हैदर नाइट अब हैदर ना पर जिम्मेदारी होगी कि यहां से गेम को आगे लेके जाएं और स्कूर को आगे बढ़ाएं अगर बात की जाए स्कूर की तो स्कूर हो चुका है यहां पर 142 रन चार विकेट नुकसान पर अभी भी तीन गेंदे बच्ची है इस ट्राइक पर हैदर नाइट क्या हैदर न काबले से काफी दूर नजर आ रही है अगले के सदर लेंड के हैदर नाइट को आपस्टं के बाहर यह गेंद थी वाइड करार देना चाहिए और वाइड के साथ कुछ रूर और जुड़ेंगे यहां पर यहां एक्स्टर रन जुड़ते में यहां पर वाइड प्लस दो र गेंदों में जी यहां 21 गेंदों में अभी भी यहां से चाहिए 57 रन जीतने के लिए एक बार फिर से हैदर नाइट को यह गेंद बड़ा शौट खेला हैदर नाइट ने चौका बचोरा इस गेंद पर जी यहां क्या दो गेंदों में दो चौके और आसकते हैं क्या क्या हिदर नाइट इस गेंद को फिनिश कर सकती है जिस तरीके से ग्रेज सेईध्र इस यहाँ पर चौका मिलता हुआ जी हाँ एक और चौका आता हुआ यहाँ पर हैदर नाइट के बल्ले से इस चौके के साथ स्कोर पहुसता हुआ 154 विकेट नुकसान पर 16.5 गेने हो चुकी है 19 गेनों पर चाहिए 194 और रिक्वार रेड्येट विकेट लेकर आ चुकी है धैर नाइट लगातार दो बाउन बाउनरी गेन को इस वाइड़ के साथ एक रन और जुड़ता हुआ RCB के खेमे में RCB के खाते में यहाँ पर 154 विगेट नुकसान पर 165 गेंदे हो चुकी है देखते हैं यहाँ से किस तरीके से खेल आगे बढ़ते हैं क्या हैदर नाइट यहाँ से गेम को फिनिश कर पाएंगी क्या चौका यह चक्का लगा सकती है इस ओवर के अंदर अभी भी एक बड़ा ओवर है एक बड़ा ओवर जरुती और बड़ा ओवर आया भी RCB के लिए एक बार फिर से अगली गेंद एक बार फिर से लोफिल टॉस यह गेंद कलाई हो कनीका आउजा होंगी स्ट्राइक पर कनीका आउजा को चाहिए कि सिंगल लेके स्ट्राइक हैदर नाइट को दिये जाए क्योंकि 15 रन प्रती ओवर के हिसाब से अगर कोई बना सकता है रन तो वो है यहाँ पर हैदर नाइट क्या हैदर नाइट यहां से इस गेम को फिनिश कर पाएंगे जो काम ग्रेस हैरिस ने यूपी वालियर्स के लिए किया था क्या वो काम यहां पर जो है हैदर नाइट अपनी टीम के लिए कर पाएंगे काफी महंगा ओवर 23 राएंगे इस ओवर से और जरूरत भी थी जरूरत भी थी इस ओवर में काफी रंस बचोड़ने की क्या करते हैं क्या करते हैं अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थ या लगर बात की जाए एनेबल सदर लैंड की काफी खतरनाक जो है वेंद बाद हो चुकी है अब कहीं न कहीं यहाँ पर जो है आरसी भी गुज्रा जाइन्स के लिए अगली गेंदेबा फिर से पहली गें बड़ा शौट खेला है चौका बठोरा है इस गेंद पर यहाँ पर कनी का हो जाने कनी का हो जाने आते ही अपने रुख साफ कर दिया इसनेहा राणा गेंद बाजी करने आई थी और आते ही चौका बठोर लिया यहाँ पर कनी का हो जाने बड़िया बले बाजी कनी का हो जा किस तरीके से खेलेंगी वो देखना होगा एक बार फिर से अगली गेंद यहां पर कनीका अगुजा को कनीका अगुजा को यहां पर अगली गेंद सिंगल लिया कनीका अगुजा ने किस गेंद पर स्ट्राइक दे दिया है जियां स्ट्राइक दे दिया है है धर नाइट को सिंगल सिंगल के साहरे गाड़ी आगे बढ़ रही है यहांपर देखना होगा क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थियाल क्योंकि यहां पर रिव्यू लिया गया है अचली यहां पर थड़ा मपायर आए गया कि उस सिंगल लिया गया था एक बार नोबल भी चेक की जाएगी यहां पर यहां पर नोबल भी चेक की जाएगी क्या जियां नोबल भी चेक हो रही है देख पर no ball चेक करने के लिए no ball चेक करने के लिए कि full toss gain थी और pull करने गई थी इस gain को और full toss gain पर एकरन मिला है तो हम पायर एक बार चेक करेंगे no ball चेक हो रही है no ball आपको पता होगा IPL में भी रूल आ चुका है कि no ball और white ball के लिए भी अब टीमे जो हैं वो review यूज करती है और women's मेंस मैंच भी यही है ऐसा लग तो रहा है कि Jackie help वह होंनी चाहिए और यहां पर ऐसा प्रतीद भी हो रहा है कि छोटे कट कि खिलाडी है और बेस नीचे हो जuçता है還有 ये नोबल लग रही है यहां पर और देंगे स्पक्राइर नोबल देंगेotta काफी बडियां यहाँ पर रहेगा आर सीबी के लिए आर सीबी को चाहिए कि यहां पर गेंदे जो है वो मिले और यहां पर रन्स वो कम होते जाएं क्योंकि अभी भी 16 गेंदों में 49 रन्स जीतने के लिए अगर यह नोबल होती है तो एक गेंद और जुड़ेगी 17 गेंदे बचेंगे और रन्स हो कि हैदर नाइट जज कर रहा ही थी वहाँ पर नोबल को फुल टॉस गेंद थी और उसको पुल करने कहीं देखना होगा जिया ऐसा लग तो रहा है कि यह जीव गरीब कुछ तरीका रहा है यहां पर जो है आई पिल में की डापने का मुझे समझ में आए जिया ऐसा लग रह क्या हैदर नाइट दो बड़े शॉट खेल सकती हैं क्या देखना होगा आगली गेंद एक बार फिर से सामने मौझूद है है धर नाइट ओवर किये तीसरी गेंद स्रेहा ना एहम ओवर कर रही है फुल टॉस गेंद रिवर स्वीप कर दिया इस गेंद को एक सिंगल लिया इस गेंद पर स्ट्राइक प्याजेंगी कनी का हुजा इस ओवर में छे रन आ चुके हैं 15 गेंदों में चाहिए 38 रन जीतने के लिए कम से कम आपको बचीवी तीन गेंदों में 8 रन तो बटोर नहीं पड़ेंगे क्या 8 रन बटोर ते नजर आएंगी कनी का हुजा एक बड चूद पर लेबाज कनी का हुजा यहां पर लेक्ष्टम पर ऑफ्टम पर गेंद ती और सीधी रह गई है गेंद मिस कर गई कनी का हुजा इस गेंद को अभी भी चौदा गेंद 38 रन कनी का हुजा को कोशिश करनी चाहिए कि सिंगल लेके स्ट्राइक जैव हैदर नाइट बड़े शौट लगाना पसंद कर रही है एक पर फिर से गेंद लेकर चल रही है आप लोग फुल टॉस एगेंद स्वीप कर दिया इस गेंद को गेंद को गेंद जारी है स्कुर्ड लेक बाउंडरी के बाहर चाहरण के लिए जिया एक और चौका जोड़ती हुजा आपने इस खाते में और RCB के लिए एक एहम बाउंडरी दस रन आ चुके हैं इस ओवर में 13 गेंद में चाहिए 34 रन जीतने के लिए है क्या एक बाउंडरी और 15 रन प्रती ओवर बनाने है तो आपको कोशिश ये करनी होगी कि यहां पर आखरी गेंद पर एक बाउंडरी और बठो दो में 33 रन जी हां 16.50 रन प्रती ओवर के हिसाब से चाहिए होंगे मतलब 17 रन प्रती ओवर बनाने है आपको रन चाहिए सिर्फ 12 गेंद में 33 रन जो काम ग्रेस हैरिस ने किया तो वही काम आज किसी एक बल्लेबास को यहां पर करना होगा तब ही इस मुकाबले के अंदर जो है वो वापसी हो पाईगी अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थियाल ऐशली गाड़नर जी हां यहां पर 19 वा ओवर करने आएंगी ऐशली गाड़नर बड़ी अगेंद बाजी करती है आप कोशिश करना होगा ऐशली गाड़नर के ओवर में कम से कम 16 या गेंद बाज ऐशली गाड़नर क्या यहां पर कनीका हुजा इस मुकाबले को जीता कर एक यहां पर जो है अहम रोल जो है निभाएंगे अबरी टीम के लिए यह देखना होगा एक बार फिर से गेंद लेके चल दिया आशली गाड़नर पठकी भी गें थी यहां पर कदमों क अस्तमाल किया बड़ा शोट खेल ले गए इस स्टर्म पटकर दिया यहां पर विकिट की पर ने और एशली गाड़नर को एक और विकिट मिलता हुआ जिए का 169 रंस लॉस फाइव विकेट 18.11 एक गेंद हो चुकी है और यहां पर कनी का हुजा साथ गेंदम दसन बनाकर पवेली अंचाती वी 11 गेंदम चाहिए 33 रंजीतने के लिए कम से कम 13 तो मारने ही पड़ेंगे वहीं कम से कम 13 तो लगाने ही पड़ेंगे क्योंकि आकरी और 20 र सब्सक्राइब करते हैं लाइक करते हैं यहां पर बल्लेवाजी करने के लिए कौन आएगा यहां पर गेंदमाजी के साथ बल्लेवाजी के साथ बल्लेवाजी किस चलती है अगर बात कीजा यहां पर मकाबले की तो बल्लेवाजी करने के लिए बल्लेवाजी करने के लिए बल्यबाज को अब तयार है, यहांपर अगली गेन, ऐशली गारड़नर के दूसरी गेन लगे स्वीप करने कहीं इस गेन को विकेट के पीछे ये गेंड चली गई दूसरी गेंड जो है वो डॉट गेंड है जिया पूनम खेमार को आज भीजा गया है यहाँ पर बल्लेबाजी करने के लिए दो गेंडे हो गईए इस ओवर की तीसरी गेंड देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे तीसरी गेंड पर प्रफिशन चाहिए और जहें जीतने के लिए क्या बड़ा शॉटाइगा बबतिस रन नौ गेंडे कम से कम आप चाहेंगे बारण चाहिए लांगा इसको लॉंगाउन की दिशा में एक ही मिलेगा इस पर इस एक रन के सा स्ट्राइक पर आ जाएएगी अब पूनम खेमनार आठ गेंदे 31 रन तो यहां मुकावला खतम हो चुका है यूँ कहीं कि आर सी भी अब गेम से तो निकल चुका है अब तो करिश्मा चाहिए होगे कि आप आखरी ओर में 26 रन लगा दें महिंद सिंग दोनी चाहिए वहीं यहां तो महिंद सिंग दोनी चाहिए एक बार फिर से गेंद एश्ली गार्डनर के इस ओवर की बड़ा शॉट खेला यहां पर सीधे बल्ले से खेल दिया गेंद को मिड्विकेट बाउंडरी के बाद 6 रन के लिए जी आम बहतरी निये शॉट था जरूरती शॉट के और शॉट बठो रहा यहां पर है तर नाइट ने अभी भी अभी भी छे गेंदे 24 रन पिछले मुकाबले में 6 गेंदों 20 रन चाहिए थे गुजराज जायंस की टीम डिफेंड नहीं कर पाई थी मगर आज 6 गेंदों 20 रन चाहिए मगर दिक्कत यह है इस्ट्राइक पर होंगी पूनम खेमार खेमनार पूनम खेमनार क्या यहां से अब देखना होगा आखरी ओवर कॉन करेगा वहीं बात करती हुए हैदर नाइट की आपको पहली गेंद पर ही सिंगल लेकर या फिर बड़ा शॉट खेलकर में को स्ट्राइक जहें में को देनी है और पूनम खेमनार क्या यहां पर 6 गेंदों 24 रन लगा सकती है एदर करक्राइम नीकर में किनि लगा से और कित अंब 1-800 लाइद यहां पर पूनम खेमनार को कोशिश करने चाहिए कि आते ही पहले प्रूरत की शुरात की पहली गेंड पर शौका या चटका बटोने और स्ट्राइक जो है वह कोशिश करें हैधर नाइट को देंगी हैधर नाइट जो है अच्छे फॉर्म नज़र आ रही है अच्छे लेह नज़र आ रही है यहां पर गेंडबाजी करने के लिए अब आ चु कि यहां पर पूनम खेमनार को कोशिश करने ते कि सिंगल लेके स्ट्राइक हैधर नाइट को दें मगर उन्होंने स्कूप शॉट खेला और फाइल लेक के फिल्डर ने यहां पर पकड़ा है कैच और विकेट मिला है यहां पर एनेबल से अधर लैंड को और आर सी भी का स्क कर दी और सिर्फ दो ही रण मनाएं यहां पर देखते हैं आर सी भी अपकिस्टे बेजता है यहां पर में सबसे पार्टिल को भीना चाहिए था शिरंग का पार्टिल ने पिछले मुकाबले के अंदर एक अच्छी खासी बल्लेबाजी की थी बड़े शॉट खेले थे इनको चार गेंदों में से एक चौका भी लगाते हैं अब देखना होगा पांच चार छक्के चाहिए होंगे आपको कम से कम इस मुकाबले को फिनिश करने के लिए देखते हैं क्या होता इस मुकाबले का शूर्टियाल श्रेंग का पाटिल जो है वो तैयार है इस घेंदू खेलन और आर्चीवी को जिताएं सपना लगता है मगर अगर हकीकत बन सकता है अगर हैदर नाइट स्ट्राइक पे होती तो अगर पहली गेंद सही तो जलते हैं जलते हैं अगली गेंद करने के लिए अगली गेंद के सोबर की दूसरी गेंद सामने माजूद पार्टिल यॉरकर यहां से अब चाहिए चार गेंदे चार चाहिए चार चाहिए तीसरी हार के बिल्कुल करीब है और चार गेंदों में चार गेंदों में चार चाहिए हैदर नाइट दस गेंदों में 29 रगर खेल रही है देखना होगा अगली गेंद एक पर फिर से ओवर की ए पहली गेंद तीसरी गेंद इस ओवर की फुल टॉस गेंद कलायों के सारे खेल दिया स्क्वेर लेक बाउंडरी के बहार जी नहीं कुछ वाइड वाइड के रना जाए तो बात अलग है मगर यहाँ पर हार जो है अगर है अगर अच्छी बात है मगर जिस तरीके से पिछले और में बलेबाजी में यहाँ पर कहीं ने के पार्टिल को भी नहीं चीदा पार्टिल सिंकल लेकर स्ट्राइक देती हैदर प्रण को बांडर चेंघक यहां यहां पर दो गैंदों में 16 लैंटर चाहिए यहां पर एसी बल्लेबाज आपकी तीम पहले तो पहले क्यों नहीं भी जासे बीशाण पुनम खेंवार जो हैं वह अपना पहला मुकाबला खेल रही और कल के मुकाबले में ही पाटिल ने अच्छी बल्लेवाजी तो उनको पहले भुना चाहिए था यह सोच़ती की बात होगी R.C.B. के लिए अगट जहां पर सानिया मिर्जा जैसे के खिलाड़ी जहां जो टैनिस खिलाड़ी हैं वो अगर मेंटोर कर रही है RCB की टीम को आप समझ सकते हैं कुछ अलगी स्वैक चल रहा होगा RCB के खेमे में आपर अचली दो गेंदे बची है 16 रंद चाहिए जीतने के लिए अगली गेंद एक पुल कर दिया एक और बार गेंद को गेंद जा रही है सीधा स्क्वेल एक बाउंडरी के सब्सक्राइब तो खेल जो है वो खतम होने के कार पर आ जाएगा चलिए RCB कही सर भाई बिलकुल भाई RCB में अगर ऐसे कोच रहेंगे तो ऐसी हो जागा सानिया मिर्जा कोच है इनकी तो क्या खेलेंगे टैनिस केलेंगे करिकट खेलेंगे सोच कुछ चला गए इनकी यहा दस रन देखे बार रन आ चुक है इस ओर में अगर पाठील को देखे का तीन के अंदर में ग्यार मनाया जो पिछले ओवर में अगर देखा जाए पूनम को भीजा गिया मुझे समझ में नहीं क्यों भेजा क्यों भेजा था मैं तो कुछ सर खुजा रहा हूंगे RCB ने क्यो अगरी के देखे इस ओर की आप्ष्ण के बार गेंथी कोई रन नहीं मिला इस केंथ पर तो गुजराद जाइंट्स जियां गुजराद जाइंट्स जो है वो अपनी पहली जीत दर्ज करता हुए वोमेन प्रेमेर लीग में जियां वोमेन प्रेमेर लीग के अंदर अपना पहला जियां पहला मुकाबला जीतते हुए यहां पर गुजराद जाइंट्स की टीम ग्यारा रन से इस मुकाबले को अपने नाम किया है गुजराद जाइंट्स की टीम ने चलते हैं जरा मैच के सूर्थिहाल की तरफ चलते हैं जरा स्कोर कार्ड की तरफ जिस तरीके से स् है यहां पर तो मैंच कर दिया है यहां पर स्कूर कार्ट की तो स्कूर कार्ट के सामने हैं यहां पर बले बाजी ओपनिंग बले बाजी करने आए तो देखते हैं मेंग देखते हैं मुख에서 लूइक करिए सबस्काइब करिए इंजॉय करिए इस मुकाबले को मुखे बढ़ी यहां Antarctica कीघ ताएब थोड़ा बहुत कोशिश तो यही रही है, कुछ केम चले चलते हैं, mobilize उस donaks हम प्रड़ाइ। चलते हैं मुकाबले की तरह बात करते हैं, यहां पर स्कूरकाड की, स्कूरकाड जो हम वो किस तरीके से रहा है मैच को जीत लिया है गुजराज जाइंस की टीम ने जीया गुजराज जाइंस की टीम ने इस मुकाबले को जीत लिया है मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहा है मगर जिस तरीके का खेल रहा है रसी बी का भगवान जाने किस तरीके से खेला चाहती है RCB की टीम चलिए चलते हैं मैच के सूर्थियाल की तरफ बात करते हैं यहाँ पर चलिए मैच के सूर्थियाल इस प्रकार रहा है मैच के सूर्थियाल इस प्रकार रहा है कि टॉच जिता था 6 विकेट नुकसान पर 20 ओवर के अंदर जी हां 20 ओवर के अंदर 190 रन मना पाई 6 विकेट के नुकसान पर और 11 रन से इस मुकाबले को जीत लिया गुज्राज जाइंस की टीम ने गुज्राज जाइंस वर्सेज गुज्राज जाइंस की पारी खेली ग्यारा चौके और तीन चुके लगाए थे हरलीन देवल ने हाँ पर 45 गेटों में आज 67 रन्स की पारी खेली जहाँ पर 9 चौके और एक चुका लगाया एश्ली गाडनर ने आज पंदरा गेटों में 19 रन नाये और 2 चौके लगाये यहांपर डनेल हमद्रतर ने भी 7 गेटों में सूरां मनाये 2 चौके नहीं लगाया अगर बात करें अगरSONदर लेट Means 14 अज़ार ना तीन गेटों से 2 रन मना पाई और कोई भी चौका चौका नहीं लगाया केम ग्राथ नाबाद थी गुज़ाज जाइन की तरफ से जोनोंने दो गेंदों में बनाए सिर्फ तीन रन और नाबाद थी यहाँ पर शुष्मा वर्मा ने भी दो गेंदों में बनाए पांच रन और एक चौका लगाया था आरसीबी की गेंदबाजी इस प्रकार थी जहाँ पर मेगें शुट ने जी आँ मेगें शुट ने यहाँ पर गेंदबाजी की और तीन ओवर किये 26 रन दिये एक विकेश अटकाया एकौनमी जह है वो आर दसनल लग चीए साथ की थी एलिसा पहरी ने 4 अवर किये 43 रन दिये और शून ने विकेश चिटकाया कोई नहीं मिला एलिसा पहरी को आज एकौनमी भी काफी ज़ाधा रहा गेंदो दसनल लग साथ पांच का रेनुका सिंल छाकूर ने जह है 4 अवर किये 36 रन दी एक रो नवरण पर्तिल ओवर के इसाब से रन दिये प्रिती बोश ने भी आज 3 ओवर किये 47 रन दिये कोई विकेट नहीं मिला 15-67 का economy रहा यहाँ पर श्रिंका पाथिल ने भी 4 ओवरण दिये 32 रहा यहाँ पर एकॉन साथ ड़िकर चुटका यहाँ पर दिखा दिए आपको बल्लेबाजी यहाँ पर मैंने गुजरात जाइंट्स की अब बात करते हैं RCB के बल्लेबाजी कीजिया RCB इस मुकाबले गैरन से हार गया मगर बल्लेबाजों ने यहाँ पर रन बनाए और तीन चौके लगाए थे अपना विकेट जो है वो गवाय था ठरन के निजी स्कोर पे सूफी डिवाई ने अच्छी पारी खेली 45 गेदों में 66 रन बनाए आर चौके और दो चौके यहां पर लगाए एलिसा पैरी ने भी काफी बड़ी है बल्ले बाजी की पच्छी गेदों में 32 रन पार पांच चौके यहां पर लगाए रिचा गोश ने आज निराज किया सिर्फ दस गेदों में दस रन बनाए और दो चौके लगाए हैदर नाइट यहां पर जो है वो नाबाद रही है है घदर नाइट ने बनाए यहां पर तीस रन 11 गेंदों का सामना किया पांच चौक एक शक्का लगाया कोशिश बहुत कि टीम को चिताने के मगर उपर के बल्लेबाजों ने काफी धीमी कती से बल्लेबाजी की इस वज़े से अपने टीम को जो है वागे ले जा नहीं पाए उसके बल्लेबाजी करने साफी बेवकूफी भरा डिसेजन था आज यहां पर जो है आर्सीबी के स्पोर्ट साफ का क्योंकि एक हैं ओवर था उन्निस वावर अगर वहां पर श्रेंग का पाड़िल शायद उपर बल्लेबाजी करने आती तो शायद केल का रुख और होता मगर यहां पूनम खेमनर न संगराथ तीन ओवर किये 27 रंदिए कोई विकेड नहीं मिला इकॉनिमी जो है वो काफी बड़ीया रहा नौर अर्न प्रतिय ओवर के साब से दिये तनुजा कवर ने भी काफी बड़ीया गेंद बाजी करी इकॉनिमी काफी अच्छा था चार ओवर किये 28 रंदिए कोई वि गेंदबाज रही है बल्ले से भी कुछ रन बनाये थे और यहां पर गेंदबाजी में भी तीर विक्री चटकाते नज़र आई हैं साथ दसलव साथ पांच रन का एकॉनिमी था इनका अगली गेंदबाज रही है इनेवल सदर्लेंड का दिन थोड़ा सा खराब चल रही है इन अच्छी गेंदबाजी करी चार ओवर किये चौतिस रन दिये कोई विकेट नहीं मिला आर्ट दशनलों पांच शूने रन प्रती ओवर के इसाब सरण उठाए मांची जोसी ने सिर्फ एक ओवर किया नो रन दिये और एक यहां पर जो है विकेट मिला फॉलाफ विकेट किस दो 25 रस विकेट का पूरा अरसी भी का ओर गेंदबाजी का आप सब लोग जो है में धैक कर दिया है मिन्क को क्लिक करके आईडी करेंगा कर दिया है। मिनिमम डिपोजिट जिए सिर्फ 500 रुपे का है अगर बात की जाए यहां पर जो है यहां पर डिपोजिट करें की तो गूगल पर फोन पर पेटियम से आप यहां पर डिपोजिट कर सकते हैं विड्रॉल जो है 15-20 मिन बैंक अकॉण के अंदर मिल जाता है तो जाहिए खेलिय यहां पर बात करें मुकाबले की तो मुकाबला गुज्राज जाइन से जीच चुकी है यहां पर लाइक करके सब्सक्राइब कर दिये चैनल को इंज्योई कर या करा हुगा आपने इस मुकाबले को मगध्यान रखेगा कल भी जुनना मत बुलिए कल जो है मुंबई वर्सेज देली केपिटल्स का मुकाबला होगा देली केपिल्स वर्सेज मुंबई नेशन मुकाबला गो दोन टीम के पास एक अच्छी वद्ल्दैवाजी है आप देखते हैं क्या होता है समकाबले का सूर्तिहाल चलते हैं कि पर फिर से ने पकर अपने यहा श् 부분이 मारी गाई प्र bites न चलिए यहां पर स्कोरकारड ओर फिर से देख लीजेगा आप सब लोग स्कूरकार्ड जो है वह पर फिर से देख लीजेगा आप सब लोग मैस का सूरत्याल रहा है कि टॉट जिता झाल यहां पर गुजराज जाइंस की टीम ने पहले बल्ले बादी करते हुए बनाए थे 201 और 7 विकेट नुकसान पर 20 ओवर के अंदर और यहां पर टार्गेट दिया था RCB की टीम को 202 रन का और RCB की टीम 190 न बना पाई 6 विकेट नुकसान पर 20 ओवर के अंदर एक सो नबे रन बना पाई छे विकेट के नुकसान पर और ग्यारा रन से इस मुकाबले को जीत लिया गुज्राज जाइंस की टीम ने गुज्राज जाइंस वर्सेज आरसीवी का छटा मुकाबला जहां पर गुज्राज जाइंस 11 रन से इस मुकाबले को जीच चुकी है अब बात करते हैं स्कोर कार्ड की चलते हैं स्कोर कार्ड की तरह सबसे बले बात करते हैं स्कोर कार्ड की तरह सबसे बले बात करेंगे यहाँ पर गुजराट जाइन्स के स्कोर कार्ड की ओपनिंग पर लिबास थी शुममनी मेगना जिनों ने आठ गेंदों में बनाए 11 रण वक्रिए यहां पर 11 गेंदों में बनाए सिर्फ 8 रण 2 चौके लगाये थे सूफी डंकली ने यहां पर 28 गेंदों में 25 रण की पारी खेली 11 चौके और 3 चौके लगाये थे एनवल सदर्लेड ने बात करें एनवल सदर्लेड की तो एनवल सदर्लेड ने 14 रण बनाए 8 गेंदों का सामना कि एक चौका एक शक्का लगाया इसनिया नणा 3 गेंदों से दो रण मेंदों में बनाए जहां पर मेगेन शुट ने यहाँ पर गेंद बाजी की और तीन ओवर किये 26 रन दिये एक विकेट चटकाया एकॉनमी जह है वो 8.67 ती एलिसा पहरी ने चार ओवर किये 43 रन दिये और शून ने विकेट चटकाया कोई विकेट नहीं मिला एलिसा पहरी को आज एकॉनमी भी काफी जाद रहा 10.75 का रेनुका सिंग ठाकूर ने जो जह है चार ओवर किये 36 रन दिये एक विकेट चटकाया 9 रन प्रती ओवर के हिसाब से रन दिये प्रिती बोस ने भी आज 3 ओवर किये 47 रन दिये कोई विकेट नहीं मिला 15.67 का एकॉनमी रहा यहाँ पर श्रेंका पाठिल ने भी 4 ओर किये 32 रन दिये दो विकेट चटकाया है यहाँ पर एकॉनमी यह वह आठका रहा यहाँ पर और विकेट नाइट ने मिलने वाले गेंद बाजी जो थे वो थी मेगन छोट रेनुका सिंग ठाकूर और श्रेंका पाठिल और हैदर नाइट यह थी आर सीबी की गेंद उन बल्लेबाजों के बारे में आपको बदाते कितने रन बनाते हैं नजर आए हैं ची यहां बल्लेबाजी थी RCB की इस प्रकार RCB के उपनी जोड़ी थी यहां पर स्मिर्थी मंदाना और और सोफी डिवाइन की स्मिर्थी मंदाना आज भी 14 गेदों में सिर्फ 18 रन बना पाई और 3 चौके लगाए थे अपना विकेट जो है गवाय था ठारन के निजी स्कोर पर सोफी डिवाइन ने अच्छी पारी केली 45 गेदों 66 रन बनाए 8 चौके और 2 चौके यहां पर है यहां पर 30 रन 11 गेदों का सामना किया पांच चौके एक शक्का लगाया कोशिश बहुत कि टीम को चिताने के मगर उपर के बल्लेबाजों ने काफी धीमी कती से बल्लेबाजी की इस वज़े से अपने टीम को जो है वागे ले जा नहीं पाए उसके बल्लेबाजी करने आ आज यहां पर जो है आरसीबी के स्पोर्ट साफ का क्योंकि एक एक हैम ओवर था उननिस वावर अगर वहां पर श्रेंग का पाटिल शायद उपर बल्लेबाजी करने आती तो शायद केल का रुख और होता मगर यहां पर पूनम खेमनर ने चार गेंदे भी खेली सिर्थ दो साफ से और तनुजा कवर ने काफी अच्छा योगदान ती इस मकाबले आंदर अगली खिलाडी है यहां पर एशली घाड़न उपर इसली एक आदसली और शार और हैशली आछली णे गेंदबाज रही है बल्ले से भी कुछ रन बनाये थे और यहां पर गेंदबाजी में भी तीर विकित चटकाते नज़र आई हैं साथ दसलव साथ पांच रन का एकॉनिमी था इनका अगली गेंदबाज रही है एनेवल सदर्लेंड का दिन थोड़े सा खराब चल रही है एने कोई विकेट नहीं मिला आट दसलव पांच उने रन प्रती ओवर के साथ से रन उटाए मांची जोसी ने सिर्फ एक ओवर किया नो रन दिये और एक यहां पर